Hello friends, Shanu here. दोस्तों, आज मैं आपको सुनाऊंगी थ्रिलर मिस्ट्री सस्पेंस से भरपूर कहानी। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें सो that जैसे ही चैनल पर न्यू स्टोरी अपलोड हो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए, क्योंकि मैं आपके लिए लाती हूँ एक ही बार में कंप्लीट स्टोरी, ताकि आप इंजॉय कर सके without interruption, seamless listening experience. चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी।
टेलीफोन की घंटी बजते ही मैंने आदतन अपनी कलाई घड़ी पर निगाह डाली। दस बजे ठीक। फोन पर आवाज साफ नहीं आ रही थी, क्रॉस टॉक भी हो रही थी, लेकिन फिर भी मुझे बोलने वाले की आवाज बड़ी मधुर, बड़ी संतुलित, बड़ी लुभावनी लगी। यूनिवर्सल इन्वेस्टिगेशंस, मैंने बड़े रोब से अपनी प्राइवेट डिटेक्टिव कंपनी का नाम लिया। मिस्टर सुधीर कोहली? पूछा गया। मिस्टर सुधीर कोहली बोल रहे हैं आप? और कौन बोल रहा होता? मेरी इस कंपनी में एक ही तो कर्मचारी है, मैं खुद। जी हाँ, मैं फोन में बोला। फरमाइए। मेरा नाम मोनिका है। मुझे उषा नागपाल ने आपके बारे में बताया था, उसी की राय पर मैं आपको फोन कर रही हूँ। उषा नागपाल मेरी गर्लफ्रेंड का नाम था। वे मेरी बगल में ही स्थित एक वकील के ऑफिस में उसकी सेक्रेटरी थी। मेरी गैर हाजिरी में अगर मेरा टेलीफोन बजता था तो उसे वही सुनती थी। मेरा दफ्तर चलाने में वे मेरी और भी छोटी मोटी कई सहायताएं करती थी। फरमाइए, मेरे लायक क्या सेवा है? मैं रिसीवर में बोला। मुझे आपकी व्यावसायिक सेवाओं की जरूरत है, मैं आपसे मिलना चाहती हूँ। शौक से मिलिए, बंदा हाजिर है। नेहरू प्लेस में मेरे ऑफिस का पता तो मालूम है आपको? पता तो मालूम है, लेकिन किसी वजह से मैं आपके पास नहीं आ सकती, आपको ही मेरे पास आना होगा। एक ही बात है, मैं हाजिर हो जाता हूँ। कहाँ आना होगा? मैं आपको कनाट प्लेस में सुपर बाजार के सामने खड़ी मिलूंगी। लेकिन मैं आपको पहचानूंगा कैसे? मैं पीले रंग का हाई नेक का पुलोवर, कार ड्राई की भूरे रंग की जीन और चमड़े का लाल कोट पहने हूं। ओके, मैं आ रहा हूं। मैंने रिसीवर रख दिया। मैंने ऑफिस को ताला लगाया और सीढ़ियां उतरकर नीचे पहुंचा। मैं सरासर खाली बैठा था। मुझे खुशी थी कि ऑफिस में आते ही मुझे कुछ करने का मौका मिल गया था। मैंने अपनी जेब से डन हिल का एक पैकेट निकाला और एक सिगरेट सुलगाता हुआ पार्किंग की तरफ बढ़ा। तभी मुझे सामने से आता हुआ राकेश दिखाई दिया।
जिस इमारत की चौथी मंजिल पर मेरा दफ्तर था, उसके ग्राउंड फ्लोर पर दुकानें थी। उन्हीं दुकानों में से एक दुकान राकेश की थी। किताबों का मुझे शौक था, इसलिए मैं अक्सर उसकी दुकान में घुसा रहता था। इसी वजह से मेरी उससे यारी हो गई थी। खुद राकेश जासूसी नावलों का बड़ा शौकीन था और वह इस बात से बड़ी थ्रिल महसूस करता था कि असली जासूस मैं उसका दोस्त था। कहीं जा रहे हैं? अभिवादन के बाद उसने पूछा। हाँ, कनाट प्लेस, मैंने बताया। क्यों, क्या हुआ? मुझे मोती बाग जाना था। सोचा था कि अगर आप उधर जा रहे होते तो मुझे लिफ्ट मिल जाती। सॉरी, नेवर माइंड, मेरा काम ज्यादा जरूरी नहीं, मैं बाद में भी जा सकता हूँ। मैं कनाट प्लेस हुआ हूँ, फिर मैं गाड़ी तुम्हें दे दूंगा। अरे नहीं कोहली साहब, इतनी जहमत की जरूरत नहीं। मुझे वापस तो आने दो, फिर देखेंगे। ठीक है। मैंने पार्किंग से अपनी फिएट निकाली और कनाट प्लेस की ओर रवाना हो गया। मूलचंद अस्पताल तक पहुंचते पहुंचते मुझे लगने लगा कि मेरा पीछा किया जा रहा था। डिफेंस कॉलोनी के फ्लाई ओवर से गुजरते समय मुझे गारंटी हो गई कि मेरा शक सही था। ऐसे मामलों में सतर्क रहना मेरी आदत में शुमार था, इसलिए सड़क पर मौजूद ढेर सारे ट्रैफिक के बावजूद मेरा ध्यान केवल एक सफेद रंग की एम्बेसडर की ओर आकर्षित था। लोधी होटल के चौराहे पर मेरे पहुंचते पहुंचते सिग्नल की बत्ती लाल हो गई, लेकिन फिर भी मैं कार को लाल बत्ती से निकाल ले गया। सफेद एम्बेसडर भी लाल बत्ती की परवाह किए बिना चौराहा पार कर गई। अब तो शक का कोई सवाल ही नहीं रह गया। एम्बेसडर में केवल एक काला सा आदमी मौजूद था। क्यों पीछा कर रहा था वह मेरा? क्या मेरा पीछा किया जाने से मोनिका की फोन कॉल का कोई रिश्ता हो सकता था? कैसे हो सकता था? किसी को कैसे मालूम हो सकता था कि मैं किसी मोनिका से मिलने जा रहा था? पंद्रह मिनट पहले तक तो इस बारे में मैं खुद नहीं जानता था। कनाट प्लेस जाने के लिए अगले चौराहे से मुझे बाएं मुड़ना था, लेकिन मैं कार को जानबूझकर सीधे सुंदर नगर की तरफ निकाल कर ले गया। सफेद एम्बेसडर बदस्तूर मेरे पीछे लगी रही। आईटीओ के चौराहे पर आकर मैं साउथ एवेन्यू की तरफ बाएं ओर मुड़ा, लेकिन उस पर आगे बढ़ने के स्थान पर मैंने एकाएक कार को यू टर्न दिया और फिर चौराहे पर पहुंच गया।
सफेद एम्बेसडर मेरे जितनी तेजी से मोड़ ना काट सकी, वे सीधी साउथ एवेन्यू पर बढ़ती चली गई। चौराहे से मैंने कार को सीधे भगाया। उससे अगले चौराहे से मैं दाएं घूमा। इत्तेफाक से दोनों चौराहों पर मुझे बत्ती हरी मिली थी और दूसरे चौराहे पर भी हरी बत्ती से गुजरने वाला मैं आखिरी ड्राइवर था। मेरे फिएट रिंग रोड पर दौड़ने लगी। प्रगति मैदान वाली सड़क आने पर मैंने कार को दाएं घुमा दिया और भगवान दास रोड मंडी हाउस के चौराहे से गुजरता हुआ कनाट प्लेस की तरफ बढ़ा। सफेद एम्बेसडर दोबारा मुझे अपने पीछे दिखाई ना दी। मैं कनाट प्लेस पहुंचा। अपनी कार को मैंने सुपर बाजार के पहलू में बनी शंकर मार्केट के सामने पार्किंग में खड़ा किया और बाहर निकाला। सड़क पार करके मैं सुपर बाजार के भीड़ भरे मुख्य द्वार के सामने पहुंचा। जीन और चमड़े के कोट वाली केवल एक ही लड़की मुझे वहां दिखाई दी। उसके समीप पहुंचने से पहले मैंने दूर से ही उसका निरीक्षण किया। मेरे अंदाजे से उसकी उम्र 25 साल से कम नहीं थी। खूबसूरत वह निश्चय ही थी, लेकिन उसकी खूबसूरती में चमक दमक और ताजगी कम थी। इसकी वजह यह भी हो सकती थी कि उस वक्त वो परेशान दिखाई दे रही थी। मिस मोनिका, मैंने पूछा। उसने आंख उठाकर मेरी तरफ देखा। मिस्टर सुधीर कोहली? उसने पूछा। वही, मैं सिर नवाकर बोला, साक्षात। उसके बाद उसने ऐसी बारीकी से मुझे देखा जैसे वह सोच रही हो कि अगर मैं बकरा होता तो मुझमें से कितना गोश्त निकलता। जवाब में मैंने भी बड़ी निडरता से उसका निरीक्षण किया। मेरी पसंद की सारी चीजें उस लड़की में थी। लंबा कद, तनी हुई सुडोल, भरपूर छातियां, पतली कमर, भारी नितंब, लंबे सुडोल, गोरे चिट्टे हाथ पांव, लंबे खुले काले बाल। आओ चलें, एकाएक वह बोली। कहाँ? मैं हड़बड़ाकर बोला। कहीं भी, यहां से हिलो। मैं उसके साथ हो लिया। सड़क पार करके हम कनाट सर्कस के बरामदे में पहुंचे। उसने बड़ी बेबाकी से मेरी बाह में अपनी बाह पिरो दी और मुझसे सटकर चलने लगी। मुझे बड़ा आनंद आ रहा था। मैं मन ही मन उसके भारी ऊनी कपड़ों के नीचे छुपे उसके नंगे जिस्म की कल्पना कर रहा था और सोच रहा था कि ऐसे क्लाइंट तो मुझे चाहिए थे। किसी ने तुम्हारा पीछा तो नहीं किया था? एकाएक उसने पूछा। क्यों, तुम्हें उम्मीद थी कि मेरा पीछा किया जाएगा? नहीं, लेकिन मेरे लिए ये इंतहाई जरूरी है कि किसी को मेरी और तुम्हारी इस मुलाकात की खबर ना हो।
आई सी। मैं सोचने लगा कि मैं उस काली सूरत के बारे बताऊं या नहीं जो मेरी फिराक में साउथ एवेन्यू पर कहीं भटक रही थी। अंत में मैं बोला, फिलहाल हमारी मुलाकात की खबर किसी को नहीं। मिस्टर कोहली, काम बड़े भरोसे का है, क्या मैं तुम्हारा पूरा भरोसा कर सकती हूँ? मेरा पूरा भरोसा करने के लिए मुझे सुधीर कहकर पुकारना जरूरी होता है। अगर तुम मुझे मिस्टर कोहली जैसे औपचारिक नाम से पुकारोगी तो भरोसे वाला माहौल कैसे पैदा होगा? उसने बड़े असमंजसपूर्ण ढंग से मेरी ओर देखा और फिर मेरी सारी सहेलियां मुझे सुधीर कहकर ही पुकारती हैं। लेकिन मैं तुम्हारी सहेली नहीं हूं। अभी नहीं हूं। क्या मतलब? मैं बड़े अर्थपूर्ण ढंग से मुस्कुराया। वह हड़बड़ाकर परे देखने लगी। थोड़ी देर हम खामोशी से साथ साथ चलते रहे। रास्ते में उसने मेरी बाह से अपनी बाह निकालने की कोशिश की, लेकिन मैंने उसे ऐसा नहीं करने दिया। दरअसल मेरी दिलचस्पी बाह में नहीं थी, बाह के मेरी बाह में रहने से हासिल होने वाले उसके एक उरोज के उस स्पर्श में थी जो मुझे बहुत अच्छा लग रहा था। तुम्हारी फीस क्या है? एकाएक उसने पूछा। मामूली, मैं बोला, सौ रुपए रोज और खर्चे पांच सौ एडवांस। खर्चे क्या? पेट्रोल, लंच, डिनर वगैरह। जैसा काम मैं तुमसे करवाना चाहती हूँ उसके लिहाज से ये फीस ज्यादा है। तो मैं फीस कम कर दूंगा, लेकिन पता तो लगे कि काम क्या है। मैं तुम्हें एक पैकेट सौंपना चाहती हूँ जिसे तुमने पूरी हिफाजत के साथ अपने साथ रखना है। कर सकोगे ये काम? क्यों नहीं, मामूली काम है। वे पैकेट बीच बीच में मैं तुमसे वापस भी मांगूंगी। ये सिलसिला कितना अरसे चलेगा? कम से कम दो हफ्ते, ज्यादा भी चल सकता है। ओके, पहले दो हफ्तों के सिर्फ पांच सौ, खर्चा वर्चा कुछ नहीं, तुम्हारे लिए स्पेशल रेट। उसके चेहरे पर अनिश्चय के भाव उभर आए। अगर ये भी ज्यादा है तो तुम ऐसा करो, तुम मुझे अपनी फीस बताओ, हम और तरीके से हिसाब किताब कर लेंगे। शट अप, वह बोली। इस बार उसने जबरन मेरी बांह से बांह निकाल ली। राइट मैडम, मैं बोला और खामोश हो गया। हम दोनों खामोशी से चलते चलते प्लाजा के सामने वाले बरामदे में पहुंच गए। चिनार रेस्टोरेंट के सामने वह ठिठकी, फिर बिना कुछ कहे रेस्टोरेंट का दरवाजा खोला और भीतर दाखिल हो गई। मैं भी उसके पीछे भीतर दाखिल हुआ। रेस्टोरेंट के छोटे से हॉल में नीम अंधेरा था और वह उस वक्त खाली पड़ा था। हम दोनों एक कोने की मेज पर जा बैठे।
मोनिका ने कॉफी का ऑर्डर दिया। कॉफी आ जाने तक हम खामोश बैठे रहे। फिर मैंने सिगरेट का पैकेट निकाला और उसे खोलकर मोनिका की तरफ बढ़ाया। मोनिका ने इनकार करने पर मैंने एक सिगरेट सुलगा लिया। मुझे तुम्हारी फीस मंजूर है, वह बोली। उसने अपना बड़ा सा हैंड बैग खोला और उसमें से सौ सौ के पांच नोट निकालकर मुझे सौंप दिए। मेरी समझ में अभी भी नहीं आ रहा, मैं बोला, कि एक पैकेट को हिफाजत से रखने के लिए तुम इतने पैसे क्यों खर्च कर रही हो? मेरे से ज्यादा हिफाजत की जगह तो बैंक का लॉकर है। इतने पैसों से तुम्हें बैंक का लॉकर दो साल के लिए हासिल हो सकता है।
बैंक के लॉकर से मेरा मतलब हल नहीं होता। अपने पैकेट की मुझे आधी रात को भी जरूरत पड़ सकती है। मैं आधी रात को बैंक का लॉकर नहीं खोल सकती। आई सी। मिस्टर कोहली, सुधीर, मैंने उसे याद दिलाया। ओ यस, सुधीर। सुधीर, तुम कहीं डर तो नहीं रहे हो? किस बात से? मेरा पैकेट रखने से। उस पैकेट में बम है क्या? मैंने बड़ी संजीदगी से पूछा। मजाक मत करो। मैं मजाक नहीं कर रहा, लेकिन तुम्हारी बातों से साफ जाहिर हो रहा है कि उस पैकेट की वजह से तुम कोई हंगामा खड़ा होने की उम्मीद कर रही हो। मैं एक क्षण ठिठका और नीम अंधेरे में उसे घूरता हुआ बोला, और तुम मुझे भयभीत भी लग रही हो। भयभीत? वह हड़बड़ा गई। नहीं तो? और एक बात और भी है। क्या? मुझे लगता है मैंने तुम्हें पहले कहीं देखा है। हो सकता है मैं टेलीविजन के ड्रामों में हिस्सा लेती हूँ, कभी टेलीविजन पर देखा होगा। मैं टेलीविजन देखने का शौकीन नहीं। तो इत्तेफाक से कहीं राह चलते देख लिया होगा। आखिर रहती तो मैं इसी शहर में हूँ। छोड़ो, ये बताओ, जो पैकेट तुम मुझे देना चाह, चाहती हो उसमें है क्या? उसमें अलादीन का चिराग है। एक मुनासिब तरीके से मैं उसे घिसूंगी तो उसमें से एक जिन निकलेगा और वह पलक झपकते ही मुझे माला माल कर देगा। आई सी, यानी कि तुम्हारी जिंदगी की वाहिद तमन्ना यही है कि तुम माला माल हो जाओ। ये तमन्ना किसकी नहीं है? लेकिन लोग दौलत के अलावा और भी कुछ चाहते हैं। मैं भी चाहती हूँ, पहले दौलत को तो आ जाने दो, फिर उसके पीछे पीछे बाकी सब कुछ खुद ब खुद चला आएगा। मिस्टर, जो लोग ये कहते हैं कि पैसा सब कुछ नहीं, वे झूठ बोलते हैं, बकवास करते हैं, गरीब लोगों को धोखा देते हैं, गुमराह करते हैं। ये धोखा मैं खाती रही हूँ, लेकिन अब मुझे अकल आ गई है।
तुमने ठीक समझा। अब मेरी ज़िंदगी की ये वाहिद तमन्ना है कि मैं माला माल हो जाऊँ। दौलत हासिल करने की ये मेरी आखिरी कोशिश है। अगर इस बार मैं कामयाब ना हुई तो कामयाबी कभी मेरे हाथ नहीं लगेगी। और जो तुम चाहती हो, वे तुम्हें उस पैकेट से हासिल होगा क्या? हाँ, बशर्ते कि वे पैकेट मेरे हाथ से निकल ना जाए, कोई उसे मुझसे छीन ना ले। मुझे फिर उस सफ़ेद एम्बेसडर वाली काली सूरत का ख्याल आया। इसलिए उसकी हिफाजत के लिए मुझे तुम्हारी मदद की ज़रूरत है। मदद तो समझो तुम्हें हासिल हो गई, लेकिन मुझे ये समझाओ कि तुम्हें मुझ पर भरोसा कैसे है? तुम मुझे जानती नहीं, पहचानती नहीं, अगर मैं कोई गड़बड़ कर दूँ तो? तुम ऐसा नहीं करोगे। उषा नागपाल ने मुझे विश्वास दिलाया है कि पेशे की ईमानदारी की तुम्हारी में बहुत कीमत है। तुम उषा को कैसे जानती हो? बस जानती हूँ। तुम कुछ बता नहीं रही हो। वो खामोश रही। कम से कम इतना तो कबूल करो कि वे पैकेट कोई फसाद खड़ा कर सकता है, उसकी वजह से कोई हंगामा खड़ा हो सकता है। सुधीर, वे विचारपूर्ण स्वर में बोली, सच बता दूँ? फौरन। सच बात तो ये है कि उस पैकेट की वजह से हंगामा इतना तगड़ा खड़ा हो सकता है कि मेरी जान जा सकती है। फिर तो उस पैकेट को अपने पास रखने से मेरी जान को भी खतरा पैदा हो सकता है। हाँ, वह कठिन स्वर में बोली, मेरी जान की कीमत पांच सौ रुपए तो बहुत कम है। फिलहाल इससे ज्यादा रुपए मैं तुम्हें नहीं दे सकती। मैं ज्यादा रुपए मांग भी नहीं रहा। मैं तो सिर्फ इतना चाहता हूँ कि जब तुम मुझ पर भरोसा करके पैकेट मेरे पास रख रही हो तो असली बात भी क्यों नहीं बता देती हो? तुम साफ साफ ये क्यों नहीं कहती कि असली किस्सा क्या है? ये मैं नहीं बता सकती। मैं पैकेट खोल लूंगा। तुम ऐसा नहीं करोगे। ये शराफत और तुम्हारे पेशे दोनों के खिलाफ बात होगी। और फिर अगर तुम पैकेट खोल भी लोगे तो तुम्हारे पल्ले कुछ नहीं पड़ेगा। उसके दिए पांच सौ रुपए अभी भी मेरे हाथ में थे। मैंने वे नोट उसकी गोदी में डाल दिए। ये क्या है? वे व्यग्र भाव से बोली। ये नमस्ते है, मैं बोला। यानी कि तुम्हें मेरी मदद करना स्वीकार नहीं? मुझे अंधेरे में टकरे मारना स्वीकार नहीं। वह सोच में पड़ गई। मैं खामोशी से सिगरेट के कश लगाता रहा और कॉफी पीता रहा। अच्छा, ऐसा करो, वह नोट उठाकर जबरन मेरी मुट्ठी में ठूसती हुई बोली, तुम सिर्फ एक दिन के लिए पैकेट अपने पास रख लो। कल या तो मैं तुम्हें साफ साफ सारी कहानी सुनाऊंगी और या अपना पैकेट वापस ले जाऊंगी। मैं हिचकिचाया। सुधीर, वे याचनापूर्ण स्वर में बोली, प्लीज।
ओके, thank you, वे चैन की एक लंबी सांस लेती हुई बोली, थैंक यू वेरी मच. मैं खामोश रहा। उसने अपना बड़ा सा बैग फिर खोला और उसमें से भूरे कागज से लिप्त और डोरी से बंधा एक चार इंच लंबा, छह इंच चौड़ा और दो इंच मोटा पैकेट निकाला। डोरी में गांठ के ऐन ऊपर लाल रंग की सील लगी हुई थी। मैंने अपने कोट की भीतरी जेब खाली की और उसमें वह पैकेट धकेल कर कोट के बटन बंद कर दिए। कल मुलाकात कहाँ होगी? फिर मैंने पूछा। यहीं, वह बोली। कितने बजे? तुम बताओ। शाम चार बजे। नहीं, रात के दस बजे। ठीक है, अब मैं चलती हूँ, वह उठती हुई बोली। तुम मेरे जाने के थोड़ी देर यहाँ से निकलना। ओके, मैं बोला, लेकिन एक बार और बताती जाओ। क्या? तुम रहती कहाँ हो? उसने बैग से निकालकर एक कार्ड मुझे सौंप दिया और वहां से बाहर निकल गई। नीम अंधेरे में बड़ी मुश्किल से मैंने कार्ड को पढ़ा। उस पर साउथ एक्सटेंशन के एक गेस्ट हाउस का पता लिखा हुआ था। मैंने कार्ड जेब में डाल लिया, कॉफी का बिल चुकाया और वहां से बाहर निकला। मैं वहां से सदर बाजार की ओर बढ़ा। सारे रास्ते में एक ही बात सोचता रहा और अपनी याददाश्त की दगाबाजी पर झुंझलाता रहा। मोनिका को पहले कहाँ देखा था मैंने? अपनी कार पर सवार होकर मैं नई दिल्ली रेलवे स्टेशन की ओर बढ़ा। मेरी कार में एक ब्रीफ केस मौजूद था जिसमें मेरा कुछ वक्ती तौर पर गैर जरूरी सामान पड़ा था। उस ब्रीफ केस में मैंने मोनिका का दिया पैकेट रखा, उसे मजबूती से ताला लगाया और स्टेशन की अमानती सामान घर में जमा करवा आया। वहां से मिली रसीद मैंने तय करके अपने पर्स में रख ली। मैं वापस अपनी कार में आ सवार हुआ, तभी पुलिस की एक जीप मेरी बगल से गुजरी। उस पर निगाह पड़ते ही जैसे मेरे दिमाग की मोम पिघलने लगी। मुझे याद आ गया कि मोनिका को मैंने पहले कहाँ देखा था। मोनिका को पहले मैंने तीस हजारी कोर्ट में देखा था। मोनिका एक कॉल गर्ल थी और अपनी दो हम पेशा सहेलियों के साथ दो साल पहले पुलिस द्वारा पकड़ी गई थी। साथ में मार्था जोन्स नाम की एक स्त्री भी गिरफ्तार हुई थी, जो कि उस कॉल गर्ल सर्विस की संचालिका बताई जाती थी। कचहरी में मदन लाल नाम के जिस व्यक्ति ने उसकी जमानत दी थी, मैं उसे जानता था। वह मेरे एक दोस्त का दोस्त था। जिंदगी में पहली और आखिरी बार जब मैं मदन लाल के पंडारा रोड पर स्थित घर में अपने उस दोस्त के साथ गया था, जिसके उसके दो दिन बाद ही मदन लाल मुझे अदालत में मोनिका और दो अन्य कॉल गर्ल्स की और उनकी मैडम मार्था जोन्स की जमानत देता दिखाई दिया था।
तब से मोनिका को मैंने आज देखा था और मदन लाल को मैंने कभी नहीं देखा था। कर्जन रोड, इंडिया गेट होता हुआ मैं पंडारा रोड पहुंचा। वहां मदन लाल का घर तलाश करने में मुझे कोई दिक्कत नहीं हुई। वे घर पर मौजूद था। मैंने उसे अपना परिचय दिया, अपने उस दोस्त का नाम लिया जिसके साथ दो साल पहले मैं एक बार उसके घर आ चुका था। मदन लाल ने फिर भी मुझे नहीं पहचाना। कई लोग दोस्त के दोस्त में दिलचस्पी नहीं लेते और फिर दो साल भी गुजर चुके थे। मैं आपसे मोनिका के बारे में कुछ जानकारी हासिल करने की नीयत से आया था, मैं बोला। कौन मोनिका? आप किसी मोनिका को नहीं जानते क्या? देखिए, पहेलियां ना बुझाइए। मोनिका मार्था जोन्स नामक एक मैडम के संरक्षण में काम करने वाली एक कॉल गर्ल थी, शायद अब भी हो। दो साल पहले आपने separation of immoral traffic act के अंतर्गत उसकी कोर्ट में जमानत देकर उसे छुड़ाया था। बिना उसको जाने पहचाने। हो सकता है ऐसे काम किसी को ओब्लाइज करने के लिए किसी के कहने पर भी किए जा सकते हैं। यानी कि आपको मोनिका नाम की किसी कॉल गर्ल की याद नहीं? ना। और मार्था जोन्स नाम की किसी मैडम की? उसकी भी नहीं। वहां बैठना बेकार था। मैंने उसका धन्यवाद किया और उठ खड़ा हुआ। वह मेरे साथ ना उठा। मैं उसकी बैठक से बाहर निकला। बैठक की एक खिड़की बाहर सड़क पर पड़ती थी। मैं उसके सामने से गुजरा तो मुझे भीतर बैठे मदन लाल की एक झलक मिली। वह टेलीफोन पर नंबर डायल कर रहा था। मैं खिड़की के पास ठिठक गया। मैंने कान खड़े कर लिए। मदन लाल धीरे धीरे किसी से बात कर रहा था। उसकी आवाज तो बाहर तक आ रही थी, लेकिन वह जो कुछ कह रहा था उसका एक शब्द भी मेरे पल्ले ना पड़ा। मैं वहां से हट गया। मैं नेहरू प्लेस पहुंचा। अपने ऑफिस के सामने पार्किंग में मुझे एक वैसी ही सफेद एम्बेसडर दिखाई दी जो मेरे पीछे लगी रही थी, लेकिन मैं दावे के साथ नहीं कह सकता था कि वे वही सफेद एम्बेसडर थी। अलबत्ता साथ में काली सूरत भी दिखाई दी होती तो बात दूसरी थी। तभी राकेश मेरे पास पहुंचा। सफेद एम्बेसडर उसकी किताबों की दुकान के ऐन सामने खड़ी थी। ये गाड़ी किसकी है? मैंने पूछा। एक काला सा आदमी इसे यहाँ खड़ी करके गया था, राकेश ने बताया। नीला सूट, लाल टाई, घुंघराले बाल? मैंने पूछा। हाँ वही। निश्चय ही वे वही कार थी जो मेरे पीछे लगी रही थी। मैंने कार का नंबर नोट कर लिया। फिर मेरी निगाह अपने आप ही इमारत की चौथी मंजिल की तरफ उठ गई।
कहीं वह मेरे ऑफिस में ही तो नहीं गया था। फिर कुछ सोचकर मैंने अपने पर्स से स्टेशन के क्लॉक रूम की रसीद निकाली। मैंने रसीद राकेश को थमाई और बोला, इसे थोड़ी देर के लिए अपने पास रख लो और गाड़ी भी तुम्हारे हवाले है। तुमने मोतीबाग जाना था ना? शुक्रिया, वह बोला, मैं अभी चाबियां आपके दफ्तर में पहुंचा जाऊंगा। ठीक है, जो मुनासिब समझना करना। मैं इमारत में दाखिल हुआ। लिफ्ट में सवार होकर मैं चौथी मंजिल पर पहुंचा। अपने ऑफिस में जाने से पहले मैं बगल के ऑफिस में दाखिल हुआ। वे उन वकील साहब का ऑफिस था जिनकी सेक्रेटरी उषा नागपाल थी। उषा वहां नहीं थी। एक चपरासी ने बताया कि वह सुबह से ही वहां नहीं थी। मैं अपने ऑफिस के सामने पहुंचा। मैंने ताला खोला और बाहर लटकी वह प्लेट उतारी जिस पर लिखा था कि ताला लगा होने की स्थिति में बगल के ऑफिस में उषा नागपाल से संपर्क स्थापित करें। मैं भीतर दाखिल हुआ। मेरे ऑफिस में दो कमरे थे। एक बाहरी कमरा था जो रिसेप्शन के तौर पर इस्तेमाल होता था। उसी के एक कोने में एक टाइपिस्ट की टेबल लगी हुई थी जिस पर कि टाइपराइटर तो मौजूद था लेकिन टाइपिस्ट नहीं थी। फिलहाल अपने क्लाइंटों को दी जाने वाली रिपोर्ट मैं खुद ही टाइप करता था। बड़ी इच्छा थी कि एक सुंदर दयानतदार टाइपिस्ट रखने की, लेकिन अभी मेरी कमाई इतनी नहीं थी कि मैं कोई ऐसा खर्चा पाल पाता। ऐसी इच्छा इसलिए थी क्योंकि जासूसी नॉवलों में आम पड़ा था कि हर प्राइवेट डिटेक्टिव की एक सेक्रेटरी होती थी। दफ्तर के विभिन्न कामों के साथ साथ जिसका एक अहम काम अपने एम्प्लॉयर की गोद में बैठना भी होता था। रिसेप्शन पर पहुंचते ही मैं ठिठका। भीतर मेरे ऑफिस में कोई था। भीतर जो कोई भी था बहुत चालाक था। मेरे ऑफिस के मुख्य द्वार पर स्प्रिंग लॉक लगा हुआ था जो भीतर बाहर दोनों तरफ से चाबी फिराकर बंद किया जा सकता था, खोला जा सकता था। प्रत्यक्षतः कोई ताला खोल भीतर दाखिल हुआ था और फिर ये जाहिर करने के लिए कि दरवाजा बंद था उसने भीतर से ताला लगा दिया था और बाहर लटकी तख्ते को लटका रहने दिया था। भीतर कौन था, मैंने सोचा। क्या वही सफेद एम्बेसडर वाली काली सूरत? मेरा दिल गवाही देने लगा कि भीतर वही था। मैंने तख्ती को धीरे से एक सोफे पर डाल दिया। मैं दबे पांव बीच के दरवाजे की ओर बढ़ा, लेकिन शायद मेरे आगमन की आहट पहले ही भीतर पहुंच चुकी थी।
एकाएक बीच का दरवाजा खुला और चौखट पर काली सूरत प्रकट हुई। उसके हाथ में एक अड़तीस कैलिबर की मेरी जानी पहचानी स्पिंड and Smith and Wesson revolver थी, मेरी अपनी रिवॉल्वर। वह चौखट से परे हट गया। रिवॉल्वर से ही इशारा करके उसने मुझे भीतर आने का संकेत किया। मैं भीतर दाखिल हुआ। मेज पर पीटर स्कॉच की आधी भरी बोतल पड़ी थी। रिवॉल्वर की तरह बोतल भी मेरी। मैंने कहर भरी निगाहों से उसकी तरफ देखा। वह धीरे से हंसा। अपनी गाड़ी में तो वह मुझे कंधों से ऊपर ऊपर ही दिखाई दिया था। तब मैंने देखा कि वह बहुत ही लंबा चौड़ा आदमी था। मैंने एक सरसरी निगाह कमरे में दौड़ाई। मेरी मेज के सारे दराज खुले थे। एक कोने में स्टील की एक अलमारी पड़ी थी। उसके भी दोनों दरवाजे खुले थे। वे काला भुजंग हाथी ताले खोलने में माहिर मालूम होता था। लाओ, वे अपना खाली हाथ मेरी तरफ फैलाता हुआ बोला, निकालो। मुझे मालूम था वो क्या मांग रहा था, लेकिन फिर भी मैं हैरानी जाहिर करता हुआ बोला, क्या निकालूं? उसने यूं उलझनपूर्ण ढंग से मेरी ओर देखा जैसे मेरा जवाब उसकी समझ में ना आ रहा हो। लगता था मोटे आदमी की अक्ल भी मोटी थी। और तुम यहाँ क्या कर रहे हो? मैंने निरर्थक सा प्रश्न किया। तुम भीतर कैसे घुसे? वो पैकेट कहाँ है? कौन सा पैकेट? उसके हाथ का एक घूंसा बिजली की तेजी से मेरे चेहरे से टकराया। मैं उलटकर पीछे गिरा। मेरी खोपड़ी झनझना गई। मेरे कानों में घंटियां बजने लगी और आंखों के सामने अंधेरा छाने लगा। वो एक राक्षस की तरह मेरे सामने खड़ा था और मुझे पहले से दस गुना लंबा चौड़ा लग रहा था। मिजाज ठिकाने आए क्या? वह बोला। आ गए पिताजी, मैंने कहा। उठकर खड़े हो जाओ। मैं बड़ी मुश्किल से उठकर खड़ा हो पाया। आज तुम्हें मोनिका नाम की एक लड़की मिली थी, वह बोला। कौन मोनिका? देखो, वह यूं बोला जैसे कोई मास्टर किसी चौथी जमात के बच्चे को समझा रहा हो। तुम हफ्ते दस दिन के लिए अस्पताल में भर्ती होना चाहते हो क्या? नहीं। गुड, अब साबित करके दिखाओ कि तुम अस्पताल में भर्ती नहीं होना चाहते। आज मुझे मोनिका नाम की एक लड़की मिली थी। शाबाश, उस लड़की ने तुम्हें एक पैकेट दिया था। वो पैकेट कहाँ है? मोनिका ने मुझे कोई पैकेट नहीं दिया था। उसने इतनी जोर का थप्पड़ मेरे मुंह पर मारा कि मेरे दांत हिल गए और मुझे लगा जैसे मेरी खोपड़ी मेरी गर्दन का पूरा घेरा काट कर अपने स्थान पर वापस लौटी हो।
मुझे कोई जल्दी नहीं है, वह धीरे से बोला। मेरे सवाल का सही जवाब अगर तुम मुझे शाम तक भी दोगे तो चलेगा। मैंने जोर से अपने सिर को झटका दिया और बड़ी मेहनत से अपनी आंखों से उबल पड़ने के लिए तत्पर आंसुओं को रोका। हाँ तो फिर वह बोला, तुम कह रहे थे कि। तभी राकेश ने भीतर कदम रखा। उसको भीतर आते केवल मैंने देखा, क्योंकि मेरा दरवाजे की तरफ मुंह था और हाथी की उधर पीठ थी। उसने मेरे देखते देखते रिसेप्शन से एक स्टूल उठाया और उसे हाथी पर फेंक कर मारा। स्टूल हाथी के रिवॉल्वर वाले हाथ से टकराया। रिवॉल्वर उसके हाथ से निकलकर छत पर टंगे पंखे से टकराई और फिर सामने आकर गिर गई। मैंने झपट कर रिवॉल्वर उठा ली। स्टूल की चोट से हाथी का कुछ बिगड़ा नहीं था, सिर्फ रिवॉल्वर उसके हाथ से निकल गई थी और वह अब मैंने उसकी तरफ तानी हुई थी। उसने उलझनपूर्ण ढंग से राकेश की तरफ देखा। कोहली साहब, राकेश दहशत भरे स्वर में बोला, मैं तो आपकी कार की चाबियां वापस करने आया था, माजरा क्या है? माजरा तो अभी मेरी समझ में भी नहीं आ रहा, मैं बोला, लेकिन दोस्त आए तुम बहुत अच्छे मौके पर। ये आदमी क्या आपको मार डालना चाहता था? कुछ ऐसे ही खतरनाक इरादे मालूम होते थे इसके। क्यों हाथी भाई? हाथी खामोश रहा। राकेश, जरा इसकी तलाशी लो, देखो इसके पास कोई हथियार तो नहीं। राकेश ने डरते डरते उसकी जेबें टटोली। हाथी के पास अपना कोई हथियार नहीं था। होता भी क्यों, हाथी को भी कहीं हथियार की जरूरत होती है। कौन हो तुम? मैंने हाथी से सवाल किया। वो खामोश रहा। हाथी भाई, मैंने उसे समझाया, तुम यहाँ चोरों की तरह घुसे हो, तुमने मुझ पर हमला भी किया है, मैं तुम्हें जान से भी मार डालूंगा तो कोई मुझे कुछ नहीं कहेगा। उल्टे पुलिस मेरी तारीफ करेगी कि ऐसी खतरनाक हालत में मैंने इतना हौसला दिखाया। ये साहब, मैंने राकेश की तरफ इशारा किया, विटनेस होंगे कि मैंने आत्मरक्षा के लिए तुम्हें गोली मारी थी। अब जल्दी फैसला करो, अपना राग मुझे यहाँ सुनाना चाहते हो या ऊपर यमराज को? मेरा नाम जवाहर सिंह है, वे जल्दी से बोला। गीत का मुखड़ा अच्छा है, अब बाकी राग भी अलापो। मैं तुमसे वो चीज हासिल करने की कोशिश कर रहा हूँ जो मोनिका ने तुम्हें दी है। मोनिका ने वह चीज मेरे बॉस के पास से चोरी की है। मेरी या मेरे बॉस की तुमसे कोई जाती अदावत नहीं। वे चीज हमारी है, इसलिए हमें वापस हासिल चाहिए। तुम वे चीज वापस कर दो, बदले में हम तुम्हारे एहसानमंद तो होंगे ही, साथ ही हम तुम्हें नकद दस हजार रुपए भी देंगे।
तभी उषा ने भीतर कदम रखा। भीतर चल रहे ड्रामे पर निगाह पड़ते ही उसके माथे पर बल पड़ गए। ये क्या हो रहा है? वे बोली। जवाहर सिंह ने यूं उसकी तरफ देखा जैसे शरारत करते बच्चों की क्लास में हेडमास्टर आ गया हो और अब उसे हेडमास्टर द्वारा बचा लिए जाने की उम्मीद हो गई हो। और तुम? वे आगे बढ़ी और मेरे सामने आ खड़ी हुई। ये रिवॉल्वर क्यों थामे हुए हो? उसके सामने आते ही जवाहर सिंह एक ही छलांग में बाहर कमरे में पहुंच गया और फिर बगोले की तरह बाहर को लपका। अपने विशाल शरीर के लिहाज से उसने बड़ी अप्रत्याशित फुर्ती दिखाई थी। मैंने उसके पीछे भागने की कोशिश की, लेकिन उषा ने मुझे रोक लिया। जाने दो उसे, वे बोली, खामखा खून खराबा हो जाएगा। मैंने उसे परे हटाया और बाहर भागा। वे मुझे गलियारे में ना दिखाई दिया। लिफ्ट का इंडिकेटर बता रहा था कि वह नीचे जा रही थी। मैं सीढ़ियों के रास्ते नीचे लपका। ग्राउंड फ्लोर पर पहुंचकर मैंने पाया कि लिफ्ट ऊपर जा रही थी। मैं पार्किंग में पहुंचा। सफेद एम्बेसडर वहां खड़ी थी, लेकिन जवाहर सिंह का कहीं अता पता नहीं था। मैं वापस अपने ऑफिस में लौट गया। तुमने खामखा उसे निकल जाने दिया, मैं शिकायत भरे स्वर में उषा से बोला। उषा ने यूं मेरी तरफ देखा जैसे वह रोने लगी हो। चलो छोड़ो, मैं बोला, जो हुआ सो हुआ, इसलिए मुझे तुम्हारा ये धंधा पसंद नहीं। वह रुआ से स्वर में बोली, अगर तुम्हें कुछ हो जाता तो? अरे मुझे कैसे कुछ हो जाता, रिवॉल्वर तो मेरे हाथ में थी। लेकिन वह इतना लंबा चौड़ा आदमी था और सूरत से ही बदमाश लग रहा था। रिवॉल्वर के सामने लंबाई चौड़ाई नहीं चलती। अच्छा अच्छा, मेरी गलती थी, मैं माफी चाहती हूँ। और वह पटक पांव पटकती हुई वहां से चली गई। मैं भी चलता हूँ, राकेश बोला। मैंने सहमति से सिर हिलाया। उसने कार की चाबियां मेज पर उछाल दी और वहां से चला गया। मैंने मेज पर से पीटर स्कॉच की बोतल उठाकर दराज में रखी और मेज को और अलमारी को ताला लगा दिया। मैं महसूस कर रहा था कि मैं खामखा उषा के साथ रुखाई से पेश आया था। उसने हमेशा जो कुछ किया था मेरी भलाई के लिए किया था। आज जो मैं उस असाधारण धंधे से चार पैसे कमा रहा था, उसी की वजह से कमा रहा था। वह दफ्तर उसने मुझे दिलवाया और शुरू में दफ्तर चलाने के लिए आर्थिक सहायता भी उसने दी थी। अभी भी दफ्तर चलाने में वे मेरी हर तरह की मदद करती थी और अपने अधिकतर क्लाइंट मुझे उसी की वजह से हासिल होते थे।
वो एक प्रसिद्ध वकील की सेक्रेटरी थी और वकील साहब को प्राइवेट तहकीकात की जरूरत अक्सर पड़ा करती थी। ऐसी जरूरत पड़ने पर उषा मेरा, सिर्फ मेरा नाम रेकमेंड किया करती थी। मैंने उषा के पास जाकर उसे सॉरी बोलने का फैसला किया। मैं उसके ऑफिस में पहुंचा। वो वहां नहीं थी। मालूम हुआ कि वह अब लौट कर भी नहीं आने वाली थी। मैं वापस अपने ऑफिस में आया। मैंने मुख्य द्वार को ताला लगाया और नीचे पहुंचा। सफेद एम्बेसडर अभी भी यथास्थान खड़ी थी। मैं फिर उसके पास पहुंचा। मैंने चुपचाप उसके अगले एक पहिए की हवा निकाल दी। मैं राकेश की बुक शॉप में लौटा। वे आदमी अपनी गाड़ी लेने जरूर आएगा, मैं सफेद कार की तरफ संकेत करता हुआ बोला। मैंने कार के एक पहिए की हवा निकाल दी है। पहिया बदलने में टाइम लगता है। अगर कोई कार लेने आए तो मुझे फौरन खबर करना। लेकिन अगर आप अपने ऑफिस में ना हुए, वह बोला। मैंने एक कार्ड पर उसे दो तीन टेलीफोन नंबर लिख दिए और बोला, तो इन नंबरों पर मुझे तलाश करने की कोशिश करना। उसने सहमति में सिर हिलाया। फिर मैंने फोन का रिसीवर उठाया और उषा के घर का नंबर डायल किया। वे पास ही कालका जी में रहती थी। हो सकता था वे सीधे घर गई हो। टेलीफोन की घंटी बजती रही। मैंने हताश होकर रिसीवर रख दिया। प्रत्यक्षतः वे घर पर नहीं पहुंची थी। मैं बुक शॉप से बाहर निकला। उसी ब्लॉक में एक रेस्टोरेंट था। मैं उसमें पहुंचा। उषा वहां बैठी थी। उसके सामने एक कॉफी का कप रखा था, लेकिन उसकी तवज्जो उसकी तरफ नहीं मालूम होती थी। मैं उसकी बगल में जा बैठा। मैंने अपनी एक बाह उसके गिर्द लपेट दी। अरे अरे, वह हड़बड़ाकर बोली, क्या कर रहे हो? लोग देख रहे हैं। ऐसी की तैसी लोगों की, मैं बोला, मैं लोगों के देखने का ख्याल करूं या तुम्हारी नाराजगी का? मैं तुमसे नाराज नहीं हूं। झूठ मत बोलो। कॉफी पियोगे? बात को टालो नहीं। मैं तुमसे नाराज नहीं हूं, थी तो अब नहीं हूं, ऑनेस्ट। फिर कॉफी क्यों नहीं पीऊंगा? साथ कुछ खाओगे? हाँ। क्या? उषा। बको मत। मैं कहाँ बक रहा हूँ? मैंने तो तुम्हारी बात का जवाब दिया है। तुम जानते तो मैंने क्या पूछा है? ठीक है, हैमबर्गर खाऊंगा। उसने मेरे लिए हैमबर्गर और कॉफी मंगवाई। उषा, कुछ देर बाद मैंने पूछा, तुम इतनी चिंतित क्यों लग रही हो? उसने एक गहरी सांस ली और बोली, बड़ी गड़बड़ हो गई सुधीर। क्या हो गया है? उस मोनिका नाम की लड़की को तुम्हारे पास भेजकर मैंने अच्छा नहीं किया। कहीं तुम्हारे लिए कोई झमेला ना खड़ा हो जाए। मेरे लिए क्या झमेला खड़ा हो सकता है? हो सकता है, बहुत भारी झमेला खड़ा हो सकता है।
अगर ऐसी बात है तो मैं उसका केस छोड़ देता हूँ। अब ऐसा करने से भी कुछ नहीं होगा। क्यों? क्योंकि अभी थोड़ी देर पहले मोनिका के गेस्ट हाउस के कमरे से उसकी लाश बरामद हुई है। क्या? बेचारी बहुत बुरी मौत मरी है। किसी शॉटगन की गोली ने उसके चेहरे के पर खच्चे उड़ाकर रख दिए हैं। मेरे छक्के छूट गए। मेरी आंखों के सामने मोनिका का खूबसूरत चेहरा घूम गया। वह केस तो वाकई बड़ा खतरनाक साबित हो रहा था। काम क्या कराना चाहती थी वह तुमसे? उषा पूछ रही थी। मैंने डन हिल का पैकेट निकाला। मैंने एक सिगरेट उषा को दिया और एक स्वयं लिया। लाइटर से मैंने दोनों सिगरेट सुलगाए और बोला, एक पैकेट था उसके पास जिसकी हिफाजत वह मुझसे करवाना चाहती थी। तुमने काम कबूल कर लिया था? हाँ। यानी कि अब वह पैकेट तुम्हारे पास है? हाँ। सुधीर, उस पैकेट से पीछा छुड़ाओ। वह पैकेट खतरनाक साबित हो सकता है। वह पैकेट फायदेमंद भी साबित हो सकता है। जवाहर सिंह नाम का वो काला हाथी जो तुम्हारी एकाएक पहुंच जाने पर मेरे ऑफिस से भाग निकला था, उस पैकेट के बदले में मुझे दस हजार रुपए दे रहा था। मुमकिन है कोई सखी हातिम इससे भी बड़ी रकम ऑफर करने के लिए आ जाए और फिर मुमकिन है उसी बड़ी रकम की वजह से मैं उषा नागपाल नाम की एक खूबसूरत लड़की से शादी करना अफोर्ड कर सकूं। बकवास मत करो, वे पैकेट मुझे दो ताकि मैं उसे जमुना में फेंक कर आऊं। मैं नहीं चाहती कि तुम्हारा भी मोनिका जैसा अंजाम हो जाए और मैं उम्र भर रोती रहूं। अरे मुझे कुछ नहीं होता, लेकिन उम्र भर रोओगी तो तुम जरूर, लेकिन इस वजह से नहीं। तो और क्यों रोऊंगी? मुझसे शादी करके रोओगी। मैंने कहा है बकवास मत करो। बोलो कहाँ है वो पैकेट? तुम पैकेट का किस्सा छोड़ो और खातिर जमा कर रखो, मुझे कुछ नहीं होता। लेकिन तभी एक सब इंस्पेक्टर वहां पहुंचा। उसका नाम देवेंद्र कुमार यादव था और वह मेरा और उषा दोनों को जाना पहचाना था। वह लगभग पैंतालीस पैंतीस साल का हट्टा कट्टा नौजवान था। आओ आओ यादव साहब, मैं बोला, मैं तुम्हें ही तलाश कर रहा था। वह बोला, अच्छा हुआ तुम यहाँ मिल गए। क्यों, क्या बात है? मैंने पूछा। तुम्हें इंस्पेक्टर साहब ने याद किया है। वजह? वे मोनिका नाम की एक लड़की के बारे में तुमसे कुछ सवाल पूछना चाहते हैं। मुझसे क्यों? क्योंकि मोनिका की हत्या हो गई है और हमें मालूम हुआ है कि मरने से पहले जिस आखिरी शख्स से उसका संपर्क हुआ था वो तुम थे।
सुधीर का उसकी मौत से कोई रिश्ता नहीं, उषा ने तीखे स्वर में कहा। मैंने ऐसा कब कहा? यादव हैरानी से बोला। तो फिर तुम्हारे साहब ने सुधीर को क्यों तलब किया है? बताया तो है, कुछ सवाल पूछने के लिए। कैसे सवाल? ये तो इंस्पेक्टर साहब ही जाने। ओके ओके, मैं बीच में बोल पड़ा। चलो, कहाँ चलना है? मुझे फोन करना है, उषा व्यग्र स्वर में बोली। अच्छा, मैं उठता हुआ बोला। मैं सब इंस्पेक्टर यादव के साथ हो लिया। वे मुझे साउथ एक्सटेंशन के उस गेस्ट हाउस में ले आया जिसका नाम मैंने मोनिका के कार्ड पर पढ़ा था। यादव मुझे दूसरी मंजिल पर लाया। वहां कोने के एक कमरे के सामने कुछ मातहतों के साथ इंस्पेक्टर रोशन लाल खड़ा था। रोशन लाल पचास से ऊपर का लाल भभूका चेहरे वाला बड़ा रोबीला आदमी था। वह सिर से एकदम गंजा था, लेकिन उसकी मूछें और भवें इतनी भारी थी कि लगता था कि सिर के बालों की कसर वहां निकल गई थी। उसने मुझसे हाथ मिलाया। मोनिका के कत्ल की खबर तो तुम्हें लग गई होगी, वह बोला। हाँ, मैंने कहा। वो इस कमरे में, रोशनलाल जिस कमरे के सामने खड़ा था उसकी ओर संकेत करता हुआ बोला, अपनी जूली नाम की एक सहेली के साथ रहती थी। यहाँ पूछताछ करने पर मालूम हुआ है कि पिछले दो दिनों से जूली को किसी ने नहीं देखा, लेकिन इस बात की यहाँ किसी को परवाह नहीं मालूम होती। प्रत्यक्षतः इन लड़कियों का कुछ दिन के लिए यहाँ से गायब हो जाना आम बात है। आम बात क्यों है? मैंने पूछा। क्योंकि हमें दोनों लड़कियों पर कॉल गर्ल होने का शक है। इस गेस्ट हाउस की रिप्यूट कुछ ऐसी ही है। यहाँ दो बार छापा पड़ चुका है। ओह, क्या मोनिका की लाश अभी भी भीतर पड़ी है? हाँ, मैं देख सकता हूँ उसे। देख लो, लेकिन नजारा बर्दाश्त नहीं होगा तुमसे। आंतें उबल आएंगी। गोली से उसके चेहरे के परखच्चे उड़ गए हैं। गर्दन से ऊपर उसके चेहरे के स्थान पर मांस का एक खूनी लोथड़ा भर दिखाई दे रहा है। मेरे शरीर में ऐसी झुरझुरी दौड़ी कि मैं उसे छुपा भी नहीं सका। आप लोगों को कत्ल की खबर कैसे लगी? मैंने पूछा। किसी की गुमनाम कॉल से, रोशन लाल ने बताया। कोई लड़की बोल रही थी। उसने इस गेस्ट हाउस का नाम बताया, कहा कि इसमें मोनिका नाम की एक लड़की का कत्ल हो गया था और फिर एकदम टेलीफोन बंद कर दिया। कत्ल किस वक्त हुआ था ये अभी पक्का पता नहीं, लेकिन दो तीन घंटे से ज्यादा नहीं हुए कत्ल के।
आपने मुझे तलब क्यों किया? आपको ये कैसे मालूम है कि मोनिका आज मुझसे मिली थी? भीतर टेलीफोन के पास एक पैड पड़ा था, उस पर तुम्हारा नाम, तुम्हारी डिटेक्टिव एजेंसी का नाम और तुम्हारे ऑफिस का टेलीफोन नंबर लिखा था। उसी से हमने अंदाजा लगाया कि शायद उसने तुमसे संपर्क स्थापित किया हो। वह मिली थी तुमसे? हाँ, आज सुबह मोनिका ने मुझे सुपर बाजार के सामने बुलाया था। मैं उससे मिला था, लेकिन जो काम वह मुझसे करवाना चाहती थी वह मुझे जचा नहीं था, इसलिए कहानी खत्म हो गई थी। काम क्या था? वो एक अपना पैकेट मेरी हिफाजत में रखना चाहती थी। मैंने उसे कह दिया था कि इतने मामूली काम मैं नहीं लेता था। वह अपना पैकेट रखने के लिए बैंक का लॉकर किराए पर ले सकती थी। ये कब की बात है? कोई साढ़े दस ग्यारह बजे की। उस वक्त वह डरी हुई या परेशान लग रही थी क्या? नहीं। उसके बारे में कुछ और बता सकते हो तुम? नहीं। सब इंस्पेक्टर यादव का कहना है कि तुम अपना महिला क्लाइंट्स की जांच पड़ताल तो बहुत बारीकी से करने के आदी हो। फिर इसका कहना ठीक है, लेकिन वह लड़की तो मेरी क्लाइंट बनी ही नहीं। मैंने तो पहले ही मना कर दिया था कि उसका काम मैं अपने हाथ में नहीं ले सकता। अगर मैंने उसका काम कबूल किया होता तो जरूरी बात थी कि मैं उससे बहुत कुछ पूछता। हूं, अब क्या मैं लाश पर एक निगाह डाल सकता हूँ? इंस्पेक्टर रोशन लाल ने सहमति से सिर हिला दिया। सब इंस्पेक्टर यादव ने कमरे का दरवाजा खोला। मैंने दांत भींच लिए और डरते हुए भीतर कदम रखा। लाश के चेहरे की जैसी हालत इंस्पेक्टर रोशन लाल ने बयान की थी, वे उससे ज्यादा बुरी हालत में थी। मैं उस पर दूसरी निगाह डालने की ताव ना ला सका, लेकिन मैंने देखा कि मौत की हालत में वह बड़ी पिचकी हुई, निचड़ी हुई सी लग रही थी। उस वक्त वह जॉर्जेट की एक साड़ी और उससे मिलता जुलता ऊनी ब्लाउज पहने थी, जिसमें उसका वक्ष उतना उन्नत नहीं लग रहा था जितना कि हाई नेक के पुलोवर में मैं देख चुका था। सुबह जब ये मुझसे मिली थी, मैं बोला, उस वक्त ये पीले रंग का हाई नेक का पुलोवर, कॉर्डराय की भूरी जीन और चमड़े का लाल कोट पहने थी। मैंने कहा, हमें मालूम है, यादव बोला, तीन बजे के करीब ये इसी पोशाक में यहाँ आती देखी गई थी, लेकिन यहाँ आकर इसने कपड़े बदल लिए होंगे। वे कपड़े यानी कि इसकी पहली पोशाक यहाँ मौजूद है क्या? नहीं, वो पोशाक कहाँ गई? क्या मालूम, शायद वह पोशाक इसने ड्राई क्लीनिंग के लिए भेज दी हो।
आप लोगों को मालूम करना चाहिए। करेंगे। अब मुझे इजाजत है? साहब से पूछो। मैंने साहब से पूछा। उसने इजाजत दे दी, लेकिन यादव की सूरत से लग रहा था कि अगर उसका बस चलता तो वह मुझे हवालात में डालकर मुझ पर थर्ड डिग्री इस्तेमाल करने की कोशिश करता। मैं गेस्ट हाउस से बाहर निकला। वहां तब मैं पुलिस की जीप में लाया गया था, लेकिन किसी भी पुलिसिए ने ये सोचने की तकलीफ नहीं की थी कि जहां से मैं लाया गया था वहां मैंने वापस भी पहुंचना था। मैं एक थ्री व्हीलर स्कूटर पर सवार हुआ और ग्रेटर कैलाश में स्थित अपने एक कमरे के फ्लैट में पहुंचा। दिन भर की भाग दौड़ से मैं थक गया था और उस वक्त मैं थोड़ा आराम करना चाहता था। मैंने कपड़े उतारकर कुर्ता पैजामा पहना, पीटर स्कॉट की बोतल निकालकर एक पैक तैयार किया, फ्रिज में से सलामी की प्लेट निकाली, एस्ट्रे ढूंढकर अपने काबू में की और जेम्स जॉन्स का उपन्यास विसल लेकर अपने सोफे पर लेट गया। डन हिल के कशों, विस्की की चुस्कियों और सलामी के टुकड़ों के बीच मैं उपन्यास पढ़ता रहा। पता नहीं कितना समय बीत गया। एकाएक टेलीफोन की घंटी बजी तो मैं चौंका। मैंने हाथ बढ़ाकर रिसीवर उठाया, उसे कान से लगाया और बोला, हेलो। दूसरी ओर से आती हुई आवाज सुनकर मेरे हाथ से विस्की का गिलास छूटते छूटते बचा। वह वही बड़ी मधुर, बड़ी संतुलित, बड़ी लुभावनी आवाज थी जो मैं सुबह ऑफिस के टेलीफोन पर भी सुन चुका था। क्या वे कोई धोखा था? उस आवाज की मालकिन की लाश तो मैं अपनी आंखों से देखकर आया था। क्या वे मुझे खराब करने के लिए पुलिस की कोई शरारत थी? कोई चक्कर था तो जरूर। प्रत्यक्षतः मैंने सरल स्वर में पूछा, आप कौन बोल रही हैं? तुम्हें मालूम है मैं कौन बोल रही हूँ, जवाब मिला। मैं फोन पर अपना नाम नहीं लेना चाहती। मुझे नहीं मालूम। आज सुबह कन्नाट प्लेस में हमारी मुलाकात हुई थी। कल रात चिनार में हमने फिर मिलना है। अब ठीक? क्या चाहती हो? तुमसे मिलना चाहती हूँ फौरन। किस लिए? मुझे तुम्हारी शरण की जरूरत है, और भी बातें हैं। उसकी आवाज में भय का बड़ा स्पष्ट पुट था। तुम कहाँ हो? निजामुद्दीन रेलवे स्टेशन पर। वहां क्या कर रही हो? कुछ भी नहीं, यही फैसला करने की कोशिश कर रही हूँ कि कहाँ जाऊं। ठीक है, तुम यहाँ आ जाओ। पता तुम्हें मालूम है ना? हाँ, डायरेक्टरी में लिखा है। संबंध विच्छेद हो गया। मैंने विस्की का गिलास खाली किया, सिगरेट एस्ट्रे में झोंका, सलामी का आखिरी टुकड़ा चबाया, जेम्स जोन्स को अलविदा कहा और कपड़े बदलने लगा। तभी फ्लैट की घंटी बजी। मैं सकपका गया। कौन आ गया था? क्या पुलिस या जवाहर सिंह एंड कंपनी? मोनिका तो इतनी जल्दी निजामुद्दीन से वहां पहुंच नहीं सकती थी।
कौन है? मैं उच्च स्वर में बोला। मैं। दरवाजे के पास से उषा की आवाज आई, उषा। मैंने दरवाजा खोला। उषा भीतर दाखिल हुई। किसी और वक्त उषा वहां आई होती तो मैं बहुत खुशी महसूस करता। जाम हो, महबूबा हो, तन्हाई हो, और क्या चाहिए था। लेकिन उस वक्त मोनिका ने आना था। बात सिर्फ मोनिका की होती तो और बात होती, लेकिन उस वक्त तो मैं इस सस्पेंस में भी मरा जा रहा था कि मुर्दा जिंदा कैसे हो गया था। मैं यही देखने आई थी, वह बोली, कि पुलिस ने तुम्हें छोड़ा या नहीं। जैसे तेवर यादव दिखा रहा था उससे तो लगता था कि वे तुम्हें जल्दी छोड़ने वाले नहीं थे। मैंने उसे अपनी बाहों में भर लिया और मीठे स्वर में बोला, तुम बहुत चिंता करती हो मेरी। मैं नहीं करूंगी तो और कौन करेगा? वह बोली, मैं तुम्हारी मम्मी जो हूं।
जवाब में मैंने उसके होंठों पर एक चुंबन अंकित कर दिया। उसने जबरन मेरी पकड़ से अपने आप को छुड़ाया और मुझसे परे हटकर सोफे पर बैठ गई। क्या बात है? मैं बोला। सुधीर, वह गंभीर स्वर में बोली, मुझे तुम्हारी चिंता लग रही है। चिंता? किस वजह से? मोनिका के पैकेट की वजह से। मेरी चिंता तब तक खत्म नहीं होने वाली जब तक तुम उस फसादी पैकेट का पीछा नहीं छोड़ देते। उषा, तुम तो खाम खा बात का बतंगड़ बना रही हो। सुधीर, वे पैकेट तुम मेरे हवाले करो ताकि मैं उसे आग लगा सकूं या दरिया में फेंक दूं। मैं खामोश रहा। अगर वह पैकेट उतना ही खतरनाक है जितना तुम उसे साबित करने की कोशिश कर रही हो तो हरगिज नहीं दूंगा। मैं भला क्यों चाहूंगा कि मेरी बला तुम्हारे गले पड़ जाए? मुझे कुछ नहीं होता। तो फिर मुझे भी कुछ नहीं होता। तुम्हें हो सकता है तुम पैकेट को अपने पास रखोगे, मैं उससे पीछा छुड़ाऊंगी। उषा, मैं चिढ़ गया। ये पैकेट की कथा छोड़ो, अब सचमुच ही मेरी अम्मा बनकर मत दिखाओ। ठीक है, वे उठ खड़ी हुई, मैं जाती हूँ। लो, अब गुस्से हो गई। लेकिन जाने से पहले एक बात कहकर जाना चाहती हूँ। क्या? तुम मूर्ख हो, गधे हो, मेरी मोहब्बत के काबिल कतई नहीं हो। उषा, मैं ऐसे किसी आदमी के साथ जिंदगी काटने की कल्पना नहीं कर सकती जो मेरी छोटी सी बात, ऐसी बात जिसमें उसका ही भला है, मानने को तैयार नहीं। उषा, तुम बात का बतंगड़ बना रही हो। Good bye mister Sudhir Kohli. वे फर्श को रौंदती हुई वहां से बाहर निकल गई। जाती बार उसने इतनी जोर से फ्लैट का दरवाजा बंद किया कि कमरे की खिड़कियां झनझना गई।
मैं कमरे में ठिठका खड़ा रहा। उसे रोकना बेकार था। अपने मौजूदा मूड में वह रुकने वाली नहीं थी। उसकी एक बात पर मुझे पूरा विश्वास था। वह जो कुछ भी कह रही थी, जो कुछ भी सोच रही थी, सब मेरे भले के लिए था। उस पैकेट के बारे में वो कुछ ऐसा जानती थी जो वे मुझे बता नहीं रही थी। अगर असली बात वे मुझे बता देती तो शायद मैं जिद ना करता, लेकिन पैकेट के मामले में वह तो मुझसे ऐसे पेश आ रही थी जैसे मैं कोई दूध पीता बच्चा था जो अपना भला बुरा कतई नहीं समझता था। वैसे उस झगड़े से मैं ज्यादा चिंतित नहीं था। वैसे गुड बाय उषा मुझे कई बार कह चुकी थी। हर गुड बाय के बाद दो चार दिन टेंशन का माहौल चलता था और फिर सुलह हो जाती थी। तभी कॉल बेल बजी। मैंने दरवाजा खोला। मेरे सामने अपनी सुबह वाली ही पोशाक में मोनिका खड़ी थी। उस वक्त वह बड़ी उजड़ी सी हालत में लग रही थी। उसने अपने हाथ पांव ढीले छोड़े हुए थे और उसके चेहरे से परेशानी साफ झलक रही थी। उसका मेकअप फीका पड़ चुका था और उसके खूबसूरत लंबे काले बाल बिखरे हुए थे, लेकिन अपनी उस मौजूदा हालत में भी वह कम दिलकश नहीं लग रही थी। उसके भीतर आते ही मैंने दरवाजा बंद कर लिया। वह धम से एक सोफे पर ढेर हो गई। फिर उसकी निगाह विस्की की बोतल पर पड़ी। क्या मैं, वह सकुचाती हुई बोली, क्या मैं एक? हाँ हाँ, क्यों नहीं, मैं तुरंत बोला, शौक से। मैं किचन में से एक गिलास ले आया। मैंने पीटर स्कॉच का एक बड़ा सा पैक बनाकर उसे थमा दिया। उसने एक ही सांस में गिलास खाली कर दिया। क्या किस्सा है? मैंने उसके लिए दूसरा जाम बनाते हुए पूछा। पुलिस तो तुम्हें मरा समझ रही है। अब नहीं समझ रही, वे बोली। इस बार उसने ड्रिंक में जल्दबाजी नहीं दिखाई। क्या मतलब? पुलिस लाश की शिनाख्त और तरीकों से कर चुकी है। वास्तव में मरी मेरी रूममेट जूली है, लेकिन मेरी ट्रेजेडी ये है कि पुलिस अब मुझे जूली हत का हत्यारा समझ रही है और बड़ी सरगर्मी से मेरी तलाश कर रही है। तुम्हें यह सब कैसे मालूम हुआ है? रेडियो में आया है। ओह, फिर तो तुम्हारा यहाँ आना ठीक नहीं था। क्यों? पुलिस तुम्हारे बारे में पूछताछ करने के लिए मुझे भी तलब कर चुकी है। उन्हें मालूम है कि तुमने मुझसे संपर्क स्थापित किया था। पूछे जाने पर मैंने कह दिया था कि मैंने तुम्हारा केस नहीं लिया था, लेकिन फिर भी पुलिस ये सोच सकती है कि शायद तुम मेरे पास आई हो। ओह, फिर तो मुझे यहाँ नहीं रहना चाहिए। मैं नहीं चाहती कि मेरी वजह से तुम पर संकट आए।
पुलिस तुम्हें सूरत से पहचानती है क्या? अभी नहीं, लेकिन पोशाक से पहचान सकती है। पेपर में छपा है कि गायब होने से पहले मैं कौन सी पोशाक पहने थी। ये कोई बड़ी समस्या नहीं। तुम पोशाक बदल लो और अपने खुले बालों को चोटी की सूरत में गूंथ लो तो बात बन जाएगी। लेकिन पोशाक मेरे पास और है नहीं और मुझे चोटी भी बनानी नहीं आती। पोशाक का इंतजाम मैं करता हूं तुम्हारे लिए, और चोटी के नाम पर कुछ आटा दलिया तो कर ही लोगी, आखिर लड़की हो। पोशाक कहाँ से आएगी? मार्केट से। मैं अभी ला देता हूँ। मैं पैसे देती हूँ। अभी जल्दी नहीं है, बाद में दे देना। और सुधीर? हाँ, मुझे भूख लगी है, बहुत जोरों की। मैं खाने का भी इंतजाम करता हूँ। Thank you. लेकिन सबसे पहले मैं तुमसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ। मैं तुमसे ये उम्मीद करता हूँ कि तुम उसका पूरी ईमानदारी से सच सच जवाब दोगी। कौन सा सवाल? तुमने जूली की हत्या की है क्या? नहीं। सच कह रही हो? क्रॉस माय हार्ट, वे अपने सीने के सामने हवा में क्रॉस का निशान बनाती हुई बोली। मुझे तुम्हारी बात पर विश्वास है, लेकिन सुधीर, उसकी मौत के लिए जिम्मेदार मैं ही हूं। क्या मतलब? सुधीर, वह मेरे धोखे में मारी गई है। कोई मेरी हत्या करने आया था, लेकिन गलती से उसको मुझे समझकर उसकी कर गया। ये हो सकता है, मैंने स्वीकार किया। ये भी हो सकता है कि क्योंकि तुम हत्यारों के हाथ ना आई, इसलिए तुम्हें चेतावनी देने की खातिर उन्होंने तुम्हारी रूममेट की हत्या कर दी। दोनों ही तरीकों से उस बेचारी की मौत की जिम्मेदार तो मैं ही रही। हाँ, और तुम्हारी जान का खतरा भी तुम्हारे सिर से नहीं टला। वह रोने लगी। रो मत, मैं कठोर स्वर में बोला, ये आंसू बहाने का वक्त नहीं। वे खामोश रही। इतना तो तुम्हारी अक्ल में आ रहा है ना कि ये सारा हंगामा उस पैकेट की वजह से हो रहा है? हाँ। क्या है उस पैकेट में? वो पैकेट तो सुरक्षित है ना? एकदम सुरक्षित है। तुम मेरे सवाल का जवाब दो, क्या है उस पैकेट में? वो खामोश रही। कमाल है, तुम मेरी मदद तो चाहती हो, लेकिन खुद मेरी कोई मदद नहीं करना चाहती। मैं बता दूंगी। तो बताओ। सुधीर, तुमने मुझे कल रात तक का वक्त दिया है। ओह, अब वह पैकेट मेरे लिए पहले से ज्यादा कीमती हो गया है। अब उसी से मेरी जान पर मंडराता खतरा टल सकता है। लेकिन मुझे तुम मैं जरूर बताऊंगी, सब कुछ बताऊंगी। Okay okay. मैंने राकेश की बुक शॉप पर फोन किया। क्या कर रहे हो? मैंने पूछा। कुछ नहीं, उत्तर मिला, दुकान बंद करके जाने की सोच रहा था। वे सफेद कार अभी भी खड़ी है क्या? हाँ, अभी तक उसे लेने कोई नहीं आया। राकेश, तुम मेरा एक काम करोगे? बोलिए। मेरी कार मेरे घर पहुंचा सकते हो? क्यों नहीं, वो यही है। हाँ। चाबियां कहाँ हैं? ऑफिस में, वहीं जहां तुमने रखी थी। ठीक है, मैं ऑफिस खोल लूंगा। Thank you. मैंने फोन रख दिया। राकेश के पास मेरे ऑफिस की डुप्लीकेट चाबी थी। फिर मैं मोनिका की तरफ घूमा। मैं मार्केट तक जा रहा हूं, मैं बोला। मेरी गैर हाजिरी में अगर कोई यहाँ आए तो उसका नाम वगैरह पूछे बिना दरवाजा ना खोलना। अगर राकेश नाम का कोई लड़का आए तो उसे भीतर बिठा लेना। अगर पुलिस आए तो? तो ना तुम कुछ कर सकोगी और ना मैं। वह खामोश रही। और अगर टेलीफोन बजे तो उसे बजने देना, उठाना मत। उसने सहमति में सिर हिलाया। मैं फ्लैट से बाहर निकला। पैदल चलता हुआ मैं एन ब्लॉक की मार्केट में पहुंचा। वहां से मैंने मोनिका के नाप के अंदाजे से ही नीले रंग की एक खूब खुले पाउचे वाली जीन, गुलाबी रंग का मोटा कुर्ता और एक नीली सी लगने वाली जैकेट खरीदी। तभी बगल की पनवाड़ी की दुकान पर लगे रेडियो पर खबरें ब्रॉडकास्ट होने लगी। मैं ठिठक कर खबरें सुनने लगा। खबरों में जूली के कत्ल के जिक्र के साथ वही तमाम बातें कही गई जो मैं मोनिका के मुंह से सुन चुका था, सिवाय एक बात के। केस के सिलसिले में पुलिस सुंदर नगर के रमेश मल्होत्रा से भी पूछताछ कर रही थी। पुलिस के एक प्रवक्ता के अनुसार रमेश मल्होत्रा किसी जमाने में मोनिका से संबंधित रह चुका था। पुलिस को उम्मीद थी कि रमेश मल्होत्रा से उसे मोनिका का मौजूदा अता पता मालूम हो सकता था। रमेश मल्होत्रा के नाम से मैं भी अपरिचित नहीं था। वह एक लगभग चालीस साल का खूबसूरत पंजाबी था और बड़ी चलती रकम था। शराब की स्मगलिंग और गैर कानूनी जुए से उसकी रिश्तेदारी आम बताई जाती थी। किसी कॉल गर्ल रैकेट से भी उसका रिश्ता था। इन गैर कानूनी हरकतों के सिलसिले में उसका नाम तो कई बार अखबारों में छपा था, लेकिन अभी तक एक बार भी वह पकड़ा नहीं गया था। मैं जानता था कि आय का कोई प्रत्यक्ष साधन ना होने के बावजूद वह बड़े ठाट बाट के साथ रहता था। मेरे जहन में एक ख्याल आया। सामने ही एक टेलीफोन बूथ था। मैं उसमें दाखिल हो गया। मैंने डायरेक्टरी खोली। उसमें रमेश मल्होत्रा के सुंदर नगर स्थित आवास का टेलीफोन नंबर दर्ज था। मैंने उस नंबर पर फोन किया। दूसरी ओर से उत्तर मिलते ही मैं बड़े अधिकारपूर्ण स्वर में बोला, हेलो, कौन बोल रहा है?
मैं मल्होत्रा साहब के यहाँ से बोल रहा हूँ साहब, उत्तर मिला। अरे, कुछ नाम भी होगा तुम्हारा। मेरा नाम दीपचंद है साहब। तुम नौकर हो? हाँ साहब। साहब घर पर हैं? नहीं साहब, वो तो जितनी बात पूछी जाए उतनी का ही जवाब दो, समझे? जी हाँ। मैं ट्रैफिक पुलिस का इंस्पेक्टर कोहली बोल रहा हूँ। नाम समझ में आया? हाँ साहब। तुम्हारे साहब के पास कोई सफेद एम्बेसडर कार है? है साहब। उसका नंबर बोलो। नौकर ने नंबर बताया। वे उसी कार का नंबर था जो नेहरू प्लेस में राकेश की बुक शॉप के सामने खड़ी थी। मैंने धीरे से रिसीवर हुक पर टांग दिया। तो वह कार रमेश मल्होत्रा की थी। फिर तो वह हाथी जरूर उसी का आदमी होगा। अब एक बात निश्चित थी, मोनिका का पैकेट बहुत कीमती था। उसके लिए मुझे दस हजार की ऑफर मिल चुकी थी और उसके लिए एक खून हो चुका था। जरूर उस पैकेट में लाखों का माल था। मैंने फिर एक रेस्टोरेंट से भोजन पैक कराया और वापस लौट पड़ा। फ्लैट पर पहुंचकर मैंने देखा कि मोनिका नहा चुकी थी और चेहरे पर नया मेकअप लगा चुकी थी। उसने अपने बालों की चोटी करके एक अटपटा सा जूड़ा बना लिया था। मैंने उसे नए खरीदे कपड़े सौंप दिए, जिन्हें लेकर वह बाथरूम में चली गई। मैं टेलीफोन के पास पहुंचा। मैंने रिसीवर उठाया और तनिक हिचकिचाते हुए उषा के घर का नंबर डायल किया। लाइन बिजी थी। थोड़ी देर बाद मैंने फिर नंबर डायल किया। इस बार लाइन से तो मिली, लेकिन लाइन पर उषा की आवाज के स्थान पर मुझे किसी पुरुष की आवाज सुनाई दी। आवाज मुझे जानी पहचानी सी लगी, लेकिन आवाज के मालिक का थोबड़ा मेरे जहन पर ना उभरा। उषा है? मैंने पूछा। होल्ड करो, उत्तर मिला। ये जोकर कौन था? मैंने पूछा। था कोई, तुम नहीं जानते उसे। कैसे फोन किया? मैं तुम्हें ये बताना चाहता था कि एक दो दिन के लिए मैं शहर से बाहर जा रहा हूं। ठीक है, मालूम हो गया मुझे। अब तुम मेरी तरफ से चाहे एक दो दिन के लिए बाहर जाओ, चाहे एक दो साल के लिए। ओह, यानी कि अभी तक तुम्हारा मिजाज बदला नहीं? मेरा मिजाज तो कुछ नहीं हुआ, जो कुछ हुआ है तुम्हारे मिजाज को हुआ है। देखो, तुम खामखा बात बढ़ा रही हो। उत्तर में उसने टेलीफोन बंद कर दिया। मैं हैरान था कि उषा में एकाएक ऐसी तब्दीली क्यों आ गई थी, या शायद मेरा ही व्यवहार गलत था। तभी मोनिका बाथरूम से बाहर निकली। नई पोशाक में वह ज्यादा खूबसूरत, ज्यादा कमसिन लग रही थी। बातचीत की आवाज बाथरूम में भी आ रही थी। वह तनिक संकोचपूर्ण स्वर में बोली, तुम उषा से बात कर रहे थे? हाँ। झगड़ा हो रहा था। झगड़ा ही समझ लो। झगड़े की वजह मैं तो नहीं थी।
छोड़ो, तुम ये बताओ कि मेरे पीछे कोई आया तो नहीं था? नहीं, कोई नहीं आया था। टेलीफोन की घंटी भी नहीं बजी थी? नहीं। मैं राकेश के बारे में चिंतित हो उठा। कार द्वारा नेहरू प्लेस का फासला मुश्किल से पांच मिनट का था। अब तक उसे कब का यहाँ पहुंच चुका होना चाहिए था। तभी कॉल बेल बजी। मैंने मोनिका को बाथरूम में चले जाने का इशारा किया और उठकर दरवाजा खोला। चौखट पर राकेश को खड़ा देखकर मेरी जान में जान आई। वह भीतर दाखिल हुआ। इतनी देर कैसे लग गई? मैंने पूछा। कोई मेरे पीछे लग गया था, वह नर्वस भाव से बोला। मैं तो यही फैसला नहीं कर पा रहा था कि मुझे यहाँ आना चाहिए था या नहीं। मेरे ख्याल से मैं अपना पीछा करने वाले को डॉज देने में कामयाब हो गया था। यही सोचकर मैंने यहाँ आने की हिम्मत की थी। हो सकता है तुम्हारी कोशिश कामयाब ना रही हो, मैं चिंतित स्वर में बोला। हमें यहाँ से निकल चलना चाहिए। मैंने मोनिका को आवाज दी। वे बाथरूम से बाहर निकल आई। हम तीनों फ्लैट से बाहर निकले। मैंने फ्लैट का ताला लगा दिया। नीचे आकर हम कार में सवार हुए। मैं ड्राइविंग सीट पर बैठा, राकेश मेरी बगल में और मोनिका पीछे। मैंने कार आगे बढ़ाई। मैं जब पार्किंग से तुम्हारी कार लेने गया था तो मैंने सब इंस्पेक्टर यादव को उसके इर्द गिर्द मंडराते पाया था। एकाएक राकेश बोला, उसने कार की चाबियां मेरे हाथ में देख ली थी, इसलिए कार के बारे में मैं झूठ ना बोल पाया। उसने जबरन मुझसे कार का दरवाजा और डिक्की खुलवाई और फिर वह बड़ी बारीकी से सारी कार को टटोलने लगा। मैंने उससे पूछा भी था कि वह क्या तलाश कर रहा था। उसने कहा, शॉटगन। शॉटगन? मैं हैरानी से बोला। हाँ, लेकिन उसे कार से मिला कुछ नहीं। फिर उसने मुझसे पूछा कि मैं कार को कहाँ ले जा रहा था। मैंने कह दिया कि मैंने अपने किसी निजी काम के लिए तुमसे कार उधार मांगी थी। बाद में मैं कुछ देर इधर उधर की सड़कों की खाक छानता रहा था, लेकिन वे मुझे दोबारा दिखाई नहीं दिया था। लेकिन जब मैं मूलचंद अस्पताल के चौराहे से ग्रेटर कैलाश को घूमा था तो मुझे फिर लगा था कि एक कार मेरे पीछे लगी हुई थी। तब मैं कार को भीतर आपके घर की ओर मोड़ने के स्थान पर सीधा अर्चना सिनेमा वाली सड़क पर ले गया था। मेरे पीछे लगी कार वालों को शायद मेरा वह एक्शन पसंद नहीं आया था। उन्होंने अपनी कार को मेरी कार के बराबर लाकर मुझे सड़क से नीचे धकेलने की और मुझे जबरन रोकने की कोशिश भी की थी, लेकिन वे कामयाब नहीं हो सके थे। मैं तो साफ निकल आया था, लेकिन कार का ये नुकसान हो गया है। उसने कार के पिछले शीशे की तरफ इशारा किया। मैंने घूमकर पीछे देखा तो पाया कि कार का पिछला शीशा उसमें बने एक गोल छेद से चारों तरफ दौड़ती दरारों से भरा पड़ा था। साफ जाहिर था कि किसी ने राकेश पर गोली चलाई थी।
ये काम पुलिस नहीं कर सकती थी। निश्चय ही कोई और ही उसका पीछा कर रहा था। जो कार तुम्हारे पीछे लगी थी, मैंने पूछा, वो कैसी थी? वो गहरे काले रंग की कोई बड़ी लंबी विलायती कार थी। ओह, सुबह जो रसीद मैंने तुम्हें दी थी, वो इस वक्त तुम्हारे पास है? हाँ, वो मुझे वापस दे दो। राकेश ने जेब से रसीद निकालकर मुझे वापस सौंप दी। ये कैसी रसीद है? उसने उत्सुक भाव से पूछा। कहीं इसी की वजह से तो सारे घपले नहीं हो रहे? हो सकता है, मैं बोला, इसलिए मैं चाहता हूं कि तुम्हारा इससे कोई रिश्ता ना रहे। मैं नहीं चाहता इसकी वजह से तुम किसी झमेले में फंस जाओ। मैं डरने वाला नहीं, वह छाती फुलाकर बोला। फिर भी आ बैल मुझे मार वाली हालत पैदा करने का क्या फायदा? वो खामोश रहा। मैंने कार को एक स्थान पर रोका। सामने स्कूटर स्टैंड था। मदद के लिए शुक्रिया राकेश, मैं बोला, अब तुम घर जाओ। मेरे लायक कभी भी कोई सेवा हो तो निसंकोच बताइएगा भाई साहब, वह दरवाजा खोलता हुआ बोला। जरूर, मैं बोला। वे कार से बाहर निकल गया। मैंने कार आगे बढ़ा दी। मैं मोनिका को सूरज कुंड पर स्थित एक कॉटेज में ले आया। सूरज कुंड हरियाणा में बदरपुर बॉर्डर से थोड़ी दूर एक पर्यटक स्थल था और मेरे घर से मुश्किल से 20 किलोमीटर दूर था। मेरी निगाह में उस वक्त मोनिका के लिए वहां से ज्यादा सुरक्षित जगह कोई और ना थी। ये तो बड़ी बढ़िया जगह है, मोनिका बोली। हाँ, मैं बोला, यहाँ बहुत बड़े बड़े लोग आराम फरमाने आते हैं, लेकिन जरा तन्हा है। हाँ, लेकिन ये इस जगह का नुक्स नहीं गिना जाता है। वह हंसी, एक मीठी मादक हंसी। एन ब्लॉक की मार्केट से पैक कराकर लाया गया खाना मैंने खोला तक नहीं था। अपने फ्लैट से कूच करने की जल्दी में मैंने उसे ज्यों का त्यों उठाकर कार में रख लिया था। मैं कार में से खाना निकाल लाया। हम दोनों ने खाना खाया। खाना ठंडा हो चुका था, लेकिन फिर भी जायके में बुरा नहीं था। फिलहाल तुमने यहाँ रहना है, बाद में मैं बोला। अकेले? वह हड़बड़ाई। हाँ, और तुम? मैं तो वापस जाऊंगा, लेकिन मुझे तो यहाँ अकेले रहने के ख्याल से ही डर लग रहा है। मजबूरी है। मजबूरी मेरे साथ है, तुम्हारे साथ तो नहीं। तुम भी रह, यहीं रह जाओ। मैं हिचकिचाया। कम से कम रात भर के लिए तो रह जाओ, वे आग्रहपूर्ण स्वर में बोली। घर जाकर भी तो सोओगे ही। तभी बाहर कहीं से एक हल्की सी खट की आवाज आई। मोनिका घबराकर मेरे साथ चिपक गई और मेरे कान में फुसफुसाकर बोली, कॉटेज के बाहर कोई है।
आवाज मुझे भी सुनाई दी थी। मैंने उसे अपने से अलग किया और जेब से रिवॉल्वर निकालकर हाथ में ली। मैंने आश्वासनपूर्ण ढंग से उसकी पीठ थपथपाई और धीरे से बोला, मैं देखकर आता हूँ। उसने भयभीत भाव से सहमति में सिर हिलाया। मैं कॉटेज से बाहर निकला। अपने पीछे मैंने दरवाजा बंद कर दिया। मैंने कॉटेज का पूरा एक चक्कर लगाया, कहीं कोई नहीं था। मैं वापस आ गया। वह फौरन मेरे साथ आ लगी। वह बहुत ही सहमी हुई लग रही थी। घबराओ नहीं, मैं बोला, बाहर कोई नहीं है। फिर भी मैं यहाँ अकेली नहीं रह सकती, वह धीरे से बोली। लेकिन मैं यहाँ कैसे रह सकता हूँ? क्यों नहीं रह सकते? कमरा एक ही है, बिस्तर एक ही है, तो फिर क्या हुआ? अच्छी बात है। वे फिर भी मुझसे अलग ना हुई। मैं उसे सहारा देकर पलंग तक लाया। वे पलंग पर लेट गई। उसके साथ खींचता हुआ मैं उसके पहलू में जाकर गिरा। वह मेरे साथ लिपट गई। उसके होंठ मेरे होंठों से चिपक गए। कितनी ही देर हम यूं ही एक दूसरे की बाहों में पड़े रहे। फिर मैं उससे अलग हुआ। मैंने डन हिल का एक सिगरेट सुलगा लिया और छत की ओर देखता हुआ उसके छोटे छोटे कश लगाने लगा। तभी बाहर फिर एक अजीब सी आहट हुई। मुझे यूं लगा जैसे कोई सूखी शाखा किसी के पांव के नीचे आकर चरमराई थी। बाहर कोई है, वे आतंकित स्वर में फुसफुसाई। बाहर शर्तिया कोई है। मैंने बड़े आश्वासनपूर्ण ढंग से उसे अपने साथ लगा लिया। कोई जरूर मेरी ही ताक में है, वह रुआ से स्वर में बोली। मैं फिर देखकर आता हूं, मैं उसे अपने से अलग करता हुआ बोला। मैं पलंग से उतरा, रिवॉल्वर निकालकर मैंने फिर अपने हाथ में ले ली। मैं सावधानी से कॉटेज से बाहर निकला। बाहर सन्नाटा था। साई साई करती हवा के अलावा कोई आवाज सुनाई ना दी। फिर मैंने कॉटेज का चक्कर लगाया। मैंने दूर दूर तक आंखें फाड़ फाड़ कर देखा, कहीं कोई नहीं था। तभी मुझे दूर खड़ी अपनी कार के समीप एक साया दिखाई दिया। मैं रिवॉल्वर ताने आगे बढ़ा। अभी मैं कार से दूर ही था कि साया गायब हो गया। मैंने आंखें मिचमिचाई और फिर सामने देखा, कोई नहीं। मैं कार के समीप पहुंचा। मैंने देखा कार के सारे दरवाजे मजबूती से बंद थे। मैंने एक बार फिर आंखें फाड़ फाड़ कर चारों तरफ देखा। कार के पीछे सड़क की तरफ एक पेड़ के पास कोई चीज हिली। कौन है? मैं उच्च स्वर में बोला। जवाब नदारद। स्तब्ध वातावरण में सिर्फ मेरी आवाज गूंजी।
मैं कार के पीछे पहुंचा और थोड़ा आगे बढ़ा। पेड़ों के पीछे कहीं से सूखी पत्तियां चरमराने की आवाज। मैं लपक कर उनके पीछे पहुंचा। कहीं कोई नहीं, या शायद कोई जानवर वहां था। मैं वापस लौट पड़ा। मोनिका खामखा डर रही थी। मैं कॉटेज में दाखिल हुआ। मोनिका पलंग पर नहीं थी। कहाँ गई वो? तभी मेरी निगाह पलंग पर रखे तकिए पर पड़ी। मुझे लगा कि एक तकिए के सफेद गिलाफ पर कुछ लिखा हुआ था। मैंने आगे बढ़कर तकिया उठाया और उसका रुख रोशनी की तरफ करके उस पर लिखी इबारत पढ़ने लगा। लिखा था, लड़की हमारे पास है, पैकेट तुम्हारे पास है, पैकेट हमें चाहिए, शायद लड़की तुम्हें चाहिए हो, अदला बदली हो सकती है, हम कल सुबह संपर्क स्थापित करेंगे, तब तक सोच विचार कर रखना। मैं राजधानी वापस लौटा। संपर्क होने का सुबह तक इंतजार करने का मेरा इरादा नहीं था। अगर सारे फसाद की जड़ रमेश मल्होत्रा था तो मैं उससे अभी बात करना चाहता था। अगर वह रमेश मल्होत्रा की करतूत नहीं थी तो मैं सुबह तक इंतजार कर सकता था। एक बात से मैं हैरान था, किसी को मालूम कैसे हुआ था कि हम सूरजकुंड के एक कॉटेज में थे। मैं बड़ी सावधानी से कार चलाता हुआ आया था। मुझे पूरा विश्वास था कि किसी ने मेरा पीछा नहीं किया था। तो फिर इसका एक ही जवाब था मेरे पास, शायद मेरा पीछा करने वाले बहुत चालाक थे, मेरी उम्मीद से कहीं ज्यादा चालाक। रमेश मल्होत्रा सुंदर नगर की एक बड़ी खूबसूरत कोठी की निचली मंजिल पर रहता था। मैं फाटक ठेल कर भीतर दाखिल हुआ। पोर्टिको में जाकर मैंने कॉल बेल बजाई। दरवाजा खुला। एक लगभग पैंतीस साल की महिला ने दरवाजे से बाहर कदम रखा। वह एक कटे बालों वाली लंबी ऊंची कद्यावर औरत थी और वे सिल्क की एक खूबसूरत साड़ी पहने थी। मैंने उसे फौरन पहचान लिया। वे मार्था जोन्स थी, कॉल गर्ल सप्लाई करने वाली फेमस मैडम। उसने भी मुझे पहचान लिया। हेलो, वे मधुर स्वर में बोली, ये तो सुधीर कोहली आया है, आओ आओ, welcome. वो कहाँ है? कौन? तुम्हारा बाप। कौन सा बाप? तुम्हारे कई बाप हैं। हाँ, रमेश मल्होत्रा। वो तो इस वक्त घर पर नहीं है। और लड़की? लड़की? वह धूर्ततापूर्ण ढंग से मुस्कुराई। लड़की चाहिए तुम्हें? तुम जानती हो मैं किस लड़की की बात कर रहा हूँ? डार्लिंग, क्या मेरे से काम नहीं चलेगा? वे बड़े अश्लील ढंग से हंसी। बकवास मत करो, सोच लो, तुम्हारे लिए मेरा स्पेशल रेट जो तुम अफोर्ड कर सको। अच्छा, मैं व्यंग्यपूर्ण स्वर में बोला। क्या?
उसने एक सरसरी निगाह मेरे नौजवान जिस्म पर डाली और फिर वासना में डूबे स्वर में बोली, सौ रुपए मैं तुम्हें दूंगी। शट अप, सोच लो। I said shut up. अरे गुस्सा मत करो, ब्लड प्रेशर बढ़ जाएगा। आओ भीतर आओ। मैं भीतर दाखिल हुआ। उसके साथ मैं एक खूबसूरत ड्राइंग रूम में पहुंचा। बैठो, वह बोली। बैठने के स्थान पर मैं पिछले दरवाजे की ओर बढ़ा। अरे अरे, कहाँ जा रहे हो? उसने मेरा रास्ता रोकने की कोशिश की, लेकिन मैंने उसे एक और धकेल दिया। मैंने पूरे फ्लोर का चक्कर लगाया, वहां उसके अलावा और कोई नहीं था। मैं वापस ड्राइंग रूम में लौटा। मार्था एक सोफे पर बैठी हुई थी और एक लंबे सिगरेट होल्डर में लगे सिगरेट के कश लगा रही थी। हो गई तसल्ली, वह व्यंग्यपूर्ण स्वर में बोली। अभी नहीं, मैं बोला, लड़की कहाँ है? फिर लड़की, मोनिका कहाँ है? इतना बड़ा जासूस समझते हो अपने आप को? मालूम करो कहाँ है। मैंने एक झन्नाटेदार थप्पड़ उसके चेहरे पर रसीद किया। उसका थप्पड़ खाया गाल अंगारे की तरह दहक उठा। शाबाश, वह जहर भरे स्वर में बोली, असली जवां मर्द हो, औरत पर हाथ उठाने को ही बहादुरी समझते हो। ये तो शुरुआत है, मैं उसके स्वर की परवाह किए बिना बोला। जल्दी बताओ मोनिका कहाँ है, वरना मैं तुम्हारी ऐसी गत बनाऊंगा कि दोबारा जिंदगी भर कभी कोई कोठा नहीं चला सकोगी। मैं तुम्हारे इस खूबसूरत थोबड़े की ऐसी गत बनाऊंगा कि सारी जिंदगी दोबारा कभी शीशा देखने की हिम्मत नहीं होगी तुम्हारी। उसने उत्तर नहीं दिया। वह लड़खड़ाती हुई अपने स्थान से उठी। एक और एक लंबी सी कैबिनेट थी। उसने उसे खोला तो वह बार बन गया। उसने दो गिलास निकाले और जॉनी वॉकर की एक बोतल खोली। उसने दोनों गिलासों में विस्की डाली और साइफिन से सोडा मिलाया। अपना सिगरेट होल्डर उसने वहीं कहीं रख दिया और दोनों हाथों में दो गिलास उठाए वह मेरे पास पहुंची। मैंने तुम्हारे तमाचे का बुरा नहीं माना, वे मादक स्वर में बोली। सख्त मिजाज मर्द मुझे पसंद आते हैं। अब गुस्सा थूक दो और ड्रिंक लो। उसने एक गिलास मेरी ओर बढ़ाया। मैंने उसके हाथ पर हाथ मारा। गिलास उसके हाथ से निकलकर हवा में उछला और हवा में कलाबाजी खाता हुआ फर्श पर बिछे मोटे कालीन पर गिरा। उसमें मौजूद तरल पदार्थ कालीन पर बिखर गया, लेकिन गिलास ना टूटा। मैंने उसके खाली हाथ वाली कलाई थाम ली और उसे जोर से मरोड़कर उसे उसकी पीठ के पीछे लगा दिया। बोलो, मोनिका कहाँ है? मैं क्रूर स्वर में बोला, वरना बांह तोड़कर हाथ में थमा दूंगा।
हाय, मैं मर गई। वह पीड़ा से छटपटाती हुई चिल्लाई। अभी नहीं मरी हो, लेकिन अगर जल्दी जुबान नहीं खोलोगी तो तुम्हारी ये इच्छा भी पूरी हो जाएगी। छोड़ो छोड़ो मुझे। मैंने उसे सामने को धक्का दिया और उसकी बांह छोड़ दी। वह सोफे पर जाकर गिरी। बोलो, मैं फुंकारा। You son of bitch, वे चिल्लाई। You bastard, you. मैंने एक और झापड़ उसके मुंह पर जमाया। बाकी के शब्द उसके मुंह में ही रह गए। वो बोली, जो मैंने सुनना चाहता हूं। मुझे नहीं मालूम कि वह लड़की कहाँ है। झूठ, मैंने फिर हाथ हवा में ताना। बाय जीसस, वे अपने गले में लटके क्रॉस को छूती हुई बोली, रमेश मल्होत्रा कहाँ है? वो कहीं गया है। कहाँ? ये मुझे नहीं मालूम, लेकिन गया वह मोनिका की तलाश में ही है। वह क्यों तलाश कर रहा है मोनिका को? क्योंकि मोनिका ने उसे धोखा दिया है, उस हरामजादी ने। मैंने फिर उसके मुंह पर एक झापड़ रसीद किया। वे खामोश रही। एक बात पक्की थी, मोनिका थी रमेश मल्होत्रा के ही कब्जे में, लेकिन वह उसे सूरज कुंड से वहां लाने के स्थान पर कहीं और ले गया मालूम होता था, क्योंकि वहां तो वह कब का पहुंच चुका होना चाहिए था। कहीं उसने मोनिका का कत्ल तो नहीं कर दिया था? नहीं, पैकेट हाथ में आए बिना वह मोनिका का कत्ल नहीं कर सकता था, और मोनिका तो खुद नहीं पता था कि पैकेट कहाँ है। उससे तो केवल इतना जाना जा सकता था कि पैकेट मेरे पास था। रमेश मल्होत्रा मुझ पर हाथ डालने तक उसे कत्ल नहीं कर सकता था। मैंने मन ही मन एक फैसला किया। उठकर मेरे साथ चलो, मैं बोला। कहाँ? उसने पूछा। अभी मालूम हो जाएगा। मैं समझी नहीं। मार्था, तुम मेरी तुरप चाल हो। तुम्हारी मदद से मैंने तुम्हारे रमेश मल्होत्रा का पत्ता पीटना है। अब उठकर खड़ी हो जाओ। वे झिझकती हुई उठ खड़ी हुई। मैं ग्रेटर कैलाश पहुंचा। मार्था को ले जाने लायक बेहतरीन जगह मुझे अपना फ्लैट लगी थी। अगर किसी ने मोनिका के बारे में मुझसे संपर्क स्थापित करना था तो उसकी संभावना मेरे फ्लैट पर ही हो सकती थी। मैं अपने फ्लैट के दरवाजे पर पहुंचा। दरवाजा मुझे चाबी लगाकर नहीं खोलना पड़ा, वह पहले ही खुला पड़ा था। मैंने झिझकते हुए भीतर कदम रखा। भीतर तमाम बत्तियां जल रही थी और कमरे की हर चीज हर जगह ऐसी अस्त व्यस्त स्थिति में थी जैसे वहां घुड़ दौड़ होकर हटी हो। वहां की बड़ी बारीकी से, बड़ी रहमी बेरहमी से तलाशी ली गई थी। तभी मेरे कानों में एक हल्की सी कराह की आवाज पड़ी। आवाज बाथरूम से आई थी। मैं झपट कर बाथरूम के पास पहुंचा।
तभी मार्था बाहर खिसकने की कोशिश करने लगी। मैं उस पर झपटा। मैंने उसकी बांह पकड़कर उसे वापस घसीटा और दरवाजे को भीतर से बंद करके उसको अपनी चाबी से ताला लगा दिया। मैं फिर बाथरूम के पास पहुंचा। दरवाजा खोलकर मैं भीतर दाखिल हुआ। बाथरूम के फर्श पर मदन लाल पड़ा था। उसकी खोपड़ी तरबूज की तरह खुली हुई थी और उसका चेहरा खून में रंगा हुआ था। साफ लग रहा था कि उसकी जिंदगी की कुछ ही सांसें बाकी थी। यही हैरानी की बात थी कि उस नाजुक हालत में वह अभी तक जिंदा था। मदन लाल, मैंने आतंकित भाव से उसे पुकारा। उसके शरीर में हरकत ना हुई, केवल उसके होंठ हिले। प्रत्यक्षतः वे कुछ कहने की कोशिश कर रहा था। मैं जल्दी से उंकड़ू होकर उसके समीप बैठ गया और मैंने अपने कान लगभग उसके होंठों के साथ लगा दिए। मुझे सुनाई दिया, सबरवाल, ये धोखा। उसके बाद उसके प्राण निकल गए। मैं उठ खड़ा हुआ। मैंने घूमकर देखा मार्था बाथरूम की चौखट के साथ लगी खड़ी थी और नेत्र फैलाए, मुंह बाए मदन लाल की लाश को देख रही थी। तुम इसे जानती हो? मैंने पूछा। उसने सहमति से सिर हिला दिया। ये तस्वीर में कहाँ फिट होता है? उसने जवाब नहीं दिया। पता नहीं वह कुछ जानती नहीं थी या भय के अतिरेक से उसका मुंह नहीं खुल रहा था। मैंने मदन लाल की जेबों की तलाशी ली। जेब पत्तों की एक छोटी सी डायरी और एक पर्स के अलावा दिलचस्पी के काबिल और कोई चीज नहीं थी। मैंने पत्तों की डायरी बिना पढ़े अपनी जेब में डाल ली और पर्स खोला। उसमें दो चीजें दिलचस्पी के काबिल थी। उसमें एक तो स्टेट बैंक का पार्लियामेंट स्ट्रीट ब्रांच का ब्लैंक चेक था, जिस पर किसी कैलाश सबरवाल के हस्ताक्षर थे। दूसरी चीज एक छोटा सा कागज था, जिस पर टाइप द्वारा लिखा हुआ था, सही कीमत पर माल मिल सकता है, आज रात साढ़े ग्यारह बजे, N one twenty eight Greater Kailash part two, पहली मंजिल, सामने का फ्लैट, कोई शरारत ना हो। नीचे किसी के हस्ताक्षर नहीं थे, लेकिन पता वह मेरे फ्लैट का था। मदन लाल को वहां बुलाकर कत्ल करने के लिए किसी ने बड़ी अच्छी जगह चुनी थी। प्रत्यक्षतः कोई मुझे फंसाना चाहता था। मुकम्मल नहीं तो इतना जरूर फंसाना चाहता था कि मैं थोड़े अरसे के लिए पुलिस की गिरफ्त में आ जाऊं और कुछ करने धरने के काबिल ना रहूं। मैंने इस लाश को यहाँ से बाहर निकालना है, मैं मार्था से बोला, और तुम्हें इस काम में मेरी मदद करनी है। नहीं, वह भयभीत स्वर में बोली। बकवास मत करो, मैं कठोर स्वर में बोला। मैं इसे संभाल कर बाहर निकालता हूँ, तुम्हें मेरे आगे आगे चलना है। अगर रास्ते में कोई मिल जाए तो कह देना कि ये नशे में है और हम इसे इसके घर छोड़ने जा रहे हैं।
उसने बड़े अनिच्छापूर्ण ढंग से सहमति में सिर हिलाया। मैंने फ्लैट के दरवाजे की चाबी और कार की चाबियां उसे थमा दी। फिर मैंने लाश को संभाला और उसे सहारा देकर एक तरह से चलता हुआ आगे बढ़ा। मार्था ने दरवाजा खोला। मैंने लाश को पिछली सीट पर डाला और स्वयं मार्था के साथ अगली सीट पर सवार हो गया। मैंने कार खाली सड़कों पर दौड़ा दी। कालकाजी के चौक से चिराग रोड पर घूमा। आगे वायरलेस स्टेशन के पास एक विशाल चटियल मैदान था, जो उस वक्त उजाड़ और अंधेरा दिखाई दे रहा था। मैंने लाश वहां फेंक दी और वापस लौटा। अभी मैंने बाथरूम से खून साफ करना था और फ्लैट को व्यवस्थित करना था। फ्लैट पर वापस आकर मैंने मार्था को फ्लैट को व्यवस्थित करने पर लगाया और स्वयं बाथरूम में जाकर फर्श पर फैला खून साफ करने लगा। तभी फ्लैट की कॉल बेल बजी और साथ ही दरवाजे पर दस्तक पड़ी। मैं सन्नाटे में आ गया। कौन है? मैंने हिम्मत करके पूछा। यादव। उत्तर में सब इंस्पेक्टर यादव की आवाज सुनाई दी। क्या है? दरवाजा खोलो। इस वक्त दरवाजा नहीं खुल सकता, दिन में आना। दरवाजा खोलते हो या मैं इसे तोड़कर अंदर घुसूं? मैं बाथरूम से बाहर निकला। मैंने बाथरूम का दरवाजा बंद किया और मार्था के पास पहुंचा। मैंने उसके बाल बिखेर दिए और उसकी साड़ी को अस्त व्यस्त कर दिया। ये क्या कर रहे हो? वे तीव्र विरोधपूर्ण स्वर में बोली। शट अप, मैं फुंकारा। मैंने उसका मेकअप भी बिगाड़ दिया और उसे सोफे पर धकेल दिया। फिर मैंने आगे बढ़कर दरवाजा खोला। सब इंस्पेक्टर यादव भीतर दाखिल हुआ। उसकी पैनी निगाह फ्लैट में फिर गई। अंत में वह मार्था पर आ ठिठकी। मैं बड़े खिसियाए ढंग से यूं मुस्कुराया जैसे चोरी करता पकड़ा गया था। इस वक्त यहाँ कैसे टपक पड़े यादव साहब? मैं शिकायत भरे स्वर में बोला। उसने घूर कर मुझे देखा और फिर कठोर स्वर में बोला, लाश कहाँ है? लाश? मैंने हैरानी जाहिर की। कैसी लाश? पुलिस कंट्रोल रूम में फोन करके किसी ने बताया है कि तुम्हारे फ्लैट पर मार कुटाई हो रही थी और वहां किसी का कत्ल हो गया था। मार कुटाई तो हो रही थी, मैं बड़े अश्लील भाव से मार्था की तरफ देखता हुआ बोला, लेकिन वैसी नहीं जैसी तुम सोच रहे हो। बको मत, साफ बताओ, यहाँ कोई कत्ल हुआ है क्या? नहीं। वे सामने दरवाजा कैसा है? वे बाथरूम का दरवाजा है। वे उसकी तरफ बढ़ा। मैं उसका रास्ता रोककर खड़ा हो गया। रास्ते से हटो, वे कठोर स्वर में बोला। वहां कुछ नहीं है।
मैंने कब कहा वहां कुछ है? मैं अनिच्छापूर्ण ढंग से एक और हट गया। वह दरवाजा खोलकर बाथरूम में पहुंचा। फर्श पर से मैं काफी खून साफ कर चुका था, लेकिन अभी भी खून के कुछ धब्बे चमक रहे थे। ये खून कैसा है? उसने पूछा। मुर्गी का, मैं बोला। क्या ये मुर्गी का खून है? पिछली रात मैंने यहाँ एक मुर्गी मारी थी। हम्म, वह बोला। उसने झुककर जमीन पर से एक चीज उठाई। और ये क्या है? मैंने देखा उसके हाथ में मदन लाल का पर्स था। वह पर्स मैंने वापस मदन लाल की जेब में डाला था, लेकिन लाश उठाते समय शायद वह जेब से निकलकर बाहर गिर गया था। ये मेरा पर्स है, मैं बोला। मैंने पर्स की तरफ हाथ बढ़ाया, लेकिन उसने अपना पर्स वाला हाथ परे कर लिया। उसने पर्स को खोला और भीतर से एक ड्राइविंग लाइसेंस निकला। वह कुछ क्षण उसे देखता रहा और बोला, इस पर किसी मदन लाल का नाम लिखा है। वह भी मेरा ही नाम है, मैं जल्दी से बोला, सुधीर कोहली उर्फ मदन लाल। मुझे घिसने की कोशिश कर रहे हो? नहीं। चलो। कहाँ? मेरे साथ। तुम्हारे साथ कहाँ? Police station. तुम मुझे गिरफ्तार कर रहे हो? हाँ। किस अपराध में? फिलहाल मैं तुम्हें संदेह के आधार पर गिरफ्तार कर रहा हूँ। मुनासिब चार्ज तुम पर बाद में लगाया जाएगा। उसने आगे बढ़कर मेरी बाह थामी। मैंने दाएं हाथ का एक प्रचंड घूंसा उसकी कनपटी पर जमा दिया। एक ही घूंसे में वह धराशायी हो गया और उसकी आंखें उलट गई। नीचे गिरते समय उसकी खोपड़ी भड़ाक से पक्के फर्श के साथ टकराई और खोपड़ी से खून बहने लगा। मैं मार्था का नाम लेकर पुकारता हुआ बाथरूम से बाहर निकला। मार्था गायब थी। मुझे यादव के वहां आगमन पर बड़ी हैरानी थी। मारपीट की रिपोर्ट की जो कहानी वो कह रहा था वह सच नहीं हो सकती थी। वह बात सच होती तो यादव यहाँ अकेला हरगिज ना आता। उसका वहां अकेला आना मुझे बहुत शक में डाल रहा था। किस फिराक में था वो? मैंने एक छोटे अटैची केस में अपने कुछ कपड़े और रोजमर्रा की जरूरत का सामान भरा और फ्लैट से बाहर निकला। मैं अपनी कार में सवार ही वहां से रवाना हुआ ही था कि विपरीत दिशा से वहां एक पुलिस जीप पहुंची। मैंने फौरन कार की रफ्तार बढ़ा दी। पहाड़गंज के इलाके में एक साधारण सा होटल था जिसका मालिक मेरा दोस्त था। मैं उसके होटल में पहुंचा। मैंने उसे समझाया कि मुझे एक कमरे की जरूरत थी, लेकिन मैं नहीं चाहता था कि वह रजिस्टर में मेरा नाम लिखे। बड़ी ही हुज्जत के बाद वे मान गया। वे मुझे होटल की पहली मंजिल पर स्थित एक कमरे में पहुंचा गया। उसके वहां से विदा होते ही सबसे पहले मैंने उषा के घर फोन किया। तुरंत उत्तर मिला। प्रत्यक्षतः वे जाग चुकी थी।
सुधीर बोल रहा हूँ, मैंने बताया। सुधीर, वे व्यग्र भाव से बोली, कहाँ हो तुम? मैं तो सारी रात तुम्हारे फ्लैट पर फोन कर रही थी, लेकिन कोई जवाब ही नहीं मिला। मैं फ्लैट पर नहीं था, मैंने तुम्हें बताया तो था कि एक दो दिन के लिए मैं कहीं जा रहा था। इस वक्त कहाँ से बोल रहे हो? इस वक्त तो अभी दिल्ली में ही हूं मैं। कहाँ? मैंने उसे होटल का नाम पता और अपना कमर नम, कमरा नंबर बता दिया। फोन कैसे किया? वह बोली, सॉरी बोलने के लिए, आज रात हम दोनों के बीच जो कुछ हुआ उसके लिए मैं शर्मिंदा हूँ। मैं खुद शर्मिंदा हूँ, इसलिए मैं तुम्हें बार बार फोन कर रही थी। सुधीर, हमें यूं हर वक्त बच्चों की तरह लड़ते रहना शोभा नहीं देता। यही तो मैं कहना चाहता हूँ। गुड, तुम यहाँ आ जाओ ताकि हम अपने हमेशा वाले तरीके से, उसकी आवाज एकाएक बड़ी मादक हो उठी, सुलह कर लें। इस वक्त तो आना मुमकिन नहीं उषा। सोच लो, बाद में मैं तुम्हें बहुत उम्दा ब्रेकफास्ट बनाकर खिलाऊंगी। सॉरी उषा, अभी मुझे काम है। सोच लो, बाद में ऑफर कैंसिल हो जाएगी। ब्रेकफास्ट की या फिर बाद में हर ऑफर कैंसिल हो जाएगी। सॉरी ऑल द सेम, लेकिन इस वक्त आना मुमकिन नहीं। मर्जी तुम्हारी, वह मायूस स्वर में बोली। सो लॉन्ग, मैं बोला और मैंने रिसीवर रख दिया। फिर मैं बिस्तर के हवाले हो गया। सूरज की तीखी धूप खिड़की के रास्ते आकर मेरे ऊपर पड़ने लगी तो मेरी नींद खुली। मैं उठा, मैंने शेव की, नित्य क्रम से निर्वित हुआ, स्नान किया और नया सूट पहन लिया। मैं सीढ़ियां उतरकर होटल के कंपाउंड में पहुंचा। कंपाउंड में से मेरी कार गायब थी। मैं मलकानी के पास पहुंचा, जो कि होटल का मालिक मेरा दोस्त था। मेरी कार कहाँ गई? मैंने पूछा। उसे मैं नई दिल्ली स्टेशन की पार्किंग में खड़ी कर आया हूँ। क्यों? मैं हैरानी से बोला। क्योंकि पुलिस तुम्हारी तलाश में है। आज सुबह की खबरों में तुम्हारा खूब जिक्र था। सुधीर, वे शिकायत भरे स्वर में बोला, तुम्हें कम से कम सच तो बोलना चाहिए था मुझसे। कौन सा सच? कि पुलिस तुम्हारी तलाश में है? लेकिन ये बात तो मुझे अभी तुम्ही से मालूम हो रही है। उसके चेहरे पर विश्वास के भाव प्रकट ना हुए। मैं सच कह रहा हूँ, मैं बड़ी संजीदगी से बोला। वह अनिश्चित था, मुझसे परे देखता रहा। पुलिस को क्यों तलाश है मेरी? मैंने पूछा। वे तुम कई चार्ज लगा रहे हैं। मसलन मसलन तुमने एक पुलिस अधिकारी पर आक्रमण किया, तुमने मदनलाल नाम के एक आदमी का अगवा किया और तुमने जूली नाम की एक कॉल गर्ल की हत्या की है। मलकानी, तुम्हें विश्वास है कि वह सब कुछ मैंने किया है? मुझे नहीं मालूम, लेकिन अब मुझ पर इतनी मेहरबानी करो कि यहाँ से बोरिया बिस्तर लपेट लो। मैं पुलिस के किसी झमेले में नहीं फंसना चाहता।
मैं कहाँ जाऊं? कहीं भी जाओ, यहां से फूटो। मलकानी, तुम मेरे यार हो, कम से कम तुम्हें तो मुझ पर विश्वास होना चाहिए। मुझे तुम पर विश्वास है, लेकिन फूटो तो तुम फिर यहां से। अच्छा मेरे बाप, मैं अपने कमरे में पहुंचा। तभी फोन की घंटी बजी। ऑपरेटर ने मुझे बताया कि मेरे लिए कॉल थी। फिर मेरे कान में उषा की आवाज पड़ी। सुधीर, वे व्यग्र भाव से बोली, तुम खैरियत से तो हो? हाँ, क्यों? मैंने अब खबरों में तुम्हारे बारे में सुना है, पुलिस बड़ी सरगर्मी से तुम्हारी तलाश कर रही है। अच्छा, हाँ, और तुम्हारी जानकारी के लिए उन्होंने तुम्हारे दफ्तर से एक शॉर्ट गन बरामद की है। वे दावा कर रहे हैं कि उसी से जूली का कत्ल हुआ है। वे ये भी कह रहे हैं कि तुमने किसी मदन लाल का अगवा किया है। ये किस आधार पर कह रहे हैं वे? मदन लाल कल रात घर नहीं पहुंचा। पुलिस का कहना है कि कल घर से रवाना होने से पहले उसने अपनी बीवी को कहा था कि अगर वह रात को घर वापस ना लौटे तो समझ लेना कि उसे कुछ हो गया था और इसके लिए तुम्हें जिम्मेदार समझा जाए। ओह, और आज सुबह तुम्हारा ऑफिस खोलने के लिए जब मैं वहां गई थी तो वहां एक टेलीफोन आया था जो मैंने सुना था। फोन पर कोई कह रहा था कि तुम्हें कह दूं, अगर तुम अपनी मौजूदा मुश्किलों से बचना चाहते थे तो सौदा कबूल कर लो। कैसा सौदा? मैंने पूछा था, लेकिन फोन करने वाले ने कहा था कि तुम्हें मालूम था कि किस सौदे की बात हो रही थी। और क्या कहा उसने? उसने तुम्हें ठीक डेढ़ बजे टेलीफोन नंबर छह दो आठ तीन एक सात पर घंटी करने को कहा है। उसने कहा है कि उसने संपर्क स्थापित करने का ये तुम्हारे लिए आखिरी मौका है, उसके बाद कोई बात नहीं होगी। ठीक है, मेरे लायक कोई सेवा हो तो बताओ। सेवा तो है, तो न निसंकोच बोलो। मुझे कुछ रुपए चाहिए। कितने? पांच सौ से काम चल जाएगा। और और एक आध दिन के लिए एक कार चाहिए। तुम्हारी कार को क्या हुआ? उसे हुआ कुछ नहीं है, लेकिन उसकी वजह से मैं पुलिस की पकड़ में आ सकता हूँ, इसलिए मैं उसे इस्तेमाल नहीं करना चाहता। लेकिन तुम्हारी मर्जी क्या है, तुम करना क्या चाहते हो? तुम कार और पैसे लेकर आ रही हो ना? हाँ, फौरन। तो फिर मैं अपनी मर्जी तुम्हें तुम्हारे यहाँ आने पर बताऊंगा। ओके, और इस बात का ध्यान रखना कि कोई तुम्हारा पीछा ना कर रहा हो। इतनी समझ मुझे है।
फिर ठीक है, मैंने रिसीवर रख दिया। मैं एक कुर्सी पर ढेर हो गया। मैंने डन हिल का एक सिगरेट सुलगा लिया। मैं सोचने लगा, मोनिका जिस शख्स के भी अधिकार में थी, वह निश्चय ही पैकेट वापस हासिल करने के लिए मरा जा रहा था। उसके चक्कर में दो कत्ल हो चुके थे, इसलिए मेरा कत्ल करने से भी हिचकने वाला नहीं था। जब राकेश मेरी कार चला रहा था, उस वक्त कार पर गोली चलाई जाना भी इस बात का सबूत था। जिस किसी के भी अधिकार में मोनिका थी, वे मोनिका के बदले में पैकेट हासिल होने की पूरी उम्मीद कर रहा था, लेकिन इस मामले में दगाबाजी भी हो सकती थी। मुमकिन था कि मोनिका का कत्ल पहले किया जा चुका हो, या शायद वे लोग पैकेट हाथ में आते ही उसका कत्ल कर देने का इरादा रखते हो। उस सारे झमेले से मोनिका को ज़िंदा निकालना विकट समस्या थी। फिर मुझे जूली का ख्याल आया। अगर मोनिका सच बोल रही थी तो जूली के कत्ल के पीछे तीन वजह हो सकती थी। किसी ने उसे मोनिका समझकर उसका खून कर दिया था। मोनिका को उसके अपने अंजाम से डराने के लिए वार्निंग के तौर पर जूली का खून किया गया था, और या फिर जूली भी पैकेट के बारे में कुछ जानती थी। मैंने सिगरेट का एक लंबा कश लगाया और मदन लाल इस तस्वीर में कहाँ फिट होता था? क्या वह भी उस पैकेट की फिराक में लगे किसी और आदमी का प्रतिनिधि था? जवाहर सिंह की तरह रमेश मल्होत्रा का आदमी तो वह हो नहीं सकता था, क्योंकि अगर ऐसा होता तो फिर उसका कत्ल ना होता, खास तौर से जबकि अभी पैकेट भी उसके हाथ में नहीं आया था। फिर मुझे उसकी जेब से मिले चेक की याद आई। ये कैलाश सबरवाल कौन था? क्या मदन लाल इस कैलाश सबरवाल के लिए काम कर रहा था? क्या पैकेट की फिराक में दो पार्टियाँ थी जो आपस में खून खराबे पर उतर आई थी? क्या मदन लाल का कत्ल उन लोगों ने किया था जिसके अधिकार में मोनिका थी? ऐसा उन्होंने मदन लाल के बॉस को हतोत्साहित करने के लिए किया हो सकता था। आधी दर्जन सिगरेट फूंक चुकने के बाद भी उस केस की कोई स्पष्ट तस्वीर मेरे मानस पटल पर ना उभरी। मैंने अपनी कलाई घड़ी पर निगाह डाली, एक बज चुका था। डेढ़ बजे मैंने 628 317 पर फोन करना था। तभी मुझे ख्याल आया, पहले कम से कम मैं ये तो पता करूँ कि वह टेलीफोन कहाँ का था, क्योंकि मुझे ठीक डेढ़ बजे फोन करने के लिए कहा गया था, इसलिए वह नंबर किसी पब्लिक टेलीफोन का भी हो सकता था। उस सूरत में मैं डेढ़ बजे तक उस टेलीफोन पर पहुंचकर देख सकता था कि वह घंटी बजने पर जवाब देने को तत्पर कौन मौजूद था। लेकिन इस कोशिश में मैं पुलिस द्वारा पकड़ा भी जा सकता था और वह नंबर इतनी दूर का भी हो सकता था जहाँ की आधे घंटे में पहुँचना संभव ना हो। मेरे पास कार भी तो नहीं थी।
फिर पहले मैंने यही जानने का फैसला किया कि वह नंबर लगा कहाँ हुआ था। मैंने फोन का रिसीवर उठाया। ऑपरेटर के लाइन पर आते ही मैंने उससे डायरेक्ट लाइन मांगी, जो कि उसने फौरन दे दी। मैंने वह नंबर डायल किया। आठ दस बार घंटी बज चुकने के बाद किसी ने फोन उठाया। हेलो, ज्योति रेस्टोरेंट। मैंने फोन बंद कर दिया। फिर मैंने डायरेक्टरी खोलकर उसमें ज्योति रेस्टोरेंट तलाश किया। ज्योति रेस्टोरेंट के नाम के आगे साउथ एक्सटेंशन का एक पता लिखा हुआ था। उसके आगे जो टेलीफोन नंबर लिखा था वो कोई और था। मैंने इंक्वायरी का नंबर डायल किया। उत्तर मिलने पर मैंने पूछा, साउथ एक्सटेंशन में स्थित ज्योति रेस्टोरेंट में एक पीसीओ लगा हुआ है, क्या आप मुझे उसका नंबर बता सकती हैं? होल्ड कीजिए, उत्तर मिला। एक मिनट बाद उसने मुझे वही नंबर बता दिया जो मुझे उषा से मालूम हुआ था, यानी कि वह पब्लिक टेलीफोन ही था। अब मैं सोचने लगा कि कौन मेरी जगह ज्योति रेस्टोरेंट में जा सकता था। मुझे उषा का ही ख्याल आया। मैंने उसके ऑफिस में फोन किया। मालूम हुआ वो वहां नहीं थी। शायद वो मेरे ही पास आने के लिए वहां से जा चुकी थी। फिर मुझे राकेश का ख्याल आया। मैंने उसके ऑफिस में फोन किया। मैंने उसकी बुक शॉप पर किया। तब तक सवा एक हो चुका था। दूसरी ओर से फोन उठाया गया। मेरे कानों में राकेश की आवाज पड़ी। राकेश? मैंने सावधानी से पूछा। हाँ, तुम जानते हो ना मैं कौन बोल रहा हूँ? हाँ, मेरा एक काम कर सकते हो? बोलिए। साउथ एक्सटेंशन तक जाना पड़ेगा। ठीक है, चला जाऊंगा। साउथ एक्सटेंशन के ज्योति रेस्टोरेंट में एक पब्लिक टेलीफोन लगा हुआ है जिसका नंबर six two eight three one seven है। ठीक डेढ़ बजे इस टेलीफोन की घंटी बजेगी। वहां रेस्टोरेंट में कोई आदमी घंटी बजने का इंतजार में बैठा होगा। डेढ़ बजे जो भी आदमी उठकर टेलीफोन सुने, तुमने उसको अच्छी तरह पहचान लेना है और उसके पीछे लग जाना है। उसके घर का पता मालूम करने के लिए, वह उत्तेजित स्वर में बोला। ऐसी बातों में उसकी दिलचस्पी थी। वह उसके लिए बड़ी रोमांचक खुशी की बात थी कि उसे जासूसी का कोई ऐसा काम करने का मौका मिल रहा था। घर का या ऑफिस का या कहीं का भी पता मालूम करने के लिए कर सकोगे ये काम? क्यों नहीं कर सकूंगा, मैं अभी जाता हूँ। Thank you. लेकिन अगर मैं डेढ़ बजे तक वहां पहुंच ना पाया तो ज्योति रेस्टोरेंट मेरा देखा हुआ नहीं है। अभी मुझे वहां जाकर उसे तलाश भी करना होगा। तुम पहुंच जाओगे। एक आध मिनट की देर तुम्हें हो भी गई तो उसका इंतजाम मेरे पास है। आपके पास है? हाँ, वे कॉल असल में मैंने ही करनी है। मैं जानबूझकर वार्तालाप को ज्यादा से ज्यादा लंबा खींचने की कोशिश करूंगा। ठीक है, मैं अभी पहुंचता हूँ। मैंने संबंध विच्छेद कर दिया। ठीक डेढ़ बजे मैंने नंबर डायल किया।
घंटी अभी एक बार ही बजी थी कि किसी ने दूसरी ओर से रिसीवर उठा लिया। मुझे एक स्त्री स्वर सुनाई दिया। इतनी जल्दी टेलीफोन उठाए जाने का यही एक मतलब हो सकता था कि वह टेलीफोन के सिरहाने ही खड़ी थी। उसकी आवाज़ साफ़ नहीं आ रही थी। ज़रूर उसने माउथ पीस पर रुमाल रखा हुआ था ताकि आवाज़ में थोड़ी विकृति पैदा हो जाए। किसकी आवाज़ थी वो? आवाज़ मुझे कुछ कुछ मार्था जोन्स लगी, लेकिन गारंटी के साथ कुछ कहना संभव नहीं था। सौदे के लिए तैयार हो? मुझसे पूछा गया। सौदा हो सकता है, मैं सावधानी से बोला। तुम टाल मटोल की स्थिति में नहीं हो, तुम्हें वही करना होगा जो हम तुम्हें करने के लिए कहेंगे। वहम है वहम है तुम्हारा, मेरे पत्ते भारी हैं। कौन कहता है? वो कहता है जिसके पास पैकेट है। हमारे पास लड़की है। लड़की मेरी क्या लगती है? मेरी तरफ़ से तुम उसकी चटनी बना दो। हम तो समझते थे कि लड़की की जान की सलामती में तुम्हारी बड़ी दिलचस्पी होगी। मेरी कोई दिलचस्पी नहीं। इसका मतलब तो ये हुआ कि तुम किसी सौदेबाजी की स्थिति में हो ही नहीं। करेक्ट। फिर मैं फ़ोन बंद करती हूँ। रुको रुको, मैं हड़बड़ाकर बोला। बोलो, लड़की के साथ पचास हज़ार रुपए भी तो दो तो पैकेट तुम्हें मिल सकता है। नहीं, तुम्हारी कोई शर्त हमें मंजूर नहीं। जल्दी फैसला करो, लड़की के बदले में पैकेट देते हो? लड़की और पचास हज़ार रुपयों के बदले में। नहीं, मुझे ये कैसे मालूम हो कि लड़की सुरक्षित है? लड़की एकदम सुरक्षित है, लेकिन मैं कैसे विश्वास कर लूँ? हमारी बात पर विश्वास करने के अलावा तुम्हारे पास और कोई चारा नहीं है। मैं सौदे से पहले उसे अपनी आँखों से सही सलामत देख लेना चाहता हूँ। तुम खामखा वक्त बर्बाद कर रहे हो, सौदा करने की नीयत नहीं मालूम होती। अगर बाद में मेरी नीयत बन जाए तो दोबारा मैं तुमसे कहाँ संपर्क स्थापित कर सकता हूँ? क्या इसी टेलीफोन पर? हमसे संपर्क स्थापित करने का ये तुम्हारे लिए आखिरी मौका है। मैंने एक बार टेलीफोन रख दिया तो समझ लेना कि किस्सा खत्म हो गया। मैं खामोश रखा और मैं ज़्यादा देर इंतज़ार नहीं करूँगी। मैं तीन तक गिनूँगी और टेलीफोन रख दूँगी। मुझे वह सच बोलती लगी। अब उसे और लटकाना संभव नहीं था। आखिरी बात मैं बोला, लड़की और बीस हज़ार रुपए, ये भी मंजूर ना हो तो बेशक टेलीफोन रख दो। ठीक है, अब गौर से सुनो मेरी बात। मुझे कोई बात दोहरानी ना पड़े। तुमने तुगल का बात देखा है?
मैंने तुगलकाबाद देखा हुआ है, फिर भी उसे और ज्यादा लटकाने की खातिर मैं तनिक संदिग्ध स्वर में बोला, ये उस सड़क पर है ना जो मेहरोली से बदरपुर जाती है? हाँ, देखा है। आज रात ठीक बारह बजे तुम तुबल तुगलकाबाद के खंडरों के सामने पहुंचकर सड़क पर अपनी कार खड़ी कर देना और जब तक हम तुमसे संपर्क स्थापित ना करें वहीं ठहरे रहना। लेकिन इतनी रात गए उस उजाड़ सड़क पर अगर मुझे किसी ने लूट लिया तो? उत्तर में मुझे केवल करंट की साई साई सुनाई दी। संबंध विच्छेद हो चुका था। मैंने रिसीवर रख दिया। फिर थोड़ी देर बाद मैंने उषा को फोन किया। मालूम हुआ कि उषा दफ्तर में नहीं थी। मैं हर पंद्रह मिनट पर उसे फोन करता रहा। अंत में ढाई बजे मेरी उससे बात हुई। तुम कहाँ चली गई थी? मैंने तनिक गुस्से से पूछा। तुम्हारे ही काम करने गई थी, वह बोली। बैंक से रुपए निकलवाने गई थी और तुम्हारे लिए कार का इंतजाम करने गई थी। ओह, मेरा गुस्सा ठंडा पड़ गया। बोलो, क्या बात थी? एक आध काम और था, मैं संकोचपूर्ण स्वर में बोला। बताओ। कैलाश सबरवाल नाम के आदमी के बारे में कुछ मालूम करने की कोशिश करो। मैं उसके बारे में कुछ मालूम करने करो। मैं उसके बारे में केवल इतना जानता हूँ कि स्टेट बैंक की पार्लियामेंट ब्रांच में उसका अकाउंट है और वे किसी न किसी रूप में मदन लाल से संबंधित था। हो सकता है मदन लाल ने कभी अपनी बीवी से कैलाश सबरवाल का जिक्र किया हो। मदन लाल के घर का पता मालूम है क्या? मैंने उसे पंडारा रोड का पता बता दिया। और कल तीन बजे के करीब मोनिका अपने गेस्ट हाउस में आती देखी गई थी। मालूम करो कि उसे किसने देखा था और उसने और क्या देखा था। तुम अपने आप को प्रेस रिपोर्टर बताकर गेस्ट हाउस से पूछताछ कर सकती हो। मेरे ख्याल से पुलिस को वहां से काफी कुछ मालूम हुआ है, लेकिन वे इस बारे में खामोश हैं। ठीक है, मैं मालूम करने की कोशिश करूंगी कि पुलिस को क्या मालूम हुआ है। Thank you. और कुछ? बस, लेकिन मेरी समझ में नहीं आ रहा कि तुम्हारे इतने एहसानों का बदला मैं कैसे चुकाऊंगा। वह कथा छोड़ो, ये बताओ मुलाकात कब होगी? जब तुम कार और पैसे लेकर मेरे पास आओगी। पहले कौन सा काम करूं? पहले तुम वही करो जो मैंने अब बताया है। कार और पैसे मुझे अंधेरा होने से पहले नहीं चाहिए। ओके, संबंध विच्छेद हो गया। मैंने रिसीवर रख दिया और वेटर को बुलाकर खाना मंगाया। खाने के स्थान पर मलकानी पहुंचा। तुम तो जाने वाले थे, वे शिकायत भरे स्वर में बोला। चला जाऊंगा मेरे बाप, मैं बोला, जरा अंधेरा तो होने दो। नहीं, अभी जाओ। मलकानी, मैं चेतावनी भरे स्वर में बोला, अगर मैं तुम्हारे होटल से निकलता देख लिया गया और मैं गिरफ्तार हो गया तो तुम्हारी ऐसी तैसी फिर जाएगी।
अगर तुम ना गए तो ऐसी तैसी तो मेरी फिर भी फिरेगी। तब संभावना कम है। तुम्हारे रजिस्टर में मेरा नाम नहीं है। कोई यहाँ पूछने आ भी गया तो क्या वे तुम्हारे होटल का एक एक कमरा झांकने आएगा? तुमने तो मुझे बखेड़े में डाल दिया। ये मामूली बखेड़ा है, मैं लापरवाही से बोला, और इससे कहीं ज़्यादा बड़े बखेड़ों की तुम्हें आदत है। क्या मतलब? वह नेत्र सिकोड़ कर बोला, तुम यहाँ चरस और अफीम की स्मगलिंग करने वाले हिप्पियों को ठहरा सकते हो, गोरी चमड़ी वाली लड़कियों को पनाह दे सकते हो, तो मुझे अपने एक अजीज दो, अजीज दोस्त को थोड़ी देर के लिए यहाँ नहीं रख सकते? सुधीर, वे आहत भाव से बोला, तुम गलत समझ रहे हो, ये एक इज्जतदार होटल है। मुझे मालूम है ये कितना इज्जतदार होटल है। पहाड़गंज का कौन सा होटल है जो इज्जतदार नहीं है? शाम तक तो चले जाओगे ना? वे बदले स्वर में बोला। चला जाऊँगा, और ये भूलो कि तुम्हारे ही भले के लिए मैं अंधेरा होने तक यहाँ ठहरना चाहता हूँ। शुक्रिया, अब जल्दी से खाना भिजवाओ। वे सहमति में सिर हिलाता हुआ वहाँ से चला गया। थोड़ी देर में खाना पहुँच गया। मैंने पेट भरकर खाना खाया। फिर मैंने एक नया सिगरेट सुलगाया और उसके लंबे लंबे कश लगाता हुआ सोचने लगा, मोनिका के पैकेट में आखिर था क्या? नई दिल्ली रेलवे स्टेशन वहाँ से दो कदम पर था। मेरा जी चाहा कि मैं अपनी ब्रीफ केस वहाँ से ले आऊँ और पैकेट खोलकर देखूँ कि उसमें क्या था, लेकिन अभी दिन दिहाड़े होटल से बाहर निकलना मेरे लिए वाकई खतरनाक साबित हो सकता था, इसलिए मैंने वह ख्याल छोड़ दिया। फिर मुझे अपनी जेब में पड़ी मदन लाल की पत्तों वाली डायरी का ख्याल आया। मैंने जेब से वह छोटी सी डायरी निकाली। मैं बड़ी गौर से उसे पढ़ने लगा। डायरी में कई स्त्रियों और पुरुषों के नाम, पते और टेलीफोन नंबर लिखे हुए थे। इनमें से कई नामों के नीचे लाल लकीर खींची हुई थी। शायद वे लोग मदन लाल के लिए ज़्यादा महत्वपूर्ण थे। उन तमाम नामों में चार नाम ऐसे थे जो मैंने पहले भी सुने हुए थे। हवेली राम, गल्ले का व्यापारी और मशहूर काला बाजारिया, Trilochan Singh, new Punjab cotton mills का मालिक, अहमद खान, मशहूर फ़िल्म डिस्ट्रीब्यूटर और एग्जीबिटर, जनार्दन गुप्ता, प्रसिद्ध राजनैतिक नेता। इन चारों के नीचे लाल लकीर खींची हुई थी और कम से कम एक बात ऐसी थी दो इन चारों में थी। चारों पैसे वाले आदमी थे और समाज के आधार स्तंभ थे। उनके अलावा एक पांचवा नाम और था जो मेरा पहचाना हुआ था, जिसके नीचे लाल लकीर खींची हुई थी, कैलाश सबरवाल। पैसे वाला आदमी तो निश्चय ही वह भी था। आखिर इसने मदन लाल को एक ब्लैंक चेक दिया था और मदन लाल उसमें कोई भी बड़ी से बड़ी रकम भर सकता था।
मेरे दिल से अपने आप आवाज उठने लगी कि वह कोई ब्लैकमेल का चक्कर था। क्या मदन लाल ब्लैकमेलर था? मदन लाल के संदर्भ में मुझे एक बात याद आई। अभी तक केवल तीन जनों को, मुझे, मार्था जोन्स को और हत्यारे को मालूम था कि मदन लाल का कत्ल हो चुका था। हम तीनों के अलावा अभी तक किसी ने लाश नहीं देखी थी। सब इंस्पेक्टर यादव को या मदन लाल की बीवी को मदन लाल के अहित की आशंका हो सकती थी, लेकिन वे दावा नहीं कर सकते थे कि मदन लाल मर चुका था। चार बजे के करीब मैंने राकेश की बुक शॉप पर फोन किया। वो वहां नहीं था। ज्योति रेस्टोरेंट में फोन सुनने वाले का पीछा करने के चक्कर में वह कहीं लंबा निकल गया मालूम होता था। मैंने उषा के ऑफिस में फोन किया। उषा ऑफिस में तो थी, लेकिन लगता था कि वहां कोई ऐसा कोई और भी था जिसके सामने वे मुझसे बात नहीं करना चाहती थी। शायद पुलिस। आपका केस तैयार है वर्मा जी, वे बोली। मैं पांच बजे फाइल लेकर आपके पास आऊंगी, यानी कि कार और पैसे लेकर। मैं धीरे से बोला, जी हाँ, वही फाइल। अगर नीचे बुक शॉप पर तुम्हें राकेश दिखाई दे तो मेरे टेलीफोन पर उससे बात करा देना। ठीक है, नमस्ते। संबंध विच्छेद हो गया। मैंने भी रिसीवर रख दिया। मैंने कोट उतारकर कुर्सी की पीठ पर टांग दिया और पलंग पर लेटकर ऊँघने लगा। फिर मुझे नींद आ गई। दरवाजे पर पड़ती दस्तक की आवाज सुनकर मैं जागा। मैंने उठकर दरवाजा खोला। उषा आ गई थी। वे बड़ी परेशान हाल सूरत बनाए भीतर दाखिल हुई।
मुझे उस पर बहुत प्यार आया। बेचारी मेरी वजह से ही तो परेशान हो रही थी। मैंने दरवाजे को भीतर से बंद किया और उसे अपनी बाहों में भर लिया। उसने ऐतराज नहीं किया, लेकिन साथ ही मुझे ऐसा भी लगा कि मेरे आलिंगन में उषा नागपाल नहीं, संगमरमर का सर्द खंबा था। मेरी आंखों में शिकायत का भाव आया। वह उस भाव उसने भी देखा। फिर एकाएक पत्थर पिघला। उसने अपनी बाहें मेरी गर्दन के गिर्द लपेट दी और मेरा सिर नीचे को खींचकर उसने मेरे होंठों पर एक लंबा लुभावना चुंबन जड़ दिया। मैंने भी कसकर उसे अपने साथ लिपटा लिया। थोड़ी देर बाद उसने जबरन अपने से परे धकेला। फिर वह एक कुर्सी पर बैठ गई। मैं उसके सामने पलंग पर बैठ गया। उसने अपना हैंड बैग खोला। सबसे पहले उसने अपना मेकअप दुरुस्त किया। मैंने भी रुमाल से अपना चेहरा पोंछा। बाद में मैंने रुमाल पर निगाह डाली तो मुझे उस पर लिपस्टिक के दाग दिखाई दिए। फिर उषा ने बैग में से सौ सौ के नोट और एक चाबियों का गुच्छा निकाला और दोनों चीजें मुझे सौंपती हुई बोली, तुमने मेरी बात नहीं मानी, लेकिन अब खुद ही देख लो कि ये किस, कितना फसादी काम साबित हो रहा है। अब तो ओखली में सिर दे दिया है। मैं जबरन मुस्कुराता हुआ बोला, अब मूसल पड़ने से क्या डरना।
लेकिन मूसल पड़ने से पहले तुम ओखली से सिर निकालने की कोशिश भी तो कर सकते हो। मैं कोशिश करूंगा। ये बात तुम सिर्फ मुझे बहलाने के लिए कह रहे हो, हकीकतन तुम्हारा ऐसा कोई इरादा नहीं है। है है तो वे पैकेट मुझे दो ताकि मैं उसे आग लगाकर कहानी खत्म करूं। तुम्हें कैलाश सबरवाल के बारे में कुछ मालूम हुआ? टाल दी ना बात। मेरे सवाल का जवाब दो। मुझे इतना ही मालूम हुआ है कि वह कोई बड़ा बिजनेसमैन है, लेकिन उसका बिजनेस है क्या वह मुझे मालूम नहीं हो सका। और मदन लाल से उसका क्या रिश्ता है, इस बारे में मुझे कुछ मालूम नहीं हुआ है। ओह, तुम मोनिका के गेस्ट हाउस गई थी? गई थी, लेकिन हत्थे कुछ नहीं लगा। जब मैं फोन पर तुमसे बात कर रहा था उस वक्त क्या वहां पुलिस मौजूद थी? हाँ। कौन आया था? Sub inspector Yadav? नहीं, कोई और। वे तो सुना है अस्पताल में है। अस्पताल में? हाँ, उसका सिर फट गया है। ओह, जरूर बाथरूम के पक्के फर्श पर उसका सिर बहुत जोर से टकराया था और वे बुरी तरह फट गया था। अब पैकेट के बारे में क्या कहते हो? वे बोली। इधर आओ, बताता हूं। वे उठकर मेरे समीप आई। मैंने उसे दबोच लिया और उसे लिए पलंग पर लेट गया। उसने ऐतराज नहीं किया। वह भी लता की तरह मुझसे लिपट गई। उस रोज उषा मेरे साथ यूं हम बिस्तर हुई जैसे उसके बाद हमारी दोबारा कभी मुलाकात ना होने वाली हो, जैसे उसके भीतर भावनाओं का कोई बांध एकाएक टूट गया हो, जैसे मेरी उसके साथ अभी शादी हुई हो और वह हमारे मिलन की पहली घड़ी हो। सब कुछ बड़े सुंदर, बड़े संतोषजनक ढंग से हुआ, लेकिन बाद में उसने एक ऐसी हरकत की जिसने मेरा मूड बिगाड़ दिया। उसने फिर मुझसे पैकेट की मांग की। इस बार उसने मुझसे यूं पैकेट मांगा जैसे कोई कॉल गर्ल अपनी सेवाओं की फीस मांग रही हो। मैंने अपना गुस्सा जाहिर किया तो वह रोने लगी। ये एक कमजोरी मुझ में है, मुझसे औरत के आंसू देखे नहीं जाते। उस नाजुक घड़ी में मैं उसे पैकेट के बारे में बताने ही लगा था कि एकाएक उसने रोना बंद कर दिया। मैं भी खामोश हो गया। उसने कहा कि मैं उसे घर तक छोड़ आऊं। मैंने सहमति में सिर हिलाया। मैंने अपना अटैची केस संभाला और उसके साथ बाहर निकला। मैंने मालकिन को बिल मलकानी को बिल चुकाने की कोशिश की, लेकिन उसने पैसे लेने से इनकार कर दिया। वह तो इसी बात से बहुत खुश था कि मैं वहां से दफा हो रहा था। उसने मुझे फिर याद दिलाया कि मेरी कारें नई दिल्ली रेलवे स्टेशन की पार्किंग में खड़ी थी।
उषा मेरे लिए एक दो रंगी एम्बेसडर लाई थी। हम दोनों चुपचाप उसमें सवार हुए। मैंने कार सड़क पर दौड़ा दी। नई दिल्ली रेलवे स्टेशन के सामने से होता हुआ मैं कनाट प्लेस पहुंचा और फिर आगे करजन रोड पर मुड़ गया। करजन रोड और फिरोज शाह रोड के चौराहे से गुजरते समय मुझे पहली बार महसूस हुआ कि मेरा पीछा किया जा रहा था। मेरा दिमाग उषा के अजीबो गरीब व्यवहार के बारे में सोचने में ना लगा होता तो ये बात मुझे पहले मालूम हो जाती। मेरे पीछे हरे रंग की एक पुरानी सी स्टैंडर्ड लगी हुई थी। तब तक अंधेरा हो चुका था और स्ट्रीट लाइट जल चुकी थी। रियर व्यू मिरर में से मुझे स्टैंडर्ड के स्टीयरिंग के पीछे बैठे आदमी का अक्स ही दिखाई दे रहा था। उसकी सूरत का मुझे कतई अंदाजा नहीं हो रहा था। जितने इत्मीनान से स्टैंडर्ड मेरे पीछे लगी हुई थी, उससे लगता था कि या तो पीछा करने वाला बहुत तजुर्बेकार था और या उसे मालूम था कि मैं कहाँ जा रहा था। मैं उसे डॉश देने की कोशिश करता तो वह मुझसे पहले मेरे गंतव्य स्थान पर पहुंच जाता। मैं इंडिया गेट जाकिर हुसैन मार्ग, डिफेंस कॉलोनी और कैलाश कॉलोनी से गुजरता हुआ कालकाजी पहुंचा। उषा को मैंने मेन रोड पर ही उतार दिया और आगे बढ़ा। हरी स्टैंडर्ड अभी भी मेरे पीछे थी। मैंने उसे थोड़ा छकाने का फैसला किया। मैंने कार को यू टर्न दिया और वापस रिंग रोड पहुंचा। वहां से मैंने कार बाएं मोड़ी और उसे पूरी रफ्तार से आगे भगाया। हरी स्टैंडर्ड की रफ्तार भी तेज हो गई। मैं धोला कुआं पहुंच गया, लेकिन महज तेज रफ्तार से ही मेरा उससे पीछा नहीं छूट पाया। धोला कुआं चौक से मैंने कार को दाएं घुमाया और उसे ऊपर रिंग रोड पर चढ़ा दिया। स्टैंडर्ड भी मेरे पीछे घूमी। बुद्धा जयंती पार्क से गुजरने के बाद मैंने कार को एकाएक पूरी शक्ति से बाएं तरफ एक अपेक्षाकृत पतली सड़क पर घुमाया। उस वक्त स्टैंडर्ड मुझसे कोई सौ गज पीछे थी। मैंने कार को नई सड़क पर थोड़ा आगे ले जाकर रोक दिया और उसे रिवर्स गियर में डाला। वह सड़क एकदम उजाड़ थी। मेरी निगाह रिवर व्यू मिरर पर टिकी हुई थी। हरी स्टैंडर्ड बड़ी तेजी से मोड़ काट कर उस सड़क पर दाखिल हुई। मैंने क्लच छोड़ा और पूरी शक्ति से एक्सीलेटर का पैडल दबाया। मेरी कार तूफानी रफ्तार से सड़क पर उल्टी दौड़ी। स्टैंडर्ड वाले के लिए मेरी वह हरकत बड़ी अप्रत्याशित थी। तब तक उसकी गाड़ी स्पीड पकड़ चुकी थी और मेरी कार रिवर्स में भागती हुई उसको टक्कर मारने के लिए शैतानी रफ्तार से दौड़ी चली जा रही थी।
ऐसे उसने वही किया जो कि मुझे पता था वो करेगा। अपनी कार को टक्कर से बचाने के लिए उसने कार को दाईं तरफ काटा। मैंने भी अपनी कार को दाईं तरफ झोल दिया। घबराकर उसने कार को और दाएं मोड़ दिया। उसकी कार सड़क के नीचे उतर गई और फिर उसके काबू से बाहर होकर एक पेड़ से जा टकराई। टक्कर लगने पर एक क्षण को तो ऐसे लगा जैसे कार पेड़ पर चढ़ने की कोशिश कर रही हो। फिर कार के अगले पहिए पेड़ से अलग होकर हवा में उठे। कार उल्टी और एक कलाबाजी खाकर धड़ाम की एक भीषण आवाज के साथ सड़क के नीचे एक खड्डे में जाकर गिरी। फिर एकाएक वातावरण में मरघट का सा सन्नाटा छा गया। तब तक मैंने कार रोक दी थी। कितनी ही देर मैं कार में ही रहा। एक्सीडेंट की आवाज के प्रतिक्रिया स्वरूप जब मेन रोड से कोई गाड़ी उधर ना घूमी तो मैं कार से बाहर निकला। मैं आगे बढ़ा और सड़क के किनारे वहां पहुंचा जहां नीचे खड्डे में स्टैंडर्ड गिरी पड़ी थी। स्टैंडर्ड गिरने के बाद सीधी हो गई थी और अब बड़ी पिचकी सी हालत में स्थिर खड़ी थी। मैं बड़ी सावधानी से खड्डे में उतरा। स्टैंडर्ड के समीप पहुंचकर मैंने उसका अगला दरवाजा खोला। स्टैंडर्ड का ड्राइवर एक बड़ी असंभव सी मुद्रा में स्टीयरिंग के पीछे पड़ा था। स्टीयरिंग ने उसकी छाती का पिंजरा तोड़ दिया था और वह निश्चय ही मर चुका था। मैंने जेब से अपना सिगरेट लाइटर निकालकर जलाया और उसकी रोशनी ड्राइवर के चेहरे पर डाली। वह जवाहर सिंह था। मैं वापस घूमा। कार के पहलू से होता हुआ मैं दो कदम आगे बढ़ा तो मैंने देखा कि एक्सीडेंट में कार की डिक्की का ढकना मुड़कर ऊपर उठ गया था और भीतर से एक पांव बाहर छलक रहा था। मैं कार के पृष्ठ भाग में पहुंचा। मैंने डिक्की का ढक्कन पूरा ऊपर उठाया और लाइटर फिर जलाया। मैंने उसकी रोशनी भीतर डाली। भीतर निगाह पड़ते ही मैं सन्नाटे में आ गया। भीतर राकेश की लाश पड़ी थी। क्रोध और बेबसी से मेरी आंखें जल उठी। मेरा जी चाहने लगा कि काश उस वक्त राकेश का हत्यारा मेरे सामने होता और मैं भी उतनी ही बेरहमी से उसे शूट कर सकता जितनी बेरहमी से राकेश को शूट किया गया था। मेरी आंखों के सामने राकेश की विधवा मां की सूरत घूम गई। राकेश बेचारी मां का एक ही बेटा था। बहुत जुल्म हो गया था। राकेश की जान निश्चय ही मेरी वजह से गई थी। मेरा मन पश्चाताप से भर गया। मैं मन ही मन उस नामुराद घड़ी को कोसने लगा जब मैंने मोनिका का पैकेट अपने पास रखना कबूल किया था। शायद उषा ठीक ही जिद कर रही थी कि सारे फसादों की जड़ व पैकेट मुझे उसे सौंप देना चाहिए था ताकि वह उसे नष्ट कर देती।
उस क्षण ना मेरे लिए वह पैकेट महत्वपूर्ण था और ना उसकी मालकिन की सलामती। उस वक्त एक ही बात महत्वपूर्ण थी मेरे लिए, और वो ये थी कि मैंने हर हालत में राकेश के हत्यारे को तलाश करना था। मैंने उसकी मौत का बदला लेना था। फिर कुछ सोचकर मैं वापस जवाहर सिंह के पास पहुंचा। मैंने बड़ी बारीकी से उसकी तलाशी ली। मेरे हाथ कोई कार आमद चीज ना लगी सिवाय उसके रिवॉल्वर के, जो मैंने अपने अधिकार में कर ली। मैं अपनी कार में सवार हुआ और वापस लौटा। अपने फ्लैट पर मैं उस वक्त जा नहीं सकता था, इसलिए मैंने उषा के घर जाने का फैसला किया था। वो घर पर नहीं थी। मुझे बड़ा गुस्सा आया। अभी मैं उसे वहां छोड़कर गया था और अभी वह वहां से गायब हो गई थी। मैंने महसूस किया था कि दस में से नौ बार ऐसा होता था कि जब मुझे उषा की जरूरत होती थी वह मुझे नहीं मिलती थी। ऐसी शिकायत मैं उससे एक बार पहले भी कर चुका था। तब उसने इतना जरूर किया था कि अपने घर की एक चाबी मुझे दे दी थी। मैंने दरवाजा खोला और भीतर दाखिल हो गया। मैंने उसकी किचन में जाकर वह कैबिनेट खोली जिसमें मैं अपनी विस्की की बोतल रखता था। ये देखकर मैं खींच उठा कि उसमें मुश्किल से एक पैक विस्की थी। मैंने सारी विस्की गिलास में डाली, सिंक का नल खोलकर उसमें पानी मिलाया और उसे पी गया। अब मेरे सामने एक बड़ी विकट समस्या थी। मेरा दिल कह रहा था कि मुझे राकेश की मां को राकेश के बारे में खबर करनी चाहिए थी, लेकिन फिर मेरे लिए ये जवाब देना मुश्किल हो सकता था कि मैं कैसे जानता था कि वह मर चुका था। फिर राकेश की लाश के साथ साथ जवाहर सिंह की लाश भी बरामद होती और मुझे इस बात की सफाई भी देनी पड़ती कि वह एक्सीडेंट कैसे हुआ था। मैंने फिलहाल उस बारे में खामोश ही रहने का फैसला किया। फिर मैंने मदन लाल की पतों वाली डायरी निकाली। उसमें कैलाश सबरवाल के दो नंबर दर्ज थे। मैंने एक नंबर पर डायल किया। सबरवाल एंटरप्राइजेस, उत्तर में कोई बोला। मिस्टर कैलाश सबरवाल हैं? मैंने पूछा। वे तो कब के जा चुके हैं साहब, ऑफिस तो बंद हो चुका है। मैंने संबंध विच्छेद कर दिया और दूसरा नंबर डायल किया। कितनी ही देर घंटी बजती रही, लेकिन किसी ने फोन ना उठाया। तंग आकर मैं संबंध विच्छेद करने ही लगा था कि किसी ने दूसरी तरफ से रिसीवर उठा लिया। सबरवाल साहब हैं? मैंने पूछा। आप कौन बोल रहे हैं? जवाब में मुझसे पूछा गया। मदन लाल। कहाँ से? पंडारा रोड से। होल्ड कीजिए। मैं रिसीवर कान से लगाए बैठा रहा। थोड़ी देर बाद एक नई आवाज मेरे कान में पड़ी। हेलो, तुम सबरवाल बोल रहे हो? मैंने पूछा। हाँ, तुम तो मदन लाल नहीं हो। ठीक पहचाना। कौन हो तुम? के सी। के सी कौन? काला चोर। इस बेहुदगी का मतलब? इस बेहुदगी में तुम्हारा ही फायदा है। कैसा फायदा?
मेरे पास एक ऐसी चीज है जिसके तुम तलबगार हो। क्या मतलब? और जो कहना चाहते हो साफ साफ कहो, नहीं तो टेलीफोन बंद करता हूँ। मोनिका का पैकेट मेरे पास है। अच्छा, बोलो, कितने कीमत लगाते हो उस पैकेट की? मैं ऐसा धंधा नहीं करता। तुमने मदन लाल का नाम लिया था, इससे लगता है तुम उसे जानते हो। मदन लाल मेरा आदमी है, इस मामले में तुम उससे बात कर सकते हो। वह जो सौदा तुमसे करेगा मुझे मंजूर होगा। अब वह कोई सौदा करने की स्थिति में नहीं है, वह मर चुका है। मर चुका है? हाँ, क्या तुम्हें नहीं मालूम? नहीं। चलो ऐसे ही सही। पैकेट वाकई तुम्हारे पास है? मुझे मालूम है कि वो पैकेट कहाँ है। हकीकत ये है कि सिर्फ मुझे ही मालूम है कि वो पैकेट कहाँ है। कितनी कीमत चाहते हो तुम उसकी? मैं एक क्षण खामोश रहा और फिर हिम्मत करके बोला, एक लाख रुपए। ठीक है, लेकिन माल के सही होने की गारंटी होनी चाहिए। माल एकदम चौकस होगा। जरा होल्ड करो। मैंने संबंध विच्छेद कर दिया। कैसी आसानी से सबरवाल उस पैकेट के एक लाख रुपए देने के लिए तैयार हो गया था, मैंने सोचा। मैंने फौरन ये मालूम करने का फैसला किया कि उस पैकेट में क्या था। मैंने अपनी घड़ी पर निगाह डाली, साढ़े आठ बजे थे। मेरी आधी रात वाली अपॉइंटमेंट में अभी बहुत वक्त था। मैं नई दिल्ली रेलवे स्टेशन पहुंचा। मैंने अमानती सामान घर से रसीद के बदले में अपना ब्रीफ केस हासिल किया। मैं पार्किंग में खड़ी अपनी दो रंगी एम्बेसडर की ओर बढ़ा। मैंने चाबी लगाकर एम्बेसडर का ताला खोला। मैं दरवाजा खोलकर भीतर दाखिल होने ही वाला था कि एकाएक किसी ने मेरी पीठ पर दस्तक की। मैं घूमा। मेरे पीछे नीला सूट पहने एक आदमी खड़ा था, लेकिन उसकी सूरत से साफ लग रहा था कि वह कोई घिसा हुआ पुलिसिया था। उसने मेरे ब्रीफ केस की तरफ हाथ बढ़ाया। मैंने अपना ब्रीफ केस वाला हाथ फौरन पीछे खींच लिया और दूसरे हाथ का एक प्रचंड घूसा उसके पेट में जमाया। वह दोहरा हो गया। मैंने नीचे से अपना घुटना ऊंचा किया जो उसकी ठोड़ी से टकराया। वह फौरन रेत से बोरे की तरह जमीन पर ढेर हो गया। दूर खड़ा पार्किंग पार्किंग अटेंडेंट मेरी तरफ लपका। शायद उसने कुछ देख लिया था। मैं फुर्ती से कार में सवार हुआ और फौरन वहां से निकल भागा। मैं तेजी से कार चलाता हुआ इंडिया गेट पहुंचा। वहां मैंने कार रोकी।
सारे रास्ते में बहुत सावधान रहा था। मुझे पूरा विश्वास था कि किसी ने मेरा पीछा नहीं किया था। मैंने ब्रीफ केस में से पैकेट निकाला। ब्रीफ केस को मैंने कार की पिछली सीट पर डाल दिया और पैकेट को अपने कोट की भीतरी जेब में रख लिया। मैं वापस कालकाजी पहुंचा। उषा अभी भी अपने घर नहीं लौटी थी। दरवाजे का ताला खोलकर मैं भीतर दाखिल हुआ। अपने पीछे मैंने दरवाजे को बंद करके चिटकनी चढ़ा दी। फिर मैं ड्राइंग रूम में जा बैठा और मैंने बड़ी सावधानी से वे फसादी पैकेट खोला। भीतर से एक छोटा गत्ते का एक पैकेट बरामद हुआ। मैंने उसका ढक्कन उठाया। भीतर कई बंद लिफाफे मौजूद थे। हर लिफाफे पर एक नाम लिखा हुआ था। उसके नीचे एक नंबर, एक तारीख और एक या एक से अधिक लड़कियों के नाम लिखे हुए थे। मैंने एक लिफाफा खोला। भीतर कुछ नेगेटिव थे। मैंने एक नेगेटिव को रोशनी की तरफ करके देखा तो सारी कहानी मेरी समझ में आने लगी। मेरा पहला अनुमान सही था, ब्लैकमेल। वे नेगेटिव रति क्रियाओं में रत स्त्री पुरुषों के थे। प्रत्यक्षतः उन्हें नहीं मालूम था कि उनकी तस्वीरें खींची जा रही थी। वैसी तस्वीरें अपनी जानकारी में तो कोई खिंचवा ही नहीं सकता था। लिफाफों पर लिखे नाम मैंने दोबारा पढ़े। उनमें अधिकतर नहीं नाम थे जो मदन लाल की पतों वाली डायरी में भी दर्ज थे। वे नेगेटिव लाखों करोड़ों रुपयों की ब्लैकमेल का सामान था। जिन लोगों की काली करतूतों की दस्तावेज वे नेगेटिव थे, वे लोग उन्हें वापस हासिल करने के लिए तन का आखिरी कपड़ा तक ब्लैकमेलर के हवाले कर सकते थे। कौन अपनी काम और वासना से भरपूर जिंदगी को दुनिया के सामने नुमाया होने देना गवारा कर सकता था? ऐसी जिल्लत और रुसवाई का सामना करने से पहले तो वे लोग आत्महत्या कर सकते थे। ब्लैकमेल के मामले में वे कटने के लिए तैयार बकरे थे। अगर कैलाश सबरवाल उस पैकेट के बदले में मुझे लाख देने के लिए फौरन तैयार हो गया था तो इसमें कोई हैरानी की बात नहीं थी। एक लाख रुपया तो उसमें मौजूद लिफाफों में से एक लिफाफे की कीमत भी कम थी और उस गंदगी के ढेर की खातिर तीन जानें जा चुकी थी, या शायद चार। क्या पता मोनिका भी जिंदा थी या नहीं। मोनिका ने माला माल होने की आखिरी कोशिश तो बड़ी माकूल की थी। वह डिब्बा जिसके भी अधिकार में होता वही मालामाल हो सकता था। मेरी आंखों के सामने मोनिका का खूबसूरत चेहरा घूम गया। क्या वो जानती थी कि मालामाल होने की आखिरी कोशिश में उसने कितने खतरनाक भेड़ियों से बैर मोल ले लिया था? वे लोग उसकी तिक्का बोटी एक एक कर सकते थे या शायद कर ही चुके थे। मैं सोचने लगा, अगर मोनिका अभी जिंदा हो तो क्या मुझे उसको बचाना चाहिए? वह एक कॉल गर्ल थी और वह पैकेट उसने निश्चय ही किसी को धोखा देकर हथियाया था। क्या वह रकम की हकदार थी?
मेरे दिल से पुकार उठने लगी कि अगर वह अभी ज़िंदा थी तो उसकी रिहाई के लिए मुझे कुछ करना चाहिए था। अगर वह बुरी थी, मैंने अपने आप को समझाया, तो जिन लोगों के अधिकार में वह थी वे उससे भी बुरे थे। लेकिन फिर भी मैंने अपने आप से सवाल किया, एक अनजान लड़की के लिए मैं अपनी जान सांसद में क्यों डालूं? इसलिए क्योंकि मैं मूर्ख हूँ। इस मामले में इससे ज्यादा बड़ी दलील मेरे पास नहीं थी। मैंने फ्लैट में से एक वाटरप्रूफ थैली और थोड़ी सूतली तलाश की। सारे लिफाफे उस वाटरप्रूफ थैली में डालकर मैंने उसे ऊपर से सूतली से इस प्रकार बाँध दिया कि पानी भीतर ना जा सके। मैंने फ्लैट में से इंसुलेशन टेप तलाश किया और वाटरप्रूफ थैली में बने पैकेट के साथ शौचालय में पहुँचा। मैंने पानी की टंकी का ढक्कन उठाया और टेप की सहायता से उस पैकेट को ढक्कन के भीतरी भाग के साथ चिपका दिया। ढक्कन मैंने वापस यथास्थान रख दिया। टंकी का भरा पानी ढक्कन तक नहीं पहुंचता, लेकिन फिर भी अगर पानी के दो चार छींटे उछलकर उस पर पड़ भी जाएं तो वाटरप्रूफ थैली भीतर पड़े लिफाफों को गीले होने से बचा लेती। मैं वापस ड्राइंग रूम में पहुंचा। गत्ते के डिब्बे में मैंने पुराने अखबारों को मोड़ मोड़ कर भरा और उसका ढक्कन बंद कर दिया। डिब्बे को मैंने पहले की तरह खाकी कागज में लपेट कर उस पर डोरी बांध दी। अब सिवाय इसके कि डोरी की गांठ पर सील नहीं थी, पैकेट पहले जैसा ही लग रहा था। वे पैकेट लेकर मैं बाहर आया। मैंने उसे कार के डैशबोर्ड में बने खाने में जवाहर सिंह के रिवॉल्वर के साथ रख दिया। अपनी रिवॉल्वर मेरे पास थी। मैं जानता था कि आधी रात को मुलाकात में मेरी तलाशी जरूर ली जाने वाली थी, इसलिए मैं दूसरी रिवॉल्वर से कोई फायदा हासिल होने की उम्मीद कर रहा था। रात के ठीक बारह बजे मैं तुगलकाबाद के खंडरों के सामने से गुजरती सड़क पर मौजूद था। मैंने हेडलाइट बुझा दी और डोर लाइट जलाए बिना कार में बैठा सिगरेट के छोटे छोटे कश लगा रहा था। सड़क उजाड़ थी और चारों तरफ लगभग अंधेरा था। मेरे कान खड़े थे और आंखें फिरकनी की तरह हर तरफ फिर रही थी। सड़क से पार काफी दूर एक अंधेरा तन्हा मकान था, जिसकी तरफ मेरा ध्यान बार बार जा रहा था। कहीं कोई आहट नहीं, कहीं कोई हरकत नहीं। दस मिनट ऊपर हो गए। मैंने वहां से रवाना होने का फैसला कर लिया। तभी एक पेड़ के नीचे से एक साया निकलकर सड़क पर आया। मैंने आंखें फाड़ फाड़ कर उसकी तरफ देखने लगा। वे साया मेरी कार की तरफ कुछ कदम बढ़ा और फिर ठिठक गया। तब मैंने उसे पहचान लिया। वे मोनिका थी और उस वक्त वही पोशाक पहने थी जो मैंने उसे लाकर दी थी। उसने सिर पर अभी भी पहले जैसा ही अटपटा जूड़ा बनाया हुआ था। मैंने देखा वे हाथ हिलाकर मुझे पास आने का संकेत कर रही थी।
मैं कार से बाहर निकला। रिवॉल्वर जेब से निकालकर मैंने हाथ में ले ली थी। वह एक पेड़ की ओट में हो गई। मैं लंबे डग भरता हुआ पेड़ की दिशा में चला। मैं पेड़ के नीचे पहुंचा। मोनिका, मैंने धीरे से आवाज लगाई। वह सिर झुकाए पेड़ की ओट से बाहर निकली। मैंने रिवॉल्वर जेब में रख ली और आगे बढ़ा। तभी उसने सिर उठाया और मेरी तरफ एक रिवॉल्वर तान दी। खबरदार, मेरा हाथ वापस जेब की तरफ बढ़ता पाकर वह चेतावनी भरे स्वर में बोली। मैं ठिठक गया। मैंने गौर से उसकी तरफ देखा तो आश्चर्य से मेरे नेत्र फैल गए। वो मोनिका नहीं थी। तभी मेरी खोपड़ी पर एक किसी भारी चीज का प्रहार हुआ। मेरे घुटने मुड़ गए और मैं जमीन पर ढेर हो गया। मेरी चेतना लुप्त हो गई। पता नहीं मैं कब तक बेहोश रहा, लेकिन जब मुझे होश आया तो सबसे पहले मुझे अपने सामने मार्था दिखाई दी। वे मोनिका वाली पोशाक पहने हुए थी और उसने सिर पर मोनिका के अंदाज का नकली जूड़ा किया हुआ था। मोनिका से उसकी कोई बात नहीं मिलती थी। उस जूड़े और उस पोशाक की वजह से ही अंधेरे में मैं उसे मोनिका समझ बैठा था। उसके पीछे हाथ में रिवॉल्वर लिए एक आदमी खड़ा था। मुझे वह जवाहर सिंह वाली रिवॉल्वर लगी। उसके समीप एक विशाल मेज थी जिस पर मेरी कार में रिवॉल्वर के साथ मौजूद खाली पैकेट खुला पड़ा था। मेज पर एक मोमबत्ती जल रही थी जो वहां प्रकाश का इकलौता साधन थी। होश आ गया तुम्हें? रिवॉल्वर वाला बोला। तुम कौन हो? वे दो कदम आगे बढ़ा तो मोमबत्ती की रोशनी उसके खूबसूरत चेहरे पर पड़ी। ओह, मैं मरे स्वर में बोला। वे रमेश मल्होत्रा था। उठकर खड़े हो जाओ, वे बोला। तब मैंने महसूस किया कि मैं एक सोफे पर पड़ा था। मैं उठकर खड़ा हो गया। मैं नर्वस भाव से उस स्थान पर अपनी खोपड़ी को टटोलने लगा जहां मुझ पर प्रहार हुआ था। मैंने अनुभव किया कि खाल तो नहीं फटी थी, लेकिन वहां एक अंडे जितना बड़ा गूमड़ निकल आया था। तुम शरारत से बाज नहीं आए, रमेश मल्होत्रा एक निगाह मेज पर रखे खुले पैकेट की ओर डालता हुआ बोला। मोनिका कहाँ है? मैं बोला। पैकेट कहाँ है? उसने पूछा। पैकेट बड़ी सुरक्षित जगह पर है। मोनिका भी बड़ी सुरक्षित जगह पर है। सुरक्षित जगह कब्रिस्तान भी हो सकती है। जब तक मुझे ये गारंटी ना हो जाए कि मोनिका सही सलामत है, मैं पैकेट तुम्हारे हवाले नहीं कर सकता। और जब तक पैकेट हमारे हवाले नहीं हो जाता तब तक मोनिका तुम्हें वापस नहीं मिल सकती।
साथ में बीस हजार रुपए की भी बात थी, वो भी मिल जाएंगे। क्या गारंटी है कि तुम मेरे साथ धोखा नहीं करोगे? धोखेबाज हम नहीं, तुम हो। तुम्हारी धोखेबाजी का सबूत सामने मेज पर पड़ा है। लेकिन मेरी धोखेबाजी की खबर तुम्हें मेरे साथ धोखा करने के बाद ही हुई है। बहस मत करो। वाह, जब कोई जवाब नहीं सूझा तो कह दिया बहस मत करो। ये मत भूलो कि इस वक्त तुम हमारे कब्जे में हो। हम अपनी चीज तुमसे जबरदस्ती भी हासिल कर सकते हैं। कोशिश करके देखो, मैं लापरवाही से बोला। मार्था ने कहर भरी निगाहों से मेरी तरफ देखा और फिर वह जहर में बुझे स्वर में बोली, मैं दस मिनट में इसकी जुबान खुलवा सकती हूँ। छोड़ो, रमेश मल्होत्रा बोला, मेरी निगाह में अपना मतलब हल करने का इससे आसान तरीका है। कौन सा? अभी मालूम हुआ जाता है। तुम लड़की को लेकर आओ। मार्था वहां से चली गई। ये वही अंधेरा मकान है ना जो सड़क से ही दिखाई दे रहा था? मैंने पूछा। रमेश मल्होत्रा ने सहमति में सिर हिलाया। तभी मार्था मोनिका के साथ वहां पहुंची। मैंने देखा मोनिका के शरीर पर कपड़े की एक धज्जी भी नहीं थी। उसके मुंह पर टेप चढ़ा हुआ था और हाथ पीठ के पीछे बंधे हुए थे। भय के अतिरेक से उसकी आंखें बाहर को उबल पड़ी थी और रो रोकर सूज गई मालूम होती थी। उसकी आंखों में उस वक्त भी आंसू थे। उस विकट स्थिति में भी मेरे जहन में ये ख्याल आए बिना ना रह सका कि मोनिका जैसा सांचे में ढला जिस्म मैंने कभी नहीं देखा था। रमेश मल्होत्रा ने मोनिका को जबरन विशाल मेज पर चित लेटा दिया। मार्था ने रस्सी लेकर मोनिका के दोनों टखनों को मेज के दो पायों के साथ बांध दिया। रमेश मल्होत्रा की रिवॉल्वर हर क्षण मेरी ओर तनी रही थी। फिर रमेश मल्होत्रा ने जेब से अपना सिगरेट केस निकाला। उसने एक सिगरेट होंठों से लगाया और सिगरेट केस में ही लगे लाइटर से उसको सुलगा दिया। उसने सिगरेट के तीन चार लंबे कश लगाए और फिर सिगरेट के दहकते हुए सिरे को मेज पर असहाय पड़ी मोनिका की नंगी जांघ पर मसल दिया। मोनिका का शरीर मछली की तरह मेज पर तड़पा। मुंह पर टेप लगा होने पर वह चीख ना सकी, लेकिन उसकी आंखों से आंसुओं की गंगा जमुना बह निकली। अगर तुम मुझे पैकेट के बारे में नहीं बताओगे, रमेश मल्होत्रा बड़े मीठे स्वर में बोला, तो संगमरमर से तराशे गए इस जिस्म की मालकिन ये लड़की अभी यही तुम्हारे सामने यूं ही तड़प तड़प कर मर जाएगी। मेरी मुट्ठियां भींच गई। मैं जानता हूं तुम क्या सोच रहे हो, रमेश मल्होत्रा पूर्ववत मीठे स्वर में बोला। मुझ पर झपट पड़ने के बारे में सोच रहे हो, लेकिन तुम ऐसा नहीं कर सकते। हम दोनों के बीच में ये लंबी मेज है। तुमने एक कदम भी अपनी जगह से उठाया तो मैं तुम्हें गोली मार दूंगा। फिर तुम इस लड़की से पहले इंतकाल फरमा जाओगे।
वो ठीक कह रहा था। उसने एक नया सिगरेट सुलगा लिया और उसके सुलगे हुए भाग को खूब दहका लेने के लिए उसके लंबे लंबे कश लगाने लगा। मोनिका की आंखें दहशत से फट पड़ी। मैं जानता था कि पैकेट के बारे में मालूम होते ही वह यहीं हम दोनों का खून कर देगा। बचाव की कोई उम्मीद थी तो इस बात में थी कि मैं उसे पैकेट के बारे में कुछ ना बताऊं, लेकिन उस सूरत में मोनिका की जो दुर्गति होती वो भी मैं देखता नहीं रह सकता था। रमेश मल्होत्रा का सिगरेट वाला हाथ इस बार मोनिका के वक्ष की ओर बढ़ा। ठहरो, मैं जल्दी से बोला। वह ठहर गया। सिगरेट फेंको। जो हुक्म, वह सरल स्वर में बोला और उसने सिगरेट जमीन पर फेंक दिया। पैकेट, मैं बोलता बोलता रुक गया। मुझे रमेश मल्होत्रा के पीछे अंधेरे में कोई खड़ा दिखाई दिया। मैंने उसे पहचाना तो अपने चेहरे पर हैरानी के भाव प्रकट होने देने से रोकना मेरे लिए समस्या बन गया। रमेश मल्होत्रा के पीछे उषा खड़ी थी। मेरे देखते देखते उसने एक डंडा पूरी जोर से उसकी खोपड़ी पर जमाया। उसे एक ही वार से उसकी आंखें उलट गई और वह फर्श पर ढेर हो गया। मैंने झपट कर मार्था को दबोच लिया। उस वक्त मेरे लिए तो उषा नागपाल की सूरत में भगवान का ग्यारहवां अवतार हो गया था। उस स्थिति में समझदारी वाली बात तो ये होती कि हम पुलिस को खबर करते, लेकिन मैंने ऐसा नहीं किया। पुलिस को खबर करने से तो मैं भी फंस सकता था। उन्होंने मोनिका को अगवा किया था, लेकिन मुझ पर तो खून का इल्जाम था। मैंने यही फैसला किया कि जो कपड़े मार्था पहने हुए थी वे मोनिका के थे। उषा मार्था के कपड़े उतारने लगी। मैंने मोनिका को बंधन मुक्त किया और उसे उसके पैरों पर खड़ा किया। बेचारी सदमे की ऐसी हालत में थी कि वे बार बार निढाल होकर मेरे ऊपर आ गिरती थी। उषा ने उसे उसके कपड़े पहनाए और फिर रमेश मल्होत्रा और मार्था को पीछे बंधा छोड़कर हम वहां से निकले। बाहर आते ही सबसे पहले मैंने उषा से यही सवाल किया कि वे यहाँ कैसे पहुंच गई थी। उसने बताया कि किसी आदमी ने फोन करके बताया था कि तुम और मोनिका कहाँ थे और तुम्हारे साथ क्या बीत रही थी। फिर भी तुमने बहुत खतरा उठाया, मैं शिकायत भरे स्वर में बोला। तुम्हें यहाँ अकेले नहीं आना चाहिए था। भाई साहब, वे बोली, आधी रात को पुलिस के अलावा और कहाँ से मदद हासिल हो सकती थी? क्या तुम पसंद करते कि मैं पुलिस को इस बात की खबर करती? फिर भी फिर भी छोड़ो और शुक्र मनाओ कि तुम्हारी मम्मी ऐन मौके पर वहां पहुंच गई। शुक्रिया, मैं चलते चलते ही उसके एक गाल पर एक चुंबन अंकित करता हुआ बोला। अब कहाँ चले? वे बोली। तुम बताओ, मैं बोला। हमें किसी ऐसी जगह चलना चाहिए जहां हमारे होने की कोई कल्पना ना कर सके।
सूरज कुंड, मैं तुरंत बोला। वहां क्यों? कल रात मैं वहां के एक कॉटेज में मोनिका को लेकर गया था। मैंने कॉटेज का तीन दिन का एडवांस किराया जमा कराया था। कहने का मतलब ये है कि कॉटेज अभी भी हमारे अधिकार में है, हम वहां जा सकते हैं। लेकिन क्या वहां जाना ठीक होगा? मेरे ख्याल से वहीं जाना ठीक होगा। इन बदमाशों ने उस कॉटेज में से मोनिका का अगवा किया था। वे हमारे दोबारा वहां जाने की कल्पना नहीं कर सकते। चिराग तले अंधेरा। एग्जैक्टली। ठीक है, मैं मोनिका के साथ अपनी कार में सवार हुआ। उषा अपनी उस कार में सवार हो गई जिस पर वे वहां तक आई थी। मैंने कार को बदरपुर तक भगा दिया। उषा ने अपनी कार मेरे पीछे पीछे दौड़ानी आरंभ कर दी। थोड़ी देर बाद मैंने अनुभव किया कि उषा की कार मेरे पीछे नहीं आ रही थी। मैंने अपनी कार की रफ्तार कम कर दी, लेकिन उषा की कार दोबारा मेरे पीछे प्रकट ना हुई। फिर मैंने ये सोचकर उसका ख्याल छोड़ दिया कि उसे मालूम तो था ही कि हमारी मंजिल कौन सी थी, वह सूरजकुंड पहुंच सकती थी। मैं सूरजकुंड पहुंचा। मैंने वहां के चौकीदार को तलाश किया और उसे ढेर सारी रिश्वत देकर उसे कुछ खाने पीने का सामान मुहैया कराने के लिए कहा। उसने हमारे लिए कॉफी और सैंडविच का इंतजाम कर दिया। मोनिका के खाने के अंदाज से मुझे लगा कि वह भूखी थी। शायद उन लोगों ने उसे खाने के लिए कतई कुछ नहीं दिया था। उसने खाने से हाथ खींचा तो मैंने पूछा, अब तबीयत कैसी है? अच्छी है, वह धीरे से बोली। उन कमीनों ने बहुत जुल्म ढाया तुम पर। वो खामोश रही। फिर एकाएक बोली, सुधीर, मेरे जैसी मुसीबत तुम पर भी आ सकती है। वे पैकेट दे दो उन्हें। टॉर्चर की एक ही खुराक ने लड़की के कसबल निकाल दिए मालूम होते थे। माला माल होने की अपनी वे आखिरी कोशिश अब उसे बेकार लगने लगी थी। मैंने यही बात पूछी उससे। अब मेरा ख्याल बदल गया है, वे सिर झुकाए बोली। अब मुझे लग रहा है कि मैंने जो कुछ किया था गलत किया था। मेरी जो गत बनी सो बनी। मैं नहीं चाहती कि मेरी वजह से तुम्हारे पर भी मुसीबत आए। सुधीर, वे लोग तुम्हें जान से मार डालने से भी नहीं हिचकेंगे। तुम्हें क्या? मुझे है। मैं नहीं चाहती कि मेरी वजह से तुम पर कोई आंच आए। मैंने गौर से उसकी तरफ देखा। ऐसे लुभावने फिक्रे कहना एक कॉल गर्ल की दुकानदारी का हिस्सा होता था, लेकिन मुझे वह सचमुच ही मेरे प्रति बहुत चिंतित लगी। अब बहुत देर हो चुकी है, प्रत्यक्षता मैं बोला। अब पैकेट उन्हें वापस करके हालात को नमस्ते कह देने वाली स्टेज गुजर चुकी है। अब केवल पैकेट वापस कर देने से कॉल का पहिया, काल का पहिया वापस नहीं घूम सकता।
मेरे एक अजीज दोस्त का कत्ल हो गया है, तीन और जानें जा चुकी हैं और सारी दिल्ली की पुलिस मुझे कत्ल के इल्जाम में फांसी पर लटकाने के लिए तड़प रही है। और इल्जामों से तो शायद मैं बच जाऊं, लेकिन मदन लाल की लाश तो बरामद ही मेरे फ्लैट से हुई थी और एक पुलिस सब इंस्पेक्टर ने मुझे वहां लगभग रंगे हाथों पकड़ा था। मदन लाल, उसने नाम दोहराया। हाँ, तुम जानती हो उसे? नहीं, वे जल्दी से बोली। वे यूं बोली थी कि हकीकत अगर मुझे पहले से ना मालूम होती तो भी मैं समझ जाता कि वे झूठ बोल रही थी। तुम उसे खूब जानती हो, उसने एक बार तुम्हें जमानत देकर छुड़ाया था। मैं बोला, मुझसे खामखा झूठ बोलने का क्या फायदा मोनिका? वे खामोश रही। वे पैकेट तुम्हारे हाथ कैसे लगा था? मैंने उसे घूरते हुए सवाल किया। तभी बाहर से एक कार के वहां रुकने की आवाज आई। बोलो, मैं तीव्र स्वर में बोला, किसके पास था वह पैकेट? रमेश मल्होत्रा के पास? वह रमेश मल्होत्रा का माल नहीं है, वह कठिन स्वर में बोली। वे किसी और के लिए काम कर रहा है, बॉस कोई और है। आज मैंने दो बार उसे किसी को फोन करके पूछते सुना था कि आगे उसे क्या करना था। किसे फोन किया था उसने? ये मुझे नहीं मालूम। तभी उषा ने भीतर कदम रखा। तुम तो मेरे पीछे पीछे आ रही थी, मैंने पूछा, एकाएक कहाँ गायब हो गई थी? मैं कार में पेट्रोल डरवाने के लिए रुकी थी। वे बोली, मैंने तुम्हें इशारा भी किया था, लेकिन शायद तुम्हारा ध्यान। उसने एक शिकायत भरी निगाह मोनिका पर डाली, कहीं और था। मैं तनिक शर्मिंदा हो गया। वह हम दोनों के सामने एक कुर्सी पर बैठ गई। चौकीदार द्वारा लाई थर्मस में अभी और कॉफी थी। मैंने गरम गरम कॉफी उषा को पेश की। उषा ने कॉफी का एक घूंट पिया और बोली, ये चिराग तले अंधेरा वाली बात चलेगी नहीं। क्यों? वे लोग जब दूसरी संभावित जगह पर तुम्हें तलाश करके हार चुके होंगे तो उन्हें इस जगह का दोबारा ख्याल जरूर आएगा। मैं मानती हूँ उन्हें यहाँ का फौरन ख्याल नहीं आएगा, लेकिन देर सवेर ख्याल जरूर आएगा और फिर यहाँ आ धमकेंगे। देर से ही आ सकते हैं, मैं बोला, क्योंकि रमेश मल्होत्रा और मार्था तो अभी बंधे पड़े हैं। लेकिन पैकेट की तलाश में लगे गैंग में उन दोनों के अलावा और आदमी भी तो हो सकते हैं। तो फिर मैं कहाँ जाऊं? मैं चिंतित स्वर में बोला। मेरे फ्लैट के बारे में क्या ख्याल है? उषा, इस झमेले में मैं तुम्हें नहीं फंसाना चाहता। अब क्यों नहीं फंसाना चाहते हो तुम? इस झमेले में तो मैं फंस ही चुकी हूं।
मैं नहीं चाहता कि तुम और फंसो। तो फिर राकेश के बारे में क्या ख्याल है? राकेश का जिक्र आते ही मेरे दिल में टीस सी उठी। क्या मतलब? मैं बोला, उसके घर में रह लो। राकेश से तुम्हारी यारी दोस्ती की तो उन बदमाशों को जानकारी भी नहीं होगी। मैंने सोचा मैं उषा को बताऊं कि राकेश मर चुका था, लेकिन मैंने फिलहाल खामोश रहना ही मुनासिब समझा। नहीं, प्रत्यक्षतः मैं बोला, मैं उसके घर नहीं रह सकता। क्यों? उषा ने पूछा। है कोई वजह? तो फिर मेरे यहाँ चलो। मैं खामोश रहा। देखो, जो विचारधारा तुम्हारी है वो तुम्हारे दुश्मन की भी हो सकती है। जैसे तुम सोच रहे हो कि किसी को तुम्हारे यहाँ दोबारा लौट आने का ख्याल नहीं आ सकता, वे दुश्मन भी सोच सकता है कि तुम ऐसा ही सोचोगे। इसलिए जिद छोड़ो और मेरे यहाँ चलो। मुझे हामी भरनी पड़ी। काल काजी में उषा के यहाँ पहुंचने तक तीन बज गए। मैं मैंने उषा को बताया कि मैं उसके फ्लैट पर उसकी गैर हाजिरी में पहले भी आया था। उसने बताया कि वह तो खाली बोतल देखकर ही समझ गई थी कि मैं वहां आया था। फिर दोनों युवतियां सोने की तैयारी करने लगे। मैं अभी सोने के मूड में नहीं था। तभी एकाएक टेलीफोन की घंटी बजी। मैंने हैरानी से उषा की तरफ देखा। इतनी रात गए वहां कौन फोन कर रहा था? उषा सक पकाई। फिर उसने हाथ बढ़ाकर रिसीवर उठा लिया। वे कुछ क्षण फोन सुनती रही और फिर माउथ पीस पर हाथ रखकर बोली, राकेश की माँ बोल रही है, तुम्हें पूछ रही है। अपने इकलौते बेटे के अनिष्ट की आशंका से व्याकुल कोई माँ इतनी रात गई टेलीफोन कर सकती थी। मैंने रिसीवर उसके हाथ से ले लिया और फोन में बोला, हेलो, मैं सुधीर बोल रहा हूँ। बेटा, वे रुआ से स्वर में बोली, इतनी रात गई यूं फोन करने के लिए मैं शर्मिंदा हूँ, लेकिन मैं क्या करूँ? राकेश आज घर नहीं लौटा। ऐसा तो आज तक नहीं हुआ बेटे। क्या तुम्हें कुछ मालूम है उसके बारे में? उसने तुमसे कोई बात की हो? मैं उसे बताने की ताव ना ला सका कि उसका बेटा मर चुका था। मुझे तो कुछ मालूम नहीं माताजी, मैं फंसे हुए स्वर में बोला, लेकिन आप चिंता मत कीजिए, सब ठीक हो जाएगा। लेकिन बेटा, मैं सुबह आपके यहाँ आऊंगा। मैंने रिसीवर रख दिया। मैं बहुत परेशान था। फिर उषा को ये कहकर कि वे मोनिका का ख्याल रखे, मैं वहां से बाहर निकल गया। मैं कार में सवार हुआ। मैंने बिना किसी विशिष्ट गंतव्य स्थान का ध्यान किए कार को सड़क पर डाल दिया। मोनिका के पैकेट की अहमियत अब मैं खूब समझ चुका था।
उसके लिए जितना खून खराबा हो चुका था वह कम था। ब्लैकमेल तो दोनों तरफ मार करने वाली तलवार होती है। इसमें शिकारी अपना ब्लैकमेलिंग का सिलसिला बरकरार रखने के लिए कत्ल कर सकता है और शिकार ब्लैकमेलिंग से बचने की खातिर कत्ल करने पर आमादा हो सकता है। मोनिका के कुछ ना बताए बिना भी कई बातें मेरी समझ में आ रही थी। Martha Jones call girl service चलाने वाली एक जानी पहचानी मैडम थी। रमेश मल्होत्रा का भी कॉल गर्ल के धंधे से रिश्ता बताया जा रहा था। प्रत्यक्षतः उन्हीं दोनों ने ग्राहकों को धोखा देकर अपनी कॉल गर्ल्स के साथ उनकी वे गंदी तस्वीरें खींच ली थी। जब कॉल गर्ल की वे धंधा चलाने वालों के साथ मिली भगत हो तो वैसी तस्वीरें खींच लेना कोई बहुत कठिन काम नहीं था। ग्राहक को जानबूझकर ऐसे कमरे में ले जाया जा सकता था जहां पहले से ही एक कैमरा फिक्स हो। लेकिन अगर रमेश मल्होत्रा और मार्था किसी और के लिए काम कर रहे थे तो वह कोई और कौन था और वह नेगेटिवों का पैकेट उनके हाथ से निकल कैसे गया? और सब इंस्पेक्टर यादव इस तस्वीर में कहाँ फिट होता था? मुझे एक बात याद आई। मार्था के यहाँ जब सब इंस्पेक्टर यादव ने रेड की थी तो अखबार में कुछ इस प्रकार का संकेत छपा था कि मार्था का कॉल गर्ल्स का धंधा पुलिस की प्रोटेक्शन में चल रहा था और उसने इस बात पर बहुत ही हल्ला मचाया था कि फिर भी उसके यहाँ छापा पड़ गया था। बाद में पुलिस प्रोटेक्शन वाली बात दबा दी गई थी। मार्था और जो तीन लड़कियां पकड़ी गई थी, जिनमें से एक मोनिका भी थी, उन्हें मैजिस्ट्रेट ने वार्निंग देकर छोड़ दिया था। मुझे सूझा कि मोनिका को सब इंस्पेक्टर यादव के बारे में खास कुछ मालूम हो सकता था। मैंने कार वापस कालकाजी की ओर घुमा दी। उषा के घर वाली सड़क पर पहुंचते ही एकाएक मुझे उषा के घर के सामने खड़ी एक काले रंग की ब्यूक दिखाई दी। मुझे याद आया कि राकेश के कथनानुसार वैसी ही एक कार ने उसका पीछा किया था। तब तक मैं कार के बहुत करीब पहुंच चुका था। वापस घूमना अब संभव नहीं था, इसलिए मैंने कार की गति उषा के घर के सामने कम करने के स्थान पर और बढ़ा दी। मैं ब्यूक के समीप से गुजरा तो एकाएक ब्यूक में लगा डीजल का इंजन गरज उठा। ब्यूक मेरे पीछे भागी। मैंने कार को अगले चौराहे से दाएं घुमाया। ब्यूक मेरे पीछे दाएं घूमी। मुझे एक क्षण के लिए रियर व्यू मिरर में से ब्यूक के ड्राइवर की झलक मिली। ये देखकर मुझे बड़ी हैरानी हुई कि वह कोई अधेड़ उम्र की औरत थी। मैंने कार रोक दी। ब्यूक मेरी कार के पीछे आकर रुकी और वह औरत कार से बाहर निकली। वह निसंकोच चलती हुई मेरे पास पहुंची और कार का दरवाजा खोलकर मेरी बगल में आ बैठी। तब तक मैं डन हिल का एक सिगरेट सुलगा चुका था। मिस्टर सुधीर कोहली, वे बोली। वही, मैं बोला, आपकी तारीफ? मुझे मिस, उसने मिस शब्द पर विशेष जोर दिया। कोमल जरीवाला कहते हैं, मैं अहमद खान साहब की प्राइवेट सेक्रेटरी हूँ।
अहमद साहब कौन? मुझे याद आया, वह नाम मैंने मदन लाल की डायरी में पढ़ा था। उस नाम के नीचे लाल लकीर खींची हुई थी। मुझसे क्या चाहती हैं आप? आपकी व्यवसायिक सेवाएं। आप जानती हैं मेरा व्यवसाय क्या है? जी हाँ, आप प्राइवेट डिटेक्टिव हैं। नेहरू प्लेस में आपका ऑफिस है। और आपको मालूम था कि इतनी सुबह सवेरे कालकाजी में मैं कहाँ मिल सकता हूँ? मैं तनिक व्यंग्यपूर्ण स्वर में बोला। वह उन कई जगहों में से एक थी जहां आपके होने की संभावना हमें दिखाई दी थी। वह सहज भाव से बोली। औरत बहुत होशियार थी। क्या करना होगा मुझे? मैंने पूछा। हम आपकी सहायता से एक चीज अपने अधिकार में करना चाहते हैं जो अहमद खान साहब को धमकाने के लिए इस्तेमाल की जा रही थी, ब्लैकमेल करने के लिए। मैं ये गंदा लफ्ज इस्तेमाल नहीं करना चाहती थी, बहरहाल यही समझ लीजिए। और वो चीज क्या है? कुछ गंदी तस्वीरें, वे कठिन स्वर में बोली, जिनमें अहमद खान साहब शरीक हैं। नौजवान लड़कियों के साथ, ऐसी नौजवान लड़कियों के साथ जो कपड़ों से परहेज करती हैं और जिन्हें बिस्तर पर मर्द को कलाबाजियां खिलाने में महारत हासिल होता है। उसने सहमति में सिर हिलाया। मुझे ऐसा लगा जैसे मैंने उसके चेहरे पर शर्म की लाली दौड़ती देखी हो। अगर वे तस्वीरें, वह बोली, रोशनी में आ गई तो अहमद खान साहब को सोशल लाइफ तबाह हो जाएगी। वे किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहेंगे और वे जरूर खुदकुशी कर लेंगे। ब्लैकमेल का ये सिलसिला शुरू कैसे हुआ था? कोई छह महीने पहले मेरे पास एक औरत का टेलीफोन आया था। उसने बताया था कि उसके अधिकार में अहमद खान साहब की बड़ी गंदी तस्वीरें थी और उसने हमसे उन तस्वीरों के बदले में बीस हजार रुपए की मांग की। मैंने उस कॉल को किसी की बकवास समझकर नजरअंदाज कर दिया। अगले दिन डाक से एक लिफाफा पहुंचा जिस पर अहमद खान साहब का नाम लिखा था। उनकी सारी डाक मैं ही खोलती हूँ, इसलिए मैंने वह लिफाफा भी खोला। लिफाफे में कोई चिट्ठी पत्री नहीं थी, सिर्फ एक तस्वीर थी और वह तस्वीर मिस जरीवाला के शरीर ने झुरझुरी ली। इस बात की दस्तावेज थी। मैंने उसकी बात पूरी की कि पढ़े लिखे इज्जतदार और उम्र दराज लोग भी असल में कैसे शैतान होते हैं। उस तस्वीर में आपके साहब किसी नौजवान लड़की के साथ ऐसी शैतानी हरकतें कर रहे थे जिनका ख्याल करने से भी आपके छक्के छूटे जा रहे हैं। उसने बड़ी संजीदगी से हामी भरी। फिर आगे मैंने पूछा, फिर मैंने उस बारे में साहब से बात की। वे बोले कि बीस हजार रुपए अदा करके उस तस्वीर का नेगेटिव हासिल कर लिया जाए। ब्लैकमेलर औरत का दोबारा फोन आया तो मैंने कह दिया कि साहब उसकी मांग पूरी करने को तैयार थे। बाद में मैं खुद चिड़ियाघर गई, जहां मुझे एक लंबा चौड़ा आदमी मिला। मैंने उसे बीस हजार रुपए दिए, उसने मुझे नेगेटिव दे दिया, लेकिन कहानी वहीं खत्म ना हुई। बाद में हमें मालूम हुआ कि वैसी और भी कई तस्वीरें साहब की खींची गई थी। ब्लैकमेल की ऐसी कहानी एक बार में कभी खत्म नहीं होती। ब्लैकमेलर तो एक ऐसी जोंक होती है जो धीरे धीरे खून चूसती है। वह खामोश रही। अब क्या चाहते हैं वो? पैसा ही। इस बार दरअसल ब्लैकमेलर ने मुझसे बात नहीं की, उसने साहब की कोठी पर फोन किया और सीधे उनसे बात की। अगले रोज जब साहब ऑफिस आए तो उनकी सूरत से यूं लगता था जैसे उन्हें हार्ट अटैक होकर हटा हो। मैं बड़ी मुश्किल से उनसे असलियत कुबलवा पाई। इस बार उनसे बहुत बड़ी रकम की मांग की गई है और उन्हें उस रकम का इंतजाम करने के लिए एक हफ्ते का वक्त दिया गया है। आपके साहब वे रकम देने के लिए तैयार है क्या? तैयार तो वो है, लेकिन जैसा कि आपने अभी कहा, ये एक बार भी खत्म होने वाली सिलसिला नहीं है। वे रकम हासिल हो जाने के बाद भी वे लोग साहब को फिर ब्लैकमेल कर सकते हैं। आप खास मेरे ही पास क्यों आई? क्योंकि मुझे लगता है कि इस सिलसिले की आपको कोई वाकफियत है। कैसे लगता है? पेपर में मोनिका और जूली नाम की दो कॉल गर्ल्स के बारे में छपा है। जूली का कत्ल हो गया है, मोनिका गायब है और इस केस से आपका संबंध बताया जा रहा है। और मिस्टर कोहली, उन गंदी तस्वीरों में साहब के साथ जो लड़की थी वो मोनिका थी। आई सी। मैंने सिगरेट का एक लंबा कश लगाया। अगर मैं आपके हिस्सा साहब के तमाम नेगेटिव उन्हें वापस दिलवा दूं तो मुझे क्या मिलेगा? मैं आपको मुंह मांगी रकम दिलवाने का इंतजाम कर सकती हूँ। फिर भी एक लाख, दो लाख, पांच लाख। बस बस, मैं जल्दी से बोला, मैं दौलत के रोब से थर्राया जा रहा हूँ। मन ही मन मैं राकेश की विधवा माँ का ख्याल कर रहा था। घर का इकलौता रिजक कमाने वाला मर गया था। बेचारी की जिंदगी पता नहीं कैसे कटने वाली थी। तो फिर क्या जवाब है आपका? उसने आशापूर्ण स्वर में पूछा। आपके साहब के पास एक हफ्ते का वक्त है, मैं बोला।
अब पांच दिन का, वे बोली, दो दिन गुजर चुके हैं। ओके, पांच दिन सही, मैं पूरी कोशिश करूंगा कि इतने अरसे में कोई तसल्ली बख्श नतीजा निकल आए। अगर मैं कुछ ना कर सका तो फंसे तो आपके साहब हुए ही हैं। मिस्टर कोहली, मेरा दिल गवाही दे रहा है कि आप जरूर कुछ करामातमंद काम करके दिखाएंगे। जर्रा नवाजी का शुक्रिया। फिर उसने मुझे अपना और अहमद खान का कार्ड दिया। उस पर दोनों के पते और टेलीफोन नंबर लिखे हुए थे। उसने मुझे जबरन मुझे एक और चीज दी, दो हजार रुपए। फिर वह कार से निकली और अपनी कार में जा बैठी। अगले ही क्षण उसकी कार वहां से भाग निकली। मैंने एक नया सिगरेट सुलगा लिया और सोचने लगा, मोनिका के पैकेट में अहमद खान के नेगेटिवों वाला लिफाफा भी था। मैं बड़ी आसानी से उनमें से वह लिफाफा निकालकर अहमद खान को सौंप सकता था और उससे राकेश की मां के लिए एक मोटी रकम हासिल कर सकता था। लेकिन कहानी यहीं तो खत्म नहीं हो जाती थी। मैंने राकेश के हत्यारे को तलाश करना था। मैंने अपने आप को बेगुनाह साबित करना था, लेकिन राकेश की हत्या तो मुमकिन था कि जवाहर सिंह ने की हो और वह तो खुद ही मर चुका था। जवाहर सिंह निश्चय ही रमेश मल्होत्रा का आदमी था। राकेश की हत्या अड़तीस कैलिबर के रिवॉल्वर से हुई थी। अगर वह रिवॉल्वर रमेश मल्होत्रा के पास बरामद हो जाए तो वह उस कत्ल में फंस सकता था और मुझे तसल्ली हो सकती थी कि मैंने राकेश की मौत का बदला लेने के लिए कुछ किया था। मैंने कार स्टार्ट की और सुंदर नगर पहुंचा। मैं रमेश मल्होत्रा की कोठी से थोड़ी दूर ही अपनी कार खड़ी करके पैदल आगे बढ़ा। कोठी सुनसान पड़ी थी। मैं कोठी के पिछवाड़े पहुंचा और दीवार फांद कर भीतर दाखिल हो गया। मैंने पिछवाड़े का दरवाजा टटोला, वह बंद था। मैंने खिड़कियां चेक की, सब बंद थी। पिछली बार जब मैं वहां आया था तो मुझे वहां केवल मार्था मिली थी, उसके अलावा कोठी में कोई नहीं था। अब मार्था और रमेश मल्होत्रा दोनों को मैं तुगलकाबाद में बांधकर छोड़ आया था। इस लिहाज से कोठी खाली होनी चाहिए थी। फिर मुझे रमेश मल्होत्रा के दीपचंद नाम के उस नौकर का ख्याल आया जिसने मेरी टेलीफोन कॉल का जवाब दिया था। पहली बार तो वह कोठी में नहीं था, इस बार अगर वह भीतर था तो बखेड़ा खड़ा कर सकता था, लेकिन उसके मुझे वहां ना ही होने की ज्यादा संभावना दिखाई दे रही थी और कोठी में घुसने का वैसा बढ़िया मौका मुझे दोबारा नहीं मिलने वाला था। मैंने एक खिड़की का एक शीशा तोड़ दिया और सांस रोके प्रतीक्षा करने लगा। शीशा टूटने की आवाज की कोई प्रतिक्रिया सामने ना आई। मैंने टूटे शीशे के भीतर हाथ डालकर चिटकनी खोली। फिर मैं चौखट पर चढ़ गया और भीतर कूद गया। अपने पीछे मैंने खिड़की बंद कर दी। मैंने देखा जिस कमरे की खिड़की से मैं भीतर दाखिल हुआ था
वह एक बेडरूम था। वहां से शुरू होकर मैंने सारे फ्लोर की तलाशी ली। मुझे वहां ना कोई रिवॉल्वर मिली और ना कोई और दिलचस्पी के काबिल चीज। फिर एक अलमारी में से मुझे एक लिफाफा मिला जिसमें सौ सौ के नोटों को सूरत में बीस हजार रुपए मौजूद थे। मैंने वह लिफाफा अपनी जेब में डाल लिया। फिर मेरा ध्यान ड्राइंग रूम के एक कोने में बने एक खूबसूरत बार की तरफ गया। उसमें मदिरा की विभिन्न विलायती बोतलों के बीच रखी मुझे हेनेसी की एक बोतल दिखाई दी। हेनेसी का मैंने बहुत नाम सुना था। मेरा बड़ा दिल था मैं कभी वह मदिरा पीऊं, लेकिन उसकी एक बोतल साढ़े सात सौ रुपए की आती थी, इसलिए उसे खरीदना मेरे बस की बात नहीं थी। उसी क्षण मैं हेनेसी का जायका लेने का लोभ सवर्ण ना कर सका। मैं बार के पीछे पहुंचा। मैंने हेनेसी की बोतल निकाल ली। बोतल अभी खोली नहीं गई थी। मैंने बोतल की सील तोड़ी और बार काउंटर के नीचे पड़े बेशुमार गिलासों में से एक गिलास उठाया। मैंने वह गिलास मदिरा से आधा भर लिया और उसकी एक चुस्की ली। बार काउंटर पर एक टेलीफोन रखा था। उस टेलीफोन के बगल में लेटर पैड पड़ा था, जिसके ऊपर के पृष्ठ पर दो टेलीफोन नंबर लिखे हुए थे। मैंने लेटर पैड का वह पृष्ठ फाड़ लिया और उसे दोहरा करके अपनी जेब में रख लिया। लाजवाब चीज थी। उसके पेट से टकराते ही फौरन जिस्म में गर्मी की लहर दौड़ गई। आनंद आ गया। मैंने एक घूंट और पिया। तभी मुझे ख्याल आया कि रिवॉल्वर की तलाश में मैंने हर जगह की तलाशी ली थी, लेकिन बार की तलाशी नहीं ली थी। मैंने पीछे कैबिनेट में रखी विस्की की बेशुमार बोतलों के पीछे हाथ डाला। मेरे हाथ एक रिवॉल्वर से भी ज्यादा जोरदार चीज लगी। वह एक शॉर्ट गन थी जिसकी लंबी नाल काट दी गई थी। मुझे जूली का परखच्चे उड़ा चेहरा याद आया। जरूर इसी शॉर्ट गन से उसकी हत्या हुई थी। नाल कटी होने की वजह से उसमें से गोली इस ढंग से चली थी कि उसके चेहरे के परखच्चे उड़ा कर रख दिए थे। लेकिन एकाएक मुझे उषा की बताई एक बात याद आई। वो तो कहती थी कि एक शॉटगन पुलिस ने मेरे ऑफिस से बरामद की थी और जूली की हत्या उससे हुई थी। जरूर वह शॉटगन प्लान थी जो मुझे फंसाने के लिए मेरे ऑफिस में रखी गई थी। हत्या निश्चय ही इस शॉटगन से हुई थी जो मैंने अब बरामद की थी। उसकी कटी हुई नाल अपनी कहानी आप कह रही थी। तभी सामने वाले दरवाजे के ताले में चाबी फिरने की आवाज आई। मैंने अपना हेनेसी का गिलास खाली किया और शॉटगन हाथ में लिए बार के पीछे से बाहर निकल आया। दरवाजा खुला। मैंने शॉटगन उसके सामने तान दी। दरवाजे से भीतर कदम रखने वाला आदमी सब इंस्पेक्टर यादव था।
उसके सिर पर उस वक्त भी पट्टी बंधी हुई थी। अपने पीछे दरवाजा बंद करके जब वह घूमा तो उसकी निगाह मुझ पर पड़ी। उसके चेहरे पर भारी हैरानी के भाव उभरे। मुझे उम्मीद नहीं थी, मैं बोला, कि तुम मुझे यहाँ दिखाई दोगे। मुझे भी, वह बोला, ये शॉटगन मुझे दो। मैं केवल मुस्कुराया। कोहली, वह बोला, अगर अपनी खैरियत चाहते हो तो ये शॉटगन मुझे दो। तुम अपनी खैरियत की फिक्र करो बेटा, तुम्हारे जैसे पुलिसिए की औकात का और हकीकत का अब मुझे अच्छा अंदाजा है। क्या बक रहे हो? तुम दरवाजे के ताले को चाबी लगाकर भीतर घुसे हो। रमेश मल्होत्रा की कोठी की चाबी का एक मामूली सब इंस्पेक्टर के पास क्या काम? तुम पुलिस के नौकर हो या रमेश मल्होत्रा के? मैं यहाँ तफ्तीश के लिए आया हूँ। किस बात की तफ्तीश के लिए? इस कोठी के मालिक और उसकी सहयोगिनी के कत्ल की तफ्तीश के लिए। क्या? मैं बुरी तरह चौंका। हो गए ना होश फाख्ता? तुम्हारी जानकारी के लिए रमेश मल्होत्रा और मार्था जोन्स का कत्ल हो गया है। पुलिस ने उनकी लाशें बरामद की थी तो उनके हाथ पांव बंधे हुए थे और उनकी कनपटियों में गोली के सुराग दिखाई दे रहे थे। मैं सन्नाटे में आ गया। तब तक यादव आगे बढ़ आया था। एकाएक उसने मुझ पर छलांग लगा दी। मैंने शॉटगन को डंडे की तरह घुमाया, वह उसकी कनपटी से टकराई। वह फौरन कटे वृक्ष की तरह फर्श पर बिछे कालीन पर ढेर हो गया। मैंने शॉटगन उसके ऊपर फेंक दी और वहां से बाहर निकल आया। एक बात की मुझे गारंटी थी, सब इंस्पेक्टर यादव रमेश मल्होत्रा और मार्था जोन्स के कत्ल के बारे में सच बोलता हो सकता था, लेकिन वहां वह केस की तफ्तीश के लिए नहीं आया था। तफ्तीश के लिए हत प्राण के घर पर वो अकेला नहीं आ सकता था। बाद में मुझे मालूम हुआ कि रमेश मल्होत्रा और मार्था जोन्स की लाशें तुगलकाबाद के उसी मकान में पाई गई थी जहां मैं उन्हें पिछली रात बंधा छोड़कर आया था। मेडिकल रिपोर्ट के अनुसार उनका कत्ल आधी रात के आसपास हुआ था। घटनास्थल पर लाशों के पास एक रिवॉल्वर पड़ी थी जिस पर किसी प्रकार के उंगलियों के निशान नहीं थे, लेकिन उसका रजिस्ट्रेशन नंबर चेक करने पर मालूम हुआ था कि वह रिवॉल्वर रमेश मल्होत्रा की मलकियत थी। मैं कालकाजी पहुंचा। उषा जाग चुकी थी, लेकिन मोनिका उस वक्त भी गहरी नींद में थी। तुम कहाँ चले गए थे? वे तीखे स्वर में बोली। क्यों? हड़बड़ा गया। क्या हुआ? अभी थोड़ी देर पहले यहाँ एक आदमी घुस आया था। उसने चेहरे पर नकाब चढ़ाई हुई थी और हाथ में रिवॉल्वर थामी हुई थी। उसने सारे फ्लैट की बुरी तरह से तलाशी ली थी। मैंने चारों ओर निगाह फिराई। यहाँ की हालत से लगता तो नहीं, मैं बोला। मैंने अभी सब चीजें करीने से अपनी जगह पर उठाकर रखी है।
लेकिन वह आदमी कौन था? क्या पता कौन था? मैंने कहा ना, उसने चेहरे पर नकाब चढ़ाया हुआ था। लेकिन वो चाहता क्या था? कुछ तो बोला होगा वो। तुमने आवाज़ तो सुनी होगी उसकी। क्या वह वही आवाज़ थी जिसने तुम्हें टेलीफोन पर तुगलकाबाज वाले कमरे, मकान के बारे में बताया था? तौबा, इतने सवाल एक साथ? जवाब दो। मैंने उसकी आवाज़ सुनी थी। वह तो आवाज़ नहीं थी जो मैंने पहले टेलीफोन पर सुनी थी। मुझे लगा था कि वह जानबूझकर आवाज़ बदलकर बोल रहा था। कद और काठी में कैसा था वो? खूब लंबा चौड़ा और उसके सिर के बाल भूरे थे। वे चाहता क्या था? मैंने फिर पूछा। किसी पैकेट के बारे में पूछ रहा था। मैंने उसे कह दिया था कि मैं किसी पैकेट के बारे में नहीं जानती थी। फिर उसने सारे फ्लैट की बड़ी बारीकी से तलाशी ली थी। उसे मिला कुछ नहीं क्या? क्या मिलता? मैं खामोश रहा। तुमने उस पैकेट से अभी तक पीछा छुड़ाया या नहीं? मैंने उत्तर नहीं दिया। ठीक है, भाड़ में जाओ, मुझे क्या? फिर शुरुआत कर रही हो? मैं कोई शुरुआत नहीं कर रही, लेकिन मुझे तुम्हारी उस बेहुदी जिद का बड़ा अफसोस है, जिसकी वजह से तुम्हारे लिए मेरे से ज़्यादा महत्वपूर्ण वह पैकेट हो उठा है। कैसी अजीब बात है कि जो आदमी मुझे अपनी जीवन संगिनी बनाना चाहता है, वे अपनी कोई बात मेरे साथ शेयर नहीं करना चाहता। कभी कभी तो मुझे शक होने लगता है कि तुम मुझसे मोहब्बत करते हो या नहीं। ऐसा ना कहो उषा, मैं तनिक भर राय स्वर में बोला, मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ, लेकिन मुझे तुम्हारी एक बात से, सिर्फ़ एक बात से ऐतराज है। किस बात से? मैं एक खुद मुख्तार, बालिग इंसान हूँ और मैं ऐसा बने रहना चाहता हूँ, लेकिन तुम मुझे उंगली पकड़कर चलाना चाहती हो। तुम तो मुझे छींकना और खांसना तक सिखाना चाहती हो। मुझे एक बालिग आदमी को बीवी चाहिए, एक अपाहिज बच्चे को माँ नहीं चाहिए। सुधीर, उषा पैकेट का तुम हज़ार बार ज़िक्र कर चुकी हो, ऐसे ज़िक्र कर चुकी हो जैसे उसे तुम मुझसे हासिल कर लोगी तो मेरे खिलाफ कोई बहुत बड़ी जंग जीत लोगी। उस पैकेट के बारे में जब तुमने एक बार मुझे राय दी थी तो उतना ही काफ़ी था। वही बात तुम बार बार ना दोहराती तो शायद वह पैकेट दरिया में फेंकने के लिए मैं दे देता। लेकिन तुमने क्योंकि अपनी जिद नहीं छोड़ी, इसलिए मैं भी अपनी जिद पर कायम रहा। तुमने तो मुझे यहाँ तक कह दिया था कि अब तुम्हारा मेरा रिश्ता खत्म। वो तो गुस्से में मेरे मुँह से निकल गया था। वह बोली, वह रोने लगी। मैंने उसे अपनी बाहों में ले लिया। मैंने बड़े प्यार से उसके आँसू पोंछे और उसके होंठ चूमे। वह कसकर मेरे साथ लिपट गई। मैंने उसे अपनी बाहों में उठा लिया और ड्राइंग रूम के एक कोने में लगे दीवान की ओर बढ़ा।
मोनिका जाग जाएगी, वह मेरे कान में बुदबुदाई। मैंने उसे दीवान पर लिटा दिया और धीरे से बेडरूम का दरवाजा बाहर से बंद कर आया। मैं वापस उषा के पास पहुंचा। उषा ने मुझे अपनी बाहों में ले लिया और लता की तरह मेरे साथ लिपट गई। मैं भी उसमें आत्मसात होने की कोशिश करने लगा। फिर पता नहीं कब उसके आगोश में ही मुझे नींद आ गई। सारी रात सोया जो नहीं था मैं। एक बजे मेरी नींद खुली। उषा मेरे लिए एक चिट लिखकर छोड़ गई थी कि वे ऑफिस जा रही थी। मैंने देखा जाती बार वे बेडरूम का दरवाजा खोल गई थी। मैंने भीतर झांका तो पाया मोनिका अभी सोई पड़ी थी। मैं शौचालय पहुंचा। मैंने पानी की टंकी का ढक्कन उठाया। पैकेट ढक्कन के नीचे अपने स्थान पर मौजूद था। मैंने बड़ी राहत महसूस की। फिर मैं बाथरूम में गया और ठंडे पानी से नहाया। तौलिया लपेटे में बाहर निकला। कौन है? तभी मुझे मोनिका की आवाज सुनाई दी। मैं मैं बोला, यहाँ आओ। मैं बेडरूम के दरवाजे पर पहुंचा। मैंने देखा वे जाग चुकी थी और पलंग पर बैठी हुई थी। मेरे देखते देखते उसने दोनों बाहें ऊपर उठाकर बड़ी तौबा शिकन अंगड़ाई ली। मेरे होंठ सूखने लगे। उषा कहाँ है? उसने पूछा। वो तो ऑफिस गई है। तुम चौखट पर ही क्यों खड़े हो? पास आओ ना। उसकी आवाज में जो निमंत्रण था वे मुझसे छुपा ना रहा, लेकिन उषा के घर में उसी के पलंग पर किसी दूसरी औरत के साथ हम बिस्तर होने की बात मुझे नहीं जची। मैं अभी हाजिर हुआ, मैं बोला। मैं चौखट से हटा, मैंने कपड़े पहने और वापस बेडरूम में आया। उसने आहत भाव से मेरी तरफ देखा। मैं उसके समीप पलंग पर बैठ गया। सुधीर, वह आर्द्र स्वर में बोली, तुम मुझसे नफरत करते हो ना? ये किसने कहा? मैं हैरानी से बोला। हर बात कहनी नहीं पड़ती। मैं भी इस भेजे में अक्ल रखती हूँ। बहुत सी बातें मैं बिना कहे भी समझ सकती हूँ। मुझे मालूम था उसका इशारा किस तरफ था। मैं हूं ही नफरत के काबिल, वह बोली। कॉल गर्ल जो ठहरी मैं। मोनिका, उल्टी सीधी बातें मत करो। तुम नफरत कर सकते हो मुझसे, लेकिन एक बात मैं फिर भी बताना चाहती हूँ तुम्हें। क्या? मुझे तुमसे मोहब्बत है। जह नसीब, अब तुम मेरा मजाक उड़ाने की कोशिश कर रहे हो? हरगिज नहीं सुधीर, मैं तुम्हारे लिए कुछ भी कर सकती हूँ। सच कह रही हो? क्रॉस माय हार्ट, मैं तुम्हारे लिए जान दे सकती हूँ। जान मत दो, उससे छोटा काम करो। क्या? मुझे अपने पैकेट की कहानी सुनाओ। ये तुम्हारे हाथ कहाँ से लगा? तुम क्या करना चाहती थी उसका? मदन लाल इस तस्वीर में कहाँ फिट होता है? और उन बीस हजार रुपयों का तुमने क्या किया जो तुमने अहमद खान से हासिल किए थे?
आखिरी सवाल पर उसके चेहरे पर असमंजस के भाव उभरे। मैंने अहमद खान से बीस हजार रुपए हासिल किए, वह हैरानी से बोली। क्या नहीं किए? और अहमद खान है कौन? क्या तुम नहीं जानती? मैं किसी अहमद खान को नहीं जानती। वे तुम्हारा एक ग्राहक रह चुका है। फिर तो मेरा उसको जानने का सवाल ही नहीं पैदा होता। मैंने आज तक अपने किसी ग्राहक से उसका नाम नहीं पूछा। वह मुझे सच बोलती लगी। खैर छोड़ो, मैं बोला, तुम पैकेट की बात करो और ये भी बताओ कि तुम्हारे जैसी शानदार लड़की कॉल गर्ल कैसे बन गई। उसके होंठों पर एक विद्रूपपूर्ण मुस्कुराहट आई। मैं शानदार हूँ इसलिए तो कॉल गर्ल हूँ। मामूली होती तो कोठे की रंडी होती। मार्था की एक हजार रुपए रात वाली कॉल गर्ल बनने के लिए शानदार होना तो इंतहाई जरूरी होता है। यानी कि पैसे के लालच ने तुम्हें कॉल गर्ल बनाया, यही समझ लो। सुधीर, मैं अपनी किसी विपत्ति की दास्तान सुनकर तुम्हारी हमदर्दी हासिल नहीं करना चाहती। मेरे कॉल गर्ल होने के पीछे किन्हीं भूखे मरते भाई बहनों की, किसी बीमार माँ, किसी सूदखोर महाजन के कर्जे की या किसी ऐसी ही मजबूरी की कोई दुख भरी कहानी नहीं है। मैं जो कुछ हूँ अपनी मर्जी से हूँ। मुझे अच्छा खाने का, अच्छा पहनने का और ऐश की जिंदगी गुजारने का शौक था और मुझ जैसी गरीब लड़की के ऐसे शौक पतन के गर्त में गिरे बिना पूरे नहीं हो सकते थे। मैंने अपने अंजाम को पूरी तरह से सोच समझकर इस धंधे में कदम रखा था। शादी करके किसी क्लर्क, चपरासी की रोटियां पकाने, बर्तन मांजने, कपड़े धोने और उसके बच्चे पैदा करने के इज्जतदार कामों के मुकाबले में कॉल गर्ल बनने के पतित काम को तरजीह दी थी मैंने। मुझे अपनी जिंदगी से कोई शिकायत नहीं। मैंने सिर्फ इतना किया है कि जो चीज अच्छे घरों की शरीफ जादियां मुफ्त में बांटती हैं, उसकी मैंने उजरत हासिल करने की कोशिश की है। मार्था तक तुम पहुंची कैसे? मैंने पूछा। मदन लाल ने पहुंचाया। मदन लाल मुझे और मेरी महत्वाकांक्षाओं को बहुत पुराना जानता था। आई सी। कॉल गर्ल के धंधे से मुझे पैसा हासिल हुआ, लेकिन जिल्लत और रुसवाई भी कम हासिल नहीं हुई। पुलिस द्वारा गिरफ्तार हो जाने पर अदालत में पेश किए जाने की जलालत तक मुझे गवारा करनी पड़ी, लेकिन दौलत का लालच मुझ पर ऐसा हावी हो चुका था कि ये नामुराद धंधा मैं छोड़ भी नहीं सकती थी।
तुम्हें ये मालूम था कि मार्था की हर कॉल गर्ल की उसके ग्राहक के साथ होने वाली रीति क्रियाओं की गुप्त रूप से तस्वीरें खींची जाती थी?
पहले नहीं मालूम था, लेकिन बाद में मालूम हो गया था। ये भी मालूम हुआ था कि वैसी तस्वीरें मेरी भी खींची जा चुकी थी। मेरा बहुत खून खोला था, लेकिन मैं कर क्या सकती थी? तस्वीरें खींचता कौन था? रमेश मल्होत्रा। तुम उषा को कैसे जानती हो? मैं पहले यहीं कालकाजी में उषा के पड़ोस में रहती थी। उषा को मालूम है कि वास्तव में तुम क्या हो? जब तक यहाँ मैं उषा के पड़ोस में रहती थी, तब तक उसे कुछ मालूम नहीं था, लेकिन पड़ोस छोड़ने के बाद मालूम हो गया था। कैसे? लोग बातें बनाने लगे थे। यहाँ के लोगों ने मुझे गरीबी में देखा था। मुझे एकाएक ऐश करती देखकर वे अपनी अटकलें लगाने लगे। कुछ लोग तो मुझे पीछे से आवाजें तक कसने लगे कि मैं कॉल गर्ल थी, इसलिए मैंने ये जगह छोड़ दी थी। मेरी जगह छोड़ने के बाद ही उषा को मालूम हुआ था कि असल में मैं क्या थी। ये उषा की महानता है कि असलियत मालूम हो जाने के बावजूद भी उसने मेरी दोस्ती नहीं छोड़ी, वरना वह ये कहकर मुझे कभी कतरा सकती थी कि उसे डर था कि मेरे साथ देखी जाने पर लोग उसे भी कॉल गर्ल ना समझ बैठे। नेगेटिवों के पैकेट के बारे में मालूम कैसे हुआ तुम्हें? मदन लाल ने बताया था। उसी के कहने पर वह पैकेट मैंने रमेश मल्होत्रा के पास से चुराया था। रमेश मल्होत्रा मुझे पसंद करता था और मार्था को अक्सर कहा करता था कि वह उसे मेरे संसर्ग का मौका दे। मार्था बात को हंसी में उड़ा दिया करती थी। मदन लाल से बात होने के बाद मैंने रमेश मल्होत्रा को लिफ्ट देनी शुरू कर दी। एक रात उसने मुझे अपनी कोठी पर बुलाया। मैंने ये बात मदन लाल को बताई। मदन लाल ने मुझे उस पैकेट के बारे में बताया जो रमेश मल्होत्रा के पास था और मुझे बेहोशी की दवा की एक गोली दी। उस रात मैं रमेश मल्होत्रा के यहाँ गई। वह बहुत खुश हुआ। मैंने उसे पूरी मनमानी करने दी, बल्कि उसे खुला खेलने के लिए उकसाया। उस रात शराब और शबाब का भरपूर आनंद लिया उसने, लेकिन तभी ऊपर से मार्था आ गई। उसने हमें रंगे हाथों पकड़ लिया और बहुत कोहराम मचाया। क्यों? तुम्हें नहीं मालूम? क्या मार्था रमेश मल्होत्रा की बीवी है? अच्छा, हाँ, यानी कि दूसरी औरतों के मर्दों को बेवफाई करने के लिए प्रेरित करने वाली औरत अपने मर्द की बेवफाई बर्दाश्त ना कर सकी, यही समझ लो। फिर आगे? रमेश मल्होत्रा उस वक्त नशे में था। गुस्से में आकर उसने मार्था को खूब पीटा। मार्था रोती धोती वहां से चली गई। तब मैंने भय प्रकट किया कि मार्था कहीं मेरे लिए कोई मुसीबत ना खड़ी करे। उसने मुझे आश्वासन दिया कि मार्था ऐसा नहीं कर सकती थी। मैंने पूछा, क्या गारंटी थी? तब उसने बताया कि वास्तव में मार्था उसकी बीवी थी, लेकिन ये बात कोई नहीं जानता था।
आई सी। फिर मैंने नेगेटिवों का जिक्र छेड़ा। मैंने कहा, मैं अपनी आंखों से देखना चाहती थी कि उन नेगेटिवों में मैं थी और किसके साथ थी। तब तक वह नशे में धुत हो चुका था। वह नेगेटिवों वाला पैकेट निकाल लाया। तब मैंने उसकी शराब में बेहोशी की दवा की गोली मिला दी और फिर उसकी चेतना लुप्त होते ही मैं वो पैकेट लेकर वहां से भाग निकली। तुमने वह पैकेट लाकर मदन लाल को क्यों नहीं दिया? दे ही देती तो अच्छा था, वह उदास स्वर में बोली, क्योंकि फिर ये सारा बखेड़ा ना होता। लेकिन मुझे लालच आ गया था। मैंने सोचा, खतरा तो सारा मैंने मोल लिया था। बाद में रमेश मल्होत्रा भी मेरे ही पीछे पड़ने वाला था, फिर मैं ही उस पैकेट का फायदा क्यों ना उठाऊं। मुझे मालामाल हो जाने के लिए हाथ में आया बड़ा सुनहरा मौका लग रहा था और मेरा ख्याल था कि जब तक पैकेट मेरे पास सुरक्षित था तब तक मैं भी सुरक्षित थी। फिर जब मैंने अपने गेस्ट हाउस में वापस पहुंची तो जूली ने मुझे बताया कि कोई मेरी तलाश में पहले ही वहां चक्कर लगा गया था। मैं डर गई। मैं वहां ठहरने के स्थान पर एक होटल में चली गई। फिर सुबह होते ही मैंने उषा को फोन किया। उसने मुझे तुम्हारे बारे में बताया, बाकी तुम जानते ही हो। बाकी मैं जानता था, लेकिन अभी भी कई सवाल मेरे जहन में उभर रहे हैं। जूली के कत्ल की पुलिस में खबर तुमने दी थी? मैंने पूछा। हाँ, वे बोली, मैंने खास तौर से उन्हें बताया था कि मरने वाली का नाम मोनिका था। मैं चाहती थी कि जूली की जगह वास्तव में मुझे मरा समझ लिया जाए और उन लोगों से मेरा पीछा छूट जाए जो मेरे खून के प्यासे हो रहे थे। लेकिन अफसोस है कि वह तिगड़म ज्यादा देर चली नहीं। तुम किसी भूरे बालों वाले लंबे चौड़े आदमी को जानती हो? नहीं। उषा कहती है कि ऐसा एक आदमी पिछली रात को मेरी गैर हाजिरी में यहाँ घुस आया था और उसने फ्लैट के चप्पे चप्पे की तलाशी ली थी। मुझे ऐसे किसी आदमी की खबर नहीं। कम से कम वह इस कमरे में नहीं आया था। आया होता तो मेरी नींद जरूर खुल जाती। अगर उसने यहाँ के चप्पे चप्पे की तलाशी ली होती तो ये कैसे हो सकता था कि मेरी नींद ना खुलती और मुझे उसकी खबर ना लगी। मैं सोचने लगा, लेकिन सुधीर, इस बेडरूम का एक एक कोना खुदरा टटोलते मैंने उषा को देखा था। उषा को? हाँ, वे मेरे पलंग के नीचे बिस्तर को टटोल रही थी तो एकाएक मेरी नींद खुल गई थी। उस भूरे बालों वाले आदमी के पास रिवॉल्वर थी। शायद वह कहीं छुपकर खड़ा हो गया हो और उसने यहाँ की तलाशी के लिए उषा को मजबूर किया हो।
हाँ, ये हो सकता है, उसने स्वीकार किया, लेकिन मैं आश्वस्त ना हुआ। मैं चांदनी चौक पहुंचा। वहां भागीरथ पैलेस का एक कम से कम सौ साल पुरानी इमारत में अहमद खान का डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी का दफ्तर था। इमारत जितनी पुरानी थी, दफ्तर उतना ही आधुनिक था। एक चपड़ासी मुझे मिस कोमल जरीवाला के पास छोड़ गया। फिर वह मुझे अहमद खान के वातानुकूलित दफ्तर में ले आई। अहमद खान मेरी उम्मीद से बहुत कम उम्र का आदमी निकला। वह पैंतालीस से ज्यादा तो हरगिज नहीं था। वह एक शानदार सूट पहने था और उसकी टाई में बहुत कीमती हीरा चमक रहा था। मिस जरीवाला ने उसे मेरा परिचय दिया। उसने उठकर मुझसे हाथ मिलाया और फिर अपने सामने एक कुर्सी पर बैठने के लिए कहा। मैं बैठ गया। मिस जरीवाला एक दक्ष सेक्रेटरी की तरह एक और खड़ी रही। आपकी सेक्रेटरी ने मुझे आपकी समस्या के बारे में बताया है, मैं बोला। इस संदर्भ में मैं आपसे एक आध सवाल पूछना चाहता हूँ। मिस्टर कोहली, वह बड़े रौब से बोला, मामला साफ है, मुझे ब्लैकमेल किया जा रहा है। जिस चीज के दम पर मुझे ब्लैकमेल किया जा रहा है वह मैं किसी भी कीमत पर वापस हासिल करना चाहता हूँ। मेरी समझ में नहीं आता कि मैंने और क्या बताना है आपको। वेरी गुड, मैं कुर्सी से उठ खड़ा हुआ। फिलहाल मैं रुखसत होता हूँ, जब आपकी समझ में आ जाए तो खबर कर दीजिएगा। वह हड़बड़ाया। मैं आपका मतलब नहीं समझा, वह बोला। और मैं आपका मतलब नहीं समझा। मैं आपसे आप ही के हित में एक आध सवाल पूछना चाहता हूँ और आपने सवाल सुने बिना ही फैसला कर लिया है कि उनका जवाब देना आपके लिए जरूरी नहीं। इसका मतलब ये हुआ कि मैं पागल हूँ जो पंद्रह मील से चलकर आपके काम की खातिर आपके पास आया हूँ। बैठिए, इस बार वह नम्र स्वर में बोला। मैं बैठ गया। I am sorry. Never mind, मैं बोला। मिस्टर खान, आपकी जानकारी के लिए आपकी उन तस्वीरों और आप जैसे लोगों की तस्वीरों के एक पैकेट की वजह से मेरे एक अजीज दोस्त का कत्ल हो गया है। उसके नेगेटिव वापस हासिल करने से भी ज्यादा जरूरी काम मेरे लिए अपने दोस्त के कातिल का पता लगाना है और मेरी निगाह में मेरे दोस्त के कत्ल के लिए आप जैसा ब्लैकमेल का कोई शिकार भी जिम्मेदार हो सकता है। क्या तुम मुझ पर कत्ल का इल्जाम लगा रहे हो? वह भड़क कर बोला। ये भी एक सवाल है जो मैं आपसे पूछना चाहता हूँ। उन नेगेटिवों को वापस हासिल करने की खातिर क्या आप कत्ल कर सकते हैं?
मैं? और ताव खाने से कोई फ़ायदा नहीं होगा। जो बात शांति से की जाए, वही अच्छी होती है। वह कसमसाया। उसने बेचैनी से कुर्सी पर पहलू बदला। वे नेगेटिव मुझे तबाह कर सकते हैं, अंत में वह बोला। उनको हासिल करने की खातिर मैं कुछ भी कर सकता हूँ। कत्ल भी, मैं बोला। कत्ल भी, लेकिन कत्ल मैंने नहीं किया है, क्योंकि मुझे यही पता नहीं है कि मुझे किसका कत्ल करना है। मैं जानता हूँ कि ब्लैकमेलिंग की बीस हज़ार की पहली किश्त मिस जरीवाला चिड़ियाघर में किसे देकर आई थी। इसे जब मैंने कथित ब्लैकमेलर के पास भेजा था तो इसका पीछा करने के लिए मैंने एक आदमी लगा दिया था। मिस जरीवाला के चेहरे पर हैरानी के भाव उभरे। प्रत्यक्षता ये बात उसे नहीं मालूम थी। ये बीस हज़ार रुपए जवाहर सिंह नाम के एक मामूली बदमाश को सौंप कर आई थी। अहमद खान आगे बढ़ा, जो कि रमेश मल्होत्रा नाम के एक आदमी के लिए काम करता था। लेकिन मुझे मालूम है कि रमेश मल्होत्रा और जवाहर सिंह दोनों किसी और के हाथों की कठपुतली है। ब्लैकमेलर कोई और है। कैसे मालूम है? एक तो इसी बात से मालूम है कि मुझे फोन किसी औरत ने किया था। दूसरी बात यह है कि अगर ब्लैकमेलर रमेश मल्होत्रा होता तो अब तक ये सिलसिला खत्म हो जाना चाहिए था। मैंने रेडियो में सुना है कि कल आधी रात को रमेश मल्होत्रा और मार्था जोन्स का कत्ल हो गया है, लेकिन मुझे तो तुम्हारे यहाँ आने से दस मिनट पहले भी ब्लैकमेलर का फोन आया था। उसी औरत का? हाँ। क्या इसी से साबित नहीं होता कि रमेश मल्होत्रा बॉस नहीं था, वे आगे किसी और का मोहरा था? इस बार आपसे कितनी रकम की मांग की गई है? मिस जरीवाला, अहमद खान बोला, कोहली साहब को कॉफी तो पिलवाइए। वे अपने साहब का इशारा समझ गई और चेहरे पर शिकायत के भाव लिए वहां से बाहर निकल गई। बेचारी मेरी वजह से पहले ही बहुत परेशान है, अहमद खान हमदर्दी भरे स्वर में बोला। मैं इसे और परेशान नहीं करना चाहता था। आई सी, मैं असमंजसपूर्ण स्वर में बोला। मिस्टर कोहली, इस बार मुझसे जो मांग की गई है वो कैश की सूरत में नहीं है। इस बार ब्लैकमेलर चाहता है कि रॉक्सी सिनेमा में मेरा जो हिस्सा है वो मैं ब्लैकमेलर के बताए किसी आदमी के नाम कर दूं। इस प्रकार आपको ब्लैकमेलर का पता नहीं लग जाएगा? कैसे लग जाएगा? वे आदमी कोई भी हो सकता है। उसको पकड़ लेने से या पकड़वा देने से मुझे नेगेटिव तो हासिल होंगे नहीं। उल्टे ब्लैकमेलर खफा होकर कोई गलत मुझे तबाह कर देने वाला कदम उठा सकता है। रॉक्सी सिनेमा में आपका एक तिहाई हिस्सा पैसे के लिहाज से कितना हुआ? कोई चालीस लाख रुपए। मिस जरीवाला को मैंने यही कहा था कि मुझसे चालीस रुपए की मांग की गई थी। उसने आज किस लिए फोन किया था? मुझे ये याद दिलाने के लिए, फैसला करने के लिए मेरे पास चार दिन बाकी रह गए थे।
आपको ये बताया गया है कि अपना हिस्सा आपको किसके नाम करना होगा? नहीं, अभी नहीं। वैसे हाल ही में कभी ऐसी कोई बात उठी थी जिसमें किसी ने रॉक्सी सिनेमा में आपका हिस्सा बेच देने की बात की हो आपसे? वह हिचकिचाया। देखिए, मेरे आपसे दरख्वास्त है कि कुछ छुपाइए नहीं। ऐसे मामलों में मेरे क्लाइंट के लिए मेरा दर्जा एक डॉक्टर जैसा होता है। डॉक्टर से कुछ छुपाना मरीज के हित में नहीं होता है। कैलाश सबरवाल नाम के एक साहब ने, वह बोला, हाल ही में रॉक्सी सिनेमा में मेरे हिस्से में दिलचस्पी दिखाई थी। उसने मुझे दस लाख रुपए की ऑफर भी दी थी, लेकिन ऐसी किसी ऑफर को कबूल कर लेने का मेरे लिए सवाल ही नहीं पैदा होता था। लेकिन अगर उसने ऐसी कोई ऑफर दी थी तो कुछ सोचकर ही दी होगी। क्या पता क्या सोचा था उसने। शायद उसने मुझे कोई काट का उल्लू समझ लिया था, या शायद वह समझता हो कि वह आप पर दबाव डालकर आपसे अपनी कीमत मनवा सकता था। वह खामोश रहा। खान साहब, कोई खामखा ऐसी मूर्खतापूर्ण बात नहीं कर सकता कि वह आपको चालीस लाख के माल के दस लाख रुपए कबूल करने के लिए कहे। उसने मुझे कहा था, वह कठिन स्वर में बोला कि अगर मैं उसकी ऑफर स्वीकार कर लूं तो वह मुझे नेगेटिव दिलवा सकता था। उसने ये नहीं बताया कि नेगेटिवों के बारे में उसे कैसे मालूम था? नहीं, लेकिन ये बात उसने बड़ी गारंटी से कही थी कि वह मेरे नेगेटिव मुझे वापस दिलवा सकता था। कब कही थी? एक हफ्ता पहले। बात साफ थी। उसके बाद ही मदन लाल ने मोनिका को नेगेटिव वाला पैकेट चुराने के लिए तैयार किया था। कैलाश सबरवाल मदन लाल से पैकेट हासिल होने की उम्मीद कर रहा था, इसलिए उसने मदन लाल को ब्लैंक चेक दिया हुआ था ताकि उस पैकेट की वह खुद जो चाहे कीमत लगा ले। मदन लाल की पतों की डायरी में जिन नामों के नीचे लाल स्याही की लकीर खींची हुई थी, उनमें अहमद खान का भी नाम था। अगर अहमद खान के नेगेटिवों में होने की बात मदन लाल को मालूम हो सकती थी तो कैलाश सबरवाल को भी मालूम हो सकती थी। आपने सबरवाल को जवाब क्या दिया था? मैंने पूछा। फिलहाल तो मैंने उसे यही जवाब दिया था कि वह साबित करके दिखाए कि वह मुझे नेगेटिव वापस दिलवा सकता था।
उसके बाद से उसने आपसे संपर्क स्थापित नहीं किया क्या? नहीं खान साहब, वे आपको नेगेटिव वापस नहीं दिलवा सकता। नेगेटिव उसके हाथ निश्चय ही लगने वाले थे, लेकिन दुर्भाग्यवश नहीं लगे। अब अगर कोई आपको नेगेटिव वापस दिलवा सकता है तो वो मैं हूँ। तुम? जी हाँ, मैं उठ खड़ा हुआ। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि कल नेगेटिव आपके पास पहुंच जाएं। आप दो लाख रुपए तैयार रखिएगा। ठीक है। तभी कॉफी आ गई और मुझे दोबारा बैठ जाना पड़ा।
जब तक मैं अहमद खान के पास बैठा रहा था, मैं उसके जवाबों से बड़ा संतुष्ट था, लेकिन वहां से उठकर चले आने के बाद ही मुझे फिर उस पर शक होने लगा था। वह पैसे वाला आदमी था, उसके लिए किसी का कत्ल करवा देना मामूली बात थी, खास तौर से तब जबकि उसकी अपनी गर्दन बुरी तरह फंसी हुई थी। मोनिका की रूममेट जूली, मदनलाल, रमेश मल्होत्रा और मार्था सबके कत्लों के पीछे उसी का हाथ हो सकता था। लेकिन राकेश का कत्ल किस लिए? वे सब लोग तो किसी न किसी रूप में मोनिका के पैकेट से संबंधित थे, लेकिन राकेश का तो उन लोगों से या पैकेट से कोई मतलब नहीं था। फिर राकेश का कत्ल कैसे हो गया? इस बात का मेरे पास कोई जवाब नहीं था। ठीक साढ़े चार बजे मैं दरियागंज पहुंचा। मैंने कार को फ्लोरा होटल के नीचे खड़ा कर दिया और पैदल ही कैलाश सबरवाल के घर की तलाश में आगे बढ़ा। एक दो जनों से पूछने के बाद ही मुझे मालूम हो गया कि वह कहाँ रहता था। मैं उसके फ्लैट वाली इमारत के सामने पहुंचा। कैलाश सबरवाल उस इमारत के ग्राउंड फ्लोर पर रहता था। तभी ग्राउंड फ्लोर का एक दरवाजा खुला और भूरे बालों वाला एक लंबा चौड़ा आदमी बाहर निकला। मुझे उस आदमी का ख्याल आया उषा के कथनानुसार जिसने उसके घर की तलाशी ली थी। मैं फौरन उस आदमी के पीछे हो लिया। वे आदमी तेजी से चल रहा था और रह रहकर पीछे देख रहा था। मुझे लगा कि उसे मालूम था कि मैं उसके पीछे आ रहा था। एकाएक वह और तेज चलने लगा। सुनो, मैंने आवाज लगाई। पहले तो मुझे लगा जैसे वो वहां से भाग निकलने वाला हो, लेकिन फिर वह ठिठक गया। मैं जल्दी से उसके सामने पहुंचा। कौन हो तुम? वह कठोर स्वर में बोला। बंदे को, मैं बोला, सुधीर कोहली कहते हैं। सुधीर कोहली? उसने गौर से मुझे देखा। प्रत्यक्षतः मेरा नाम उसने सुना हुआ था। और आपकी तारीफ? मैंने पूछा। मेरा नाम हवेली राम है, वह बोला। गल्ले के व्यापारी? हाँ। कॉल गर्ल्स के शौकीन? वह कांपने लगा। जरा मेरे साथ आइए। वह मेरे साथ हो लिया। मैं अपनी कार के पास पहुंचा। मैंने कार का दरवाजा खोला और भीतर दाखिल हुआ। हाथ बढ़ाकर मैंने उसकी ओर का दरवाजा खोल दिया। वह भी नर्वस भाव से भीतर आ बैठा। मैंने कार आगे बढ़ाई। जामा मस्जिद वाली सड़क से होता हुआ रिंग रोड पर पहुंचा। ये तुम कहाँ ले जा रहे हो मुझे? एकाएक वह बोला। सैर कराने, मैं बड़े इत्मीनान से बोला। गाड़ी रोको, वह तीखे स्वर में बोला। चुपचाप बैठे रहो, मैंने उसे घुड़का, वरना जान से मार दूंगा।
तुम क्या जान से मारोगे मुझे? वह बोला, मैं खुद ही कार से बाहर छलांग लगा दूंगा। और उसका हाथ दरवाजे के हैंडल की ओर बढ़ा। मैंने घबराकर कार रोक दी। मिस्टर, वह बोला, मैं बहुत परेशान हूँ। अगर तुम मुझे मार डालोगे तो मुझ पर एहसान ही करोगे। हौसला रखो सेठ जी, मैं उसे आश्वासन देता हुआ बोला। तुम मुझे कैसे जानते हो? उसने पूछा। मैं सिर्फ नाम से जानता हूँ आपको, और ये जानता हूँ कि कुछ गंदी तस्वीरों की वजह से आप ब्लैकमेलिंग के शिकार हैं। उसके चेहरे पर हवाइयां उड़ने लगी। आप कत्ल करवाकर बच नहीं सकते, मैंने उसे धमकाया। अरे, मैंने किसका कत्ल करवा दिया? वे घबरा कर बोला। जूली का, मदन लाल का, रमेश मल्होत्रा का, मार्था जोन्स का। और ये लोग हैं कौन? आपने इन लोगों के कत्ल नहीं करवाए? पागल हुए हो? मैं तो खुद मरा पड़ा हूँ। मरा हुआ आदमी क्या कत्ल करवाएगा किसी का? देखिए, अगर आप मुझे सहयोग देंगे तो हो सकता है मैं आपकी कोई मदद कर सकूं। तुम मेरी कोई मदद नहीं कर सकते। मेरी मदद एक ही आदमी कर सकता है। कौन? वो जिसके पास मेरे नेगेटिव हैं। हो सकता है वो शख्स मैं ही हूं। यानी कि तुम ही मुझे ब्लैकमेल कर रहे हो? नहीं, मैं आपको ब्लैकमेल नहीं कर रहा, लेकिन जो कोई भी आपको ब्लैकमेल कर रहा है, नेगेटिव उसके हाथ से निकल चुके हैं और तुम्हारे हाथ लग चुके हैं। वे आशापूर्ण स्वर में बोला। हो सकता है। तो मेरे नेगेटिव मुझे वापस करो मेरे भाई, मैं तुम्हारे पांव पड़ता हूँ। और वे सचमुच ही मेरे पांव पड़ने लगा। अरे हटो, मैं हड़बड़ाकर उसे परे धकेलता हुआ बोला, ये क्या कर रहे हो? वो परे हट गया। आप अभी तक ब्लैकमेल में कितनी रकम अदा कर चुके हैं? मैंने पूछा। साठ हजार रुपए, वह बोला, बीस बीस हजार की तीन किश्तों में। लेकिन तस्वीरों के नेगेटिव आपको वापस नहीं मिले? नहीं। पैसा आप किसको देते थे? रमेश मल्होत्रा के आदमी को। लेकिन नेगेटिवों के मामले में जब उन लोगों ने आपको धोखा दिया तो आपने कोई तो कदम उठाया होगा। मैंने कुछ नहीं किया, मैं कर ही क्या सकता था। लाला, मुझसे झूठ मत बोलो, इस बारे में जो कुछ जानते हो साफ साफ बताओ। एकाएक मेरा स्वर कर्कश हो उठा। मुझसे सच बोलोगे तो फायदा ही उठाओगे। हो सकता है मैं तुम पर मेहरबान हो जाऊं और तुम्हारे नेगेटिव तुम्हें वापस लौटा दूं। अरे ऐसा करो ना, संकट मोचन, वे आर्तनाद करता हुआ बोला। करते क्यों नहीं हो? तुम मुझे नेगेटिव लौटाओ, मैं तुम्हें मुंह मांगी रकम दूंगा। मुझे रकम नहीं चाहिए, मुझे आपका सहयोग चाहिए। कैसा सहयोग? इस मामले में जो कुछ जानते हो मुझे बताओ।
मैं कुछ नहीं जानता। कुछ तो जानते होगे। नहीं, सबरवाल को तो जानते हो? मैं उसे घूरता हुआ बोला, यादव को तो जानते हो? उन नामों की उस पर बड़ी तीखी प्रतिक्रिया हुई। यानी कि तुम जानते हो? वह सिर झुकाए खामोश बैठा रहा। देखो लाला, मैं तुम्हारा दुश्मन नहीं, दोस्त हूँ। मैं तुम्हारी तरफ हूँ। मुझसे कुछ छुपाओ नहीं। मैं तुमसे वादा करता हूँ, मैं अपने हाथ से तुम्हारे नेगेटिव जला दूंगा। सच बताओ, तुम सबरवाल के यहाँ क्या करने गए थे? ये तो गारंटी है कि तुम सबरवाल को जानते हो। मैंने तुम्हें उसके घर से बाहर निकलते अपनी आंखों से देखा था। उसने मुझे फोन करके बुलाया था। नेगेटिव का या ब्लैकमेल का उसने कतई जिक्र नहीं किया था। वह कहने लगा कि वह कोई बहुत बड़ा व्यापार करना चाहता था, जिसके लिए पैसा जुटाने में वह मेरा सहयोग चाहता था। मैंने कह दिया कि मैं सोचूंगा। फिर मैंने उसके बारे में पूछताछ करवाई तो मुझे मालूम हुआ कि वह बड़े संदिग्ध चरित्र वाला आदमी था। उसने मुझे दोबारा फोन किया तो मैंने कह दिया कि मैं उसकी कोई आर्थिक सहायता नहीं कर सकता था। तब उसने नेगेटिवों का जिक्र किया। उसने साफ साफ कहा कि नेगेटिव उसके पास थे। मैं फिर उससे मिलने गया। इस बार उसने अपनी नीयत साफ जाहिर कर दी। वह मुझे ब्लैकमेल करने की कोशिश कर रहा था, लेकिन जो कुछ वह कह रहा था किसी और के इशारे पर कह रहा था। तुम्हें कैसे मालूम? उसने आसिफ अली रोड पर एक ऑफिस बनाया हुआ है। दूसरी बार मैं उससे वहां मिलने गया। मैंने उसे इंटरकॉम पर बगल के कमरे में बैठे किसी शख्स से बात करते सुना था और साफ जाहिर हो रहा था कि वह निर्देश हासिल कर रहा था कि उसने क्या करना था। शायद वह ड्रामा कर रहा हो कि वह किसी से बात कर रहा था, शायद दूसरे कमरे से कोई भी ना रहा हो, शायद वह ऐसा आपको धोखे में रखने के लिए जाहिर कर रहा हो कि उससे ऊपर कोई और भी था। हो सकता है, लेकिन मुझे वह ड्रामा करता नहीं लगा था। फिर आपने उसको फाइनेंस करने की उसकी बात मान ली क्या? हाँ, ना मानता तो और क्या करता। उसने आपको नेगेटिव दिखाए थे? नहीं। नेगेटिवों के बारे में वह झूठ बोलता भी तो हो सकता था। मैंने कहा था, उसने कहा था कि अभी तो बात ही पक्की हुई थी, मेरे पैसा देने से पहले वह मुझे नेगेटिव दिखा देगा और दे भी देगा। पहले जब साठ हजार रुपए आपने रमेश मल्होत्रा को दिए थे, उसने आपको नेगेटिव दिखाए थे? नहीं, लेकिन उसके प्रिंट मुझे दिए थे। इसका मतलब था कि नेगेटिव उसके पास थे।
लेकिन सबरवाल ने आपको प्रिंट भी नहीं दिखाए थे। नहीं, मैंने अभी एक नाम यादव का भी लिया था। आप इस नाम के किसी आदमी को जानते हैं? नहीं, मुझे वह झूठ बोलता लगा। यादव दिल्ली पुलिस के सब इंस्पेक्टर का नाम है। वह खामोश रहा। लाला, तुम झूठ बोल रहे हो, तुम यादव को जानते हो। मैं सब इंस्पेक्टर यादव को जानता हूँ, उसका बाप मेरे साथ स्कूल में पढ़ता था। तुमने यादव के बारे में पहले झूठ क्यों बोला? क्योंकि उसका इन बातों से कोई रिश्ता नहीं था। मैं खामखा उसका नाम ब्लैकमेल के इस बखेड़े में नहीं घसीटना चाहता था। जब आपके यादव के परिवार से ऐसे संबंध थे तो ये बखेड़ा शुरू होने पर आप मदद के लिए यादव के पास क्यों नहीं गए? वो एक पुलिस अधिकारी है, वह केस को बिना दर्ज किए इस मामले में आपकी बहुत मदद कर सकता था। अपनी करतूतों की वजह से मुझे उससे शर्म आती थी। मेरा दोस्त उसका बाप था, वो नहीं। आप कसम खाकर कहते हैं कि आपने ना कोई कत्ल खुद किया है और ना किसी से करवाया है। मैं बजरंग बली की कसम खाकर कहता हूँ कि मेरा किसी कत्ल से कोई रिश्ता नहीं। अब इसी बजरंग बली की कसम खाकर एक और बात का जवाब दीजिए। आप आज सुबह कालकाजी में उषा नागपाल नाम की एक लड़की के घर गए थे क्या? गया था, उसने बड़ी शराफत से स्वीकार किया। क्यों? तुम्हें ढूँढने। मुझे? हाँ, मैंने सबरवाल को किसी को बात बताते सुना था कि नेगेटिवों का पैकेट तुम्हारे अधिकार में था और तुम वहाँ हो सकते थे। फिर आगे? वहाँ तुम तो नहीं थे, लेकिन एक लड़की थी। मेरे पास रिवॉल्वर थी, उसे धमकाकर मैंने घर की तलाशी ली थी। बेडरूम में एक और लड़की लेटी हुई थी, इसलिए बेडरूम की तलाशी मैंने उस लड़की को लेने के लिए कहा था, लेकिन पैकेट हाथ नहीं लगा मेरे। मुझे उषा पर शक करने का अफसोस होने लगा। न जाने क्यों मैं ये समझने लगा कि मेरे पीछे उसके घर में कोई नहीं आया था। क्या मैं उषा से ज्यादा मोनिका पर विश्वास करने लगा था? मैंने अपने आप से सवाल किया। फिर मैंने खुद अपने आप को समझाया कि ऐसी बात नहीं थी। कोई और बात? प्रत्यक्षता मैंने उससे पूछा। उसने इनकार में सिर हिला दिया। मैंने कार को स्टार्ट करके उसे वापस घुमाया। मैंने उसे दरियागंज में उतारा और स्वयं वापस सबरवाल के घर पहुंचा। मैंने कॉल बेल बजाई। लगभग चालीस साल के आदमी ने दरवाजा खोला। वह कुर्ता पजामा पहने था और कंधों के गिर्द गर्म शॉल लपेटे था। मिस्टर सबरवाल? मैंने सवाल किया। हाँ, वह बोला। बंदे को सुधीर कोहली कहते हैं। अरे आओ आओ, वे बड़ी गर्म जोशी से मेरा हाथ थामता हुआ बोला। बड़ी देर की मेहरबान आते आते।
वह मुझे भीतर ड्राइंग रूम में ले आया। उसने मुझे एक सोफे पर बिठाया और स्वयं मेरे सामने बैठ गया। हवेली राम को तुम पहले से जानते थे? उसने मीठे स्वर में बोला, या खामखा ही उसके पीछे लग लिए थे? मैं हैरान हुए बिना ना रह सका। तुम्हारे यहाँ पहुँचते ही हवेली राम यहाँ से बाहर निकला था, वह हंसता हुआ बोला। तुम भी मेरे पास आने के स्थान पर उसके पीछे लग लिए थे। मैंने खिड़की में से सारा नजारा देखा था। ओह, मैं बोला, हवेली राम में ऐसी दिलचस्पी क्यों? मैं यहाँ हवेली राम के बारे में बात करने नहीं आया। ना सही, लेकिन इत्मीनान से तो बैठो, घबरा क्यों रहे हो? कौन घबरा रहा है? तुम और कौन? वैसे तुम्हारा घबराना वाजिब भी है। आखिर पुलिस को खून के इल्जाम में तुम्हारी तलाश है और तुम मुझे गिरफ्तार करवाना चाहते हो। सवाल ही नहीं पैदा होता। तुम हवेली राम के पीछे गए थे तो मुझे मालूम था कि तुम लौटकर यहीं आओगे। अगर मेरा ऐसा कोई इरादा होता तो तुम्हारे लौटने से पहले तुम्हारे स्वागत के लिए मैं पुलिस को बुलाकर रखता। आई सी। विस्की पियोगे? नहीं। क्यों, क्या पीते नहीं हो? पीता हूं, लेकिन इस वक्त मूड नहीं है। और क्या पेश करूं मैं? पानी पिला दो। वह मेरे लिए कैंपा कोला ले आया। तुमने मुझसे ये नहीं पूछा कि मैं यहाँ क्या करने आया हूं? मैं बोला। क्योंकि मुझे बिना पूछे ही मालूम है कि तुम यहाँ क्या करने आए हो, वह बोला। अच्छा, मेरे कान बहुत तेज हैं। पिछली रात को अपने को काला चोर बताकर जिस आदमी ने मुझसे बात की थी उसकी आवाज मैं भूला नहीं हूं और वही आवाज मैं इस वक्त दोबारा सुन रहा हूं। बहुत होशियार हो। छोड़ो, क्या नेगेटिवों का पैकेट वाकई तुम्हारे पास है? हाँ। गुड, उसकी बात तो हम पहले ही तय कर चुके हैं। अच्छा, भूल गए एक लाख रुपए? वो तो कल की कीमत है। क्या मतलब? अब माल का भाव बढ़ गया है भाई साहब। अच्छा, उसने वे बात सुनकर पलक भी न झपकी। अब क्या भाव हो गया है माल का? दो लाख रुपया और और क्या? जानकारी। कैसी जानकारी? तुम्हें वे पैकेट क्यों चाहिए? अगर वे पैकेट तुम्हारे पास है तो इसका जवाब तुम्हें मालूम होना चाहिए। मुझे नहीं मालूम। उस पैकेट में मेरे भी नेगेटिव हैं। तुम ये कहना चाहते हो कि तुम्हें भी ब्लैकमेल किया जा रहा है और वे पैकेट तुम सिर्फ इसलिए चाहते हो ताकि तुम्हारे नेगेटिव तुम्हारे हाथ आ जाए? हाँ। मुझे तुम्हारी बात पर विश्वास नहीं। मुझे तुम शिकार नहीं, शिकारी लग रहे हो। शिकारी रमेश मल्होत्रा था जो कि मुझे ब्लैकमेल कर रहा था। वह तुम्हें ब्लैकमेल कर रहा हो सकता है, लेकिन लगता है कि अब वैसे ही इरादे तुम बनाए हुए हो। तुम एक तीर से दो शिकार करना चाहते हो। तुम कुछ भी समझ सकते हो, मैं तुमसे बहस नहीं करना चाहता।
ब्लैकमेल का तुम्हारा अपना कोई इरादा नहीं किया? नहीं तो सिर्फ अपने ही नेगेटिव क्यों नहीं मांगते? पूरा पैकेट क्यों मांग रहे हो? मैं चाहता हूं कि मेरे साथ साथ उन बाकी लोगों की भी जान सांसद से छूट जाए जिन्हें ब्लैकमेल किया जा रहा है। बड़े ऊंचे ख्याल हैं तुम्हारे, मैं व्यंग्यपूर्ण स्वर में बोला। देखो, जिन लोगों को मेरी वजह से ब्लैकमेलिंग के चंगुल से निजात मिलेगी वो मेरा एहसान मानेंगे और वे सोसाइटी में ऊंचा रुतबा रखते हैं। मैं उन लोगों से बिजनेस के मामले में कई मेहरबानियां हासिल करने की स्थिति में आ जाऊंगा। ये भी तो ब्लैकमेल ही है। ये ब्लैकमेल कैसे हो गई? मैं तुम पर कोई मेहरबानी कर दूं और बदले में तुम मुझ पर कोई मेहरबानी कर दो, तो भाईचारे के इस दो तरफा भावना को तुम ब्लैकमेल का दर्जा कैसे दे सकते हो? बिजनेस वर्ल्ड में इसे रिलेशन बनाना कहते हैं। इसे कहते हैं तुम मेरी पीठ खुजाओ, मैं तुम्हारी पीठ खुजाता हूँ। और कत्ल के बारे में क्या ख्याल है आपका? कत्ल? ये तो ब्लैकमेल से भी ज्यादा डरावना लफ्ज है। कत्ल से बड़ा डर लगता है आपको? हाँ, बहुत ज्यादा। कत्ल करने से भी, कत्ल कराने से भी? हाँ। यानी कि मैं ये बात मान लूं कि उस पैकेट को हासिल करने के लिए आप ना कत्ल कर सकते हैं और ना करा सकते हैं। हाँ, लेकिन कत्ल तो कई हुए हैं। मदन लाल नाम के एक मकतूल का तो आपसे संबंध भी जोड़ा जा सकता है। इतने कत्लों के पीछे किसका हाथ है मिस्टर सबरवाल? मुझे क्या मालूम। मैंने अपनी जेब से रिवॉल्वर निकालकर उसकी ओर तान दी। रिवॉल्वर देखकर वे तनिक भी सक पकाया हो ये मुझे नहीं लगा। इसे रिवॉल्वर कहते हैं मिस्टर सबरवाल, मैं बोला। इसमें से गोली चलती है। मुझे सच्चाई ना मालूम होने की सूरत में ये गोली आप पर चल सकती है। नहीं चल सकती, वह बड़ी शांति से बोला। क्यों नहीं चल सकती? मैं इसके ट्रिगर को खींचूंगा और गोली चल जाएगी। तुम्हारी उंगली में इतनी ताकत नहीं। मेरे जबड़े कस गए। लेखीराम, सबरवाल बोला, जरा साहब को समझाओ, इनकी रिवॉल्वर से गोली क्यों नहीं चल सकती? अभी लीजिए, कोई मेरे पीछे से बोला। साथ ही मुझे एक हल्की सी कराह की आवाज सुनाई दी। मैंने घूमकर देखा, मेरे पीछे एक आदमी खड़ा था। उसने एक हाथ से मजबूती से उषा नागपाल की बाह थामी हुई थी और दूसरे हाथ में थामी रिवॉल्वर को उसकी कन कनपटी से सटाया हुआ था। सबरवाल अपने स्थान से उठा। उसने मेरे समीप आकर यूं मुस्कुराते हुए रिवॉल्वर मेरे हाथ से निकाल ली, जैसे सिगरेट सुलगाने के लिए माचिस ले रहा हो।
आओ बहन जी, वह उषा से बोला, इधर आकर बैठ जाओ। लेकिन राम ने उषा की बांह छोड़ दी। उषा आगे बढ़ी और मेरे बगल में रखी कुर्सी पर बैठ गई। लेकिन राम ने अपने हाथ में थमे रिवॉल्वर से हम दोनों को कवर कर लिया। लेकिन राम पीछे ही खड़ा रहा। कैसे? मैंने उषा से पूछा। इन्होंने मुझे कहा था, उषा बोली कि तुम मुसीबत में थे और तुम्हें मेरी मदद की जरूरत है, मैं यहाँ हूँ। इसे जाने दो, मैं सबरवाल से बोला, ये इस बारे में कुछ नहीं जानती, तुम्हें मेरी जरूरत है, मैं यहाँ हूँ। गलत, वह मुस्कुराकर बोला, मुझे तुम्हारी भी जरूरत नहीं, मुझे जरूरत है पैकेट की। जब पैकेट हासिल हो जाएगा तो यहाँ से तुम भी चले जाना और इसे भी साथ ले जाना। सबरवाल, पैकेट तुम्हें नहीं मिलेगा। इतनी जल्दी फैसला मत करो बेटा। मैंने पहले तुम्हारी बात पर विश्वास कर लिया था कि हाल में ही हुए कत्लों से तुम्हारा कोई रिश्ता नहीं था, लेकिन अब लगता है कि सारे फसाद की जड़ तुम ही हो। उसने जोर का अट्टहास किया। मैं खामोश रहा। हमने, वह बोला, जब तुम्हारे फ्लैट की तलाशी ली थी तो हमने वहां शतरंज पड़ी देखी थी। शतरंज का बड़ा शौक है तुम्हें। हाँ, मैं बोला। फिर तो तुम्हें महसूस होना चाहिए कि तुम हारने वाली बाजी खेल रहे हो। मेरे अधिकार में मौजूद ये इकलौता मोहरा, उसने उषा की ओर देखा, तुम्हें मात दे सकता है। वह सच कह रहा था। उषा का मेरी वजह से कोई अहित हो, ये मैं हरगिज बर्दाश्त नहीं कर सकता था। मैं हत्यारा नहीं हूँ, वह यूं बोला जैसे कोई मास्टर किसी बच्चे को समझा रहा हो। मैंने जूली का कत्ल नहीं किया, ना ही मैंने मदन लाल का कत्ल किया है। मदन लाल मेरा आदमी था, मैं भला उसका कत्ल क्यों करता? रमेश मल्होत्रा और मार्था जोन्स का कत्ल करने वाला भी कोई और है। मैं कत्ल में विश्वास नहीं करता। कत्ल करना विवेकहीन और वहशी आदमियों का काम है और मेरी जिंदगी में कम से कम अभी तक ऐसी कोई नौबत नहीं आई जबकि किसी समस्या का कत्ल से बेहतर हल मेरे पास ना हो। मैंने नोट किया कि उसने राकेश का जिक्र नहीं किया था। उसी बात से मैंने सोचा कि शायद वह सच ही बोल रहा हो। देखो, वह आगे बढ़ा, इस वक्त भी मैं नहीं समझता कि तुम अपनी जिद पर अड़े रहने की स्थिति में हो, लेकिन अगर तुम मुझे मजबूर करोगे तो हो सकता है कभी कत्ल ना करने की अपनी जिद मैं आज तोड़ दूं। अब सोच विचार कर जवाब दो मिस्टर कोहली, पैकेट देते हो या नहीं? नहीं, मैं बोला। इसकी बात मान लो सुधीर, एकाएक उषा तीखे स्वर में बोली। मैंने उसकी वैसी व्याकुल आवाज पहले कभी नहीं सुनी थी। ये आदमी चिकनी चुपड़ी बातें जरूर कर रहा है, लेकिन मैं जानती हूँ ये कत्ल करने से हिचकिचाने वाला नहीं। मैं मरना नहीं चाहती, कम से कम गंदी तस्वीरों के एक पैकेट की वजह से तो मैं हरगिज नहीं मरना चाहती। सुधीर प्लीज, कम से कम एक कॉल गर्ल की वजह से मेरी जान ना जाने दो।
उषा, मैं चिल्लाया, तुम चुप करो। मैं कैसे चुप करूं? वह मुझसे ऊंचा चिल्लाई। मेरी समझ में नहीं आता यूं एकाएक तुम्हारा खून सफेद कैसे हो गया। जैसे राकेश मर गया वैसे ही तुम चाहते हो मैं भी मर जाऊं। और वह जोर जोर से रोने लगी। मेरे कानों में घंटियां बजने लगी। एकाएक मुझे लगा कि मुझे अपने कई सवालों का जवाब अनायास ही मिल गया था। लड़की ठीक कह रही है, सबरवाल बोला। मैं हड़बड़ाया। मेरा ध्यान वार्तालाप से एकदम हट गया था। क्या कहा? मैं बोला। मैं कह रहा था, सबरवाल बोला, कि लड़की ठीक कह रही है। मैंने उषा की तरफ देखा। उसका उच्च स्वर का रुदन अब सुबकियों में बदल गया। मेरी निगाह अपने पर टिकी पाकर उसने सिर उठाया। सुधीर, वह भर्राए स्वर में बोली, I love you. इसे जाने दो, मैं निर्णयात्मक स्वर में बोला, पैकेट तुम्हें मिल जाएगा। ये हुई ना समझदारी की बात, सबरवाल बोला, लेकिन इस बात में जरा संशोधन की जरूरत है। मैं इसे जाने दूंगा, लेकिन पैकेट मेरे हाथ में आ जाने के बाद। मैं कैसे मान लूं कि पैकेट हाथ में आ जाने के बाद तुम इसे छोड़ दोगे? फिलहाल मेरी बात पर विश्वास करने के अलावा तुम्हारे पास कोई और चारा नहीं है। तुम पैकेट यहाँ ले आओ, मैं लड़की को छोड़ दूंगा। मुझे तुम्हारी बात पर विश्वास नहीं। मुझे है, उषा बोली। एक बार पैकेट हाथ में आ जाने के बाद मेरा कत्ल करने से इसको कुछ हासिल नहीं होगा। मिस नागपाल, सबरवाल बोला, मैं आपकी समझदारी की तारीफ करता हूँ, लेकिन मुझे तुम्हारा विश्वास नहीं। मैं बोला, मुझे किसी का विश्वास नहीं, मुझे यहाँ से जाने दो, फिर मैं फोन करके तुम्हें बता दूंगा कि पैकेट लेने तुम्हें कहाँ आना होगा। तुम उषा को लेकर वहां पहुंच जाना और जब पैकेट हाथ में आ जाए तो उषा को छोड़ देना। ये ठीक है ना? उसने इंकार में सिर हिलाया और बोला, तुम लेखी राम को बता दो कि पैकेट कहाँ है, वे उसे वहां से ले आएगा। पैकेट ऐसी जगह पर है जहां से मेरे अलावा उसे कोई नहीं ला सकता, मैं बोला। वह सोच में पड़ गया। कुछ क्षण बाद वह बोला, पैकेट लाने में तुम्हें कितना वक्त लगेगा? मैंने अपनी कलाई पर बंधी घड़ी पर निगाह डाली। उस वक्त साढ़े पांच बजे थे। मुझे एक बात सूझी। मैं बोला, कल सुबह दस बजे मैं वह पैकेट तुम्हें सौंप सकता हूँ। सबरवाल की सूरत से ऐसा लगा जैसे उसे इतना लंबा प्रोग्राम पसंद नहीं आया था। उसने एक निगाह उषा की ओर डाली, एक क्षण ठिठका और फिर बोला, ये काम जल्दी क्यों नहीं हो सकता? वह पैकेट बैंक के लॉकर में बंद है, मैं बोला। उसे जल्दी हासिल करने का एक ही तरीका है कि मैं बैंक के ताले तोड़ दूं।
ठीक है, कल दस बजे ही सही, लेकिन इस सूरत में मिस नागपाल को रात यहीं गुजारनी होगी। मैं वादा करता हूँ, इन्हें यहाँ किसी प्रकार की असुविधा नहीं होगी। मैं उठ खड़ा हुआ और फिर बोला, मुझे मेरी रिवॉल्वर वापस चाहिए। सबरवाल ने मेरी रिवॉल्वर में से गोलियां निकालकर अपनी जेब में डाल ली और रिवॉल्वर को वापस मेरी तरफ उछाल दिया। मैंने उसे हवा में ही लपक लिया। सुधीर, उषा फरियाद सी करती हुई बोली, मैंने बहुत कोशिश की कि उस पैकेट से तुम्हारा पीछा छूट जाए, लेकिन मैं कामयाब ना हो सकी। अब भगवान के लिए उस पैकेट की खातिर कोई मूर्खतापूर्ण हरकत मत करना। पैकेट सबरवाल साहब के हवाले करो ताकि ये हमारी खलासी करें। मैंने सहमति में सिर हिलाया। मैंने एक आश्वासन पूर्ण निगाह उस पर डाली और फिर वहां से बाहर निकल गया। पैकेट के बारे में झूठ बोलकर मैंने तकरीबन सत्रह घंटे का वक्त हासिल कर लिया था। उतने समय में उस केस को हर लिहाज से किसी संतोषजनक अंजाम तक पहुंचाने की कोई तरकीब सोचनी थी। मैंने कार को बहादुर शाह जफर मार्ग पर भगा दिया। सबसे पहले मैंने इस बात की तसल्ली की कि मेरा पीछा नहीं किया जा रहा था। सबरवाल से मैं ऐसी किसी हरकत की पूरी उम्मीद रखता था, लेकिन शायद उसे अपने आप पर इतना ज्यादा भरोसा था कि उसने ये काम जरूरी नहीं समझा था। प्रत्यक्षतः उसे पूरी गारंटी थी कि मैं लौटकर आने वाला था। एक बात मुझे खटक रही थी। मैंने उसे कहा था कि पैकेट बैंक के लॉकर में था और कल सुबह दस बजे से पहले उसे वहां से हासिल कर लेना असंभव था। ये सुनकर उसने मुझे क्यों छोड़ दिया था? उसने अगली सुबह तक मुझे अपने अधिकार में रखने की कोशिश क्यों नहीं की थी? आखिर उसे सोचना चाहिए था कि उतने समय में मैं उसके लिए कोई बखेड़ा खड़ा कर सकता था। इसका एक ही जवाब हो सकता था। वो जानता था मैं उषा का कोई अहित नहीं होने दे सकता था। निजामुद्दीन पहुंचकर एक पेट्रोल पंप पर लगे पब्लिक टेलीफोन के आगे मैंने कार रोकी। मैंने अपनी जेब से वह कागज निकाला जो मैंने रमेश मल्होत्रा के बार के बार पर खड़े लेटर पैड से फाड़ा था। उस पर लिखे दो नंबरों में से एक को मैंने फौरन पहचान लिया। वह कोमल जरीवाला का नंबर था। उसका नंबर मल्होत्रा के पास होना मुझे कोई बहुत बड़ी बात नहीं लगी। आखिर मल्होत्रा उसके साहब को ब्लैकमेल कर रहा था। दूसरा नंबर मुझे जाना पहचाना ना लगा। मैंने उस नंबर पर टेलीफोन किया। थोड़ी देर बाद दूसरी ओर से फोन उठाया गया। कौन बोल रहा है? मैंने पूछा। तुम बोलो। पूछा गया। तुम कौन बोल रहे हो? मुझे रमेश मल्होत्रा ने इस नंबर पर फोन करने के लिए कहा था। रमेश मल्होत्रा, नाम दोहराया गया। क्या चाहते हो?
मैंने संबंध विच्छेद कर दिया। दूसरी ओर से बोलने वाले की आवाज मैंने पहचान ली थी। वह सब इंस्पेक्टर यादव था। सब इंस्पेक्टर यादव मुझे उस ड्रामे का सबसे अधिक रहस्यपूर्ण पात्र लग रहा था। उसी आदमी ने मार्था जोन्स के यहाँ छापा पड़वाया था। जूली के कत्ल में जरूरत से ज्यादा दिलचस्पी उसी ने ली थी। मदन लाल की मौत के बाद वही रहस्यपूर्ण ढंग से एकाएक मेरे फ्लैट पर पहुंच गया था। रमेश मल्होत्रा और मार्था जोन्स की मौत के बाद वे और भी ज्यादा रहस्यपूर्ण ढंग से मल्होत्रा की कोठी पर पहुंचा था और उसी की दिलचस्पी मुझे बलि का बकरा बनाने में दिखाई दे रही थी। वह जरूर अपनी किसी सहूलियत के लिए सारी हत्याओं के इल्जाम मुझ पर थोपने की कोशिश कर रहा था। मैंने मदन लाल की पतों वाली डायरी निकाली और उसमें देखकर लाला हवेली राम के घर का टेलीफोन नंबर डायल किया। उसके लाइन पर आने के बाद मैं बोला, मैं सुधीर कोहली बोल रहा हूँ। बोलो, वे बोला, तुम्हारा माल मेरे पास है, मैं आज ही रात उसे तुम्हें सौंप देना चाहता हूँ। कहाँ? जगह भी बताता हूँ, पहले मेरी एक शर्त सुन लो। क्या? तुम्हें अकेले आना होगा। तुम कहाँ जा रहे हो ये बात तुम्हें किसी को बतानी नहीं होगी। मुझे मंजूर है। लाला, अगर तुमने वादा खिलाफी की तो पछताओगे। मैं वादा खिलाफी नहीं करूंगा, कसम है बजरंग बली की। बोलो, कहाँ आना है? प्रगति मैदान में, हॉल ऑफ इंडस्ट्रीज के सामने। लेकिन इतनी रात गत मुझे वहां घुसने कौन देगा? तुम एक नंबर गेट से भीतर दाखिल होना, तुम्हें कोई नहीं रोकेगा। ठीक है, मैं पहुंच जाऊंगा। अपना वादा याद रखना लाला। याद रखूंगा। मैंने संबंध विच्छेद करके अहमद खान के घर का नंबर डायल किया। दूसरी ओर कितनी ही देर घंटी बजती रही, लेकिन किसी ने फोन ना उठाया। मुझे चिंता होने लगी। अहमद खान से मेरी बात होनी जरूरी थी। मैं उसे भी प्रगति मैदान में बुलाना चाहता था। फिर अंत में हार कर मैंने संबंध विच्छेद किया और कोमल जरीवाला के घर का नंबर मिलाया। इस बार तुरंत उत्तर मिला। दूसरी ओर से कोमल जरीवाला ही बोल रही थी। मैंने उसे अपना नाम बताया और बोला, मिस जरीवाला, आपकी जानकारी के लिए आपके साहब का माल मैंने हासिल कर लिया है। ये बात मैं उन्हें बताना चाहता था, लेकिन फोन पर कोई जवाब नहीं मिल रहा और बार बार फोन करते रहने का मेरे पास वक्त नहीं। मैं उन्हें तलाश कर लूंगी, वह तत्पर स्वर में बोली। गुड, पैसा तैयार है? हाँ, पूरा दो लाख रुपया। अब बोलो, क्या करना है हमने? पहले तो खान साहब को तलाश करो। वो मैं कर लूंगी, आगे बोलो। फिर तुम दोनों मुझे प्रगति मैदान में हॉल ऑफ इंडस्ट्रीज के सामने मिलो। अगर कोई तुम्हें भीतर आने से रोके तो तुम लाला हवेली राम का नाम ले देना।
लेकिन मुलाकात का कोई टाइम तो बताओ। रात के बारह बजे से पहले किसी भी वक्त। मैंने लाइन काट दी। फिर मैंने सब इंस्पेक्टर यादव का नंबर डायल किया। इस बार मुझे नंबर बिजी मिला। मैंने फिर वही नंबर डायल किया, फिर बिजी। मैंने कैलाश सबरवाल का नंबर डायल किया, वो भी बिजी। मैं बूथ से बाहर निकला और फिर कार में आज सवार हुआ। मैं कालका जी पहुंचा। उषा के घर में अंधेरा था। मैं दरवाजा खोलकर भीतर दाखिल हुआ। मैंने मोनिका को नाम लेकर पुकारा। मैं चिंतित हो उठा, कहाँ चली गई मोनिका? उसे वहां होना चाहिए था। मैंने तीन चार बार बत्तियां जलाई और सारे घर में फिर गया। मोनिका वहां नहीं थी। उसके गायब हो जाने से मैं चिंतित था, लेकिन एक बात से मुझे राहत महसूस हो रही थी कि वहां मुझे उसकी लाश नहीं मिली थी। मैं शौचालय में पहुंचा। मैंने पानी की टंकी का ढक्कन उठाया। पैकेट गायब था। मेरा मन निराशा से भर गया। बड़े गलत वक्त पर पैकेट गायब हुआ था। सबरवाल पैकेट के इंतजार में उषा को दबोचे बैठा था और पैकेट गायब हो गया था। क्या वह पैकेट मोनिका के हाथ लग गया था या पैकेट और मोनिका दोनों किसी दुश्मन के हाथ लग गए थे? मोनिका को पैकेट के वहां होने की खबर लग गई हो सकती थी। मैंने उसकी मौजूदगी में पैकेट के उसके गुप्त स्थान पर होने की तस्दीक की थी। वह मेरे जाते ही पैकेट वहां से निकाल सकती थी। पैकेट आखिर था तो मोनिका का ही, लेकिन उसका उस वक्त मेरे हाथ से निकल जाना मेरे लिए भारी मुसीबत का सामान बन गया था। मैं वहां से बाहर निकला और फिर अपनी कार में सवार हो गया। अब मैं मोनिका को और उसके पैकेट को कहाँ से तलाश करूं? मैंने अपने आप से सवाल किया। मुझे कोई जवाब ना सूझा। मैं जंगपुरे पहुंचा। वहां मुझे एक बड़ी अप्रिय जिम्मेदारी निभानी थी। मुझे राकेश की मां को राकेश की मौत की खबर देनी थी। इस बात को अब मैं और ज्यादा नहीं टाल सकता था। मेरे मन को एक राहत थी कि मैं राकेश की मां के लिए ढेर सारे पैसे का इंतजाम कर सकता था, लेकिन पैकेट हाथ से निकलते ही वो राहत भी खत्म हो गई थी। पैकेट के बिना तो प्रगति मैदान में कदम रखना भी मूर्खता थी, जहां वो लोग मेरा इंतजार कर रहे थे जिनसे कि मैंने पैसे हासिल करना चाहता था। बड़ी हिम्मत करके मैं राकेश के घर पहुंचा। उसकी मां घर की चौखट पर बैठी हुई थी, अपने बेटे के इंतजार में, अपने उस बेटे के इंतजार में जो उसके बुढ़ापे का सहारा था और जो अब कभी लौटकर नहीं आने वाला था। ये बात अभी उस बेचारी को नहीं मालूम थी, वह बात उसे मैंने बतानी थी।
वृद्धा ने मुझे फौरन पहचान लिया। मैंने उसे नमस्ते की। वह मुझे घर के भीतर ले आई। उसने मुझे बैठक में बिठाया। बैठक में राकेश की एक हंसती हुई तस्वीर लगी हुई थी। मेरे दिल में कुछ होने लगा। मैं उस तस्वीर की ओर दोबारा निगाह उठाने की ताव ना ला सका। बड़ा अच्छा किया जो तुम आ गए बेटा, वृद्धा व्याकुल भाव से बोली। बेटा, राकेश का अभी तक कोई पता नहीं है। ऐसा तो आज तक नहीं हुआ। बेटा, उसे कहीं से तलाश करके लाओ। माँ जी, मैं बड़े कठिन स्वर से बोला, राकेश अब नहीं आएगा। ये क्या कह रहे हो बेटा? वह आतंकित स्वर में बोली। माँ जी, राकेश मर चुका है। मर चुका है? किसी ने उसका खून कर दिया है। हे भगवान! एकाएक वृद्धा की आंखें उलट गई और वे बेहोश होकर गिर पड़ी। तभी किसी ने दरवाजे पर दस्तक दी। मैंने उठकर दरवाजा खोला। बाहर एक पुलिसिया खड़ा था जो बाईसाइकिल पर वहां तक आया था। मैं सकपकाया, ये राकेश का घर है? उसने पूछा। हाँ, मैं बोला। क्यों? मैं नजदीकी पुलिस चौकी से आया हूँ। पुलिस ने रिज रोड से एक लाश बरामद की है, जिसके पास मौजूद कागजात की बिना पर मुझे यहाँ भेजा गया है। कागजात से हमें राकेश नाम और ये पता मालूम हुआ है। किसी को लाश की शिनाख्त के लिए चलना होगा। घर में सिर्फ राकेश की माँ है, तो उसे चलना होगा। कैसे? जी पर मैं तो सिर्फ ये तफ्तीश करने आया था कि राकेश यहाँ रहता था। ठीक है, जीप बुला लो। वे चला गया। मैंने पड़ोस से एक बूढ़ी औरत को बुलाया और उसे सारी स्थिति समझाई। फिर मैंने रमेश मल्होत्रा के घर से बरामद किया बीस हजार रुपए का लिफाफा उसे ये कहकर सौंप दिया कि राकेश की मां को होश आने पर ये लिफाफा उसे दे दे। फिर मैं वहां से रुखसत हुआ। बेटा, मैंने घूम कर देखा, राकेश की मां को होश आ चुका था और वह कामती सी मुझे पुकार रही थी। जिस स्थिति से मैं बचकर निकल भागना चाहता था वह फिर सामने आ गई थी। उसकी जिद पर मुझे मजबूरन सारी बात सुनानी पड़ी। माँ जी, अंत में मैं रूखे स्वर में बोला, राकेश की मौत के लिए मैं, सिर्फ मैं जिम्मेदार हूँ। अगर मैंने उसे अपने स्वार्थवश अपने उल्टे सीधे काम में ना उलझाया होता तो। अपने आप को दोष मत दो बेटा, वे टूटे स्वर में बोली। ये सब प्रारब्ध का चक्कर है। ईश्वर ने जिस शख्स के नाम जितनी सांसें लिखी हैं उसका उतना ही सांसों पर हक होता है। ऐसा सोचना आपकी महानता है माँ जी, लेकिन बेटा, मैंने तुम्हें एक बात बताने के लिए पीछे से आवाज दी थी। राकेश को पीछे से आवाज दिया जाना बहुत बुरा लगता था। वह हमेशा मुझसे लड़ा करता था कि मैं उसे पीछे से आवाज ना दिया करूं।
बात क्या थी माँ जी? यहाँ एक लड़की आई थी। लड़की? हाँ, तुम्हारे आने से थोड़ी देर पहले ही वो यहाँ पहुंची थी। उसने अपना नाम नहीं बताया था? नहीं, मेरे बहुत पूछने पर भी नहीं बताया था। देखने में कैसी थी वो? वृद्धा ने मोटे तौर पर उसका हुलिया और पहनावा बयान किया। वह निश्चय ही मोनिका थी। क्या कहती थी वो? वह कहती थी कि तुम भारी खतरे में थे। वह कहती थी कि तुम्हें दुश्मनों से बहुत सावधान रहने की जरूरत थी और उसने ये भी कहा था कि वह जी जान से कोशिश करेगी कि तुम्हारे पर कोई आंच ना आए। ये सब उसने आपसे कहा? हाँ। उसे मालूम था कि मैं यहाँ आने वाला था? जरूर मालूम होगा, तभी तो वे तुम्हारे लिए एक पैकेट यहाँ छोड़ गई थी। पैकेट? हाँ, उसने कहा था कि जब तुम यहाँ आओ तो वे पैकेट मैं तुम्हें सौंप दूं। कहाँ है वो पैकेट? मैंने बड़े व्यग्र भाव से पूछा। वृद्धा अलमारी में से एक पैकेट निकाल लाई। पैकेट मेरे हाथ में पहुंचने से पहले ही मैंने देख लिया कि वह वही फसादी पैकेट था।
मैं फिर कालकाजी पहुंचा। उषा के फ्लैट से मैंने एक बार फिर अहमद खान के घर का नंबर डायल किया। इस बार लगभग फौरन जवाब मिला। फोन खुद अहमद खान ने उठाया था। मैं सुधीर कोहली बोल रहा हूँ, मैं बोला। बोलो, वे भावहीन स्वर में बोला। आप प्रगति मैदान आ रहे हैं ना? किस लिए? आपको नहीं मालूम? भाई, कुछ बताओगे तो मालूम होगा ना। क्या आपकी सेक्रेटरी ने आपको कुछ नहीं बताया? नहीं, प्रगति मैदान की बाबत कुछ नहीं बताया। वैसे आप उपलब्ध थे उसे? मिस जरीवाला के लिए मैं हमेशा उपलब्ध होता हूँ। ये हो ही नहीं सकता कि जरूरत पड़ने पर मिस जरीवाला मुझसे संपर्क स्थापित ना कर सकती हो। लेकिन उससे आपकी इस बारे में बात नहीं हुई क्या? भाई, बात तो अभी पांच मिनट पहले भी हुई थी, लेकिन तुम ये जो प्रगति मैदान प्रगति मैदान का राग अलाप रहे हो, इस बारे में उसने मुझसे कुछ नहीं कहा था। कमाल है, बात क्या है? मिस्टर खान, आपके नेगेटिव मेरे पास हैं और वे नेगेटिव मैं आपको बिना किसी शर्त के वापस करना चाहता हूँ। मेरे नेगेटिव तुम्हारे पास है? वे यूं बोला जैसे जो कुछ उसने सुना था उस पर उसे विश्वास नहीं हो रहा था। हाँ, और तुम बिना किसी शर्त के उन्हें मुझे वापस लौटाना चाहते हो? हाँ, ऐसा कैसे हो सकता है? ऐसा हो सकता है, ऐसा ही होगा। कैसे? कब? अभी इसी वक्त आप फौरन प्रगति मैदान पहुंचिए। अच्छा, लेकिन अकेले आइएगा और बिना किसी को खबर किए आइएगा। उन नेगेटिवों को हासिल करने के लिए मेरी इतनी सी बात तो आप मान सकते हैं।
ठीक है, मैं आता हूँ। शुक्रिया। मैंने संबंध विच्छेद कर दिया। फिर मैंने इंस्पेक्टर रोशन लाल को फोन किया। मैं सुधीर कोहली बोल रहा हूँ, मैंने उसे बताया। बोलो भाई, वह सहज स्वर में बोला। मुझे बड़ी हैरानी हुई। पुलिस को मेरी तलाश थी, उसकी निगाहों में मैं फरार अपराधी था। फिर भी मेरा फोन आया पाकर रोशन लाल जरा भी तो उत्तेजित नहीं हुआ था। मैं अपने आप को पुलिस के हवाले करना चाहता हूँ, मैं बोला। किस लिए? मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ। मैं भी मजाक नहीं कर रहा हूँ। तो फिर ऐसा सवाल क्यों कर रहे हो? तुम्हें मालूम है किस लिए, लेकिन मैं तुमसे थोड़ा सहयोग चाहता हूँ। कैसा सहयोग? मैं तुम्हें दिखाना चाहता हूँ कि हाल ही में हुई तमाम हत्याओं के पीछे किसका हाथ है। अगर तुम अपने कुछ आदमियों के साथ मेरी बताई जगह पर पहुंच जाओ और वहीं कहीं छुप कर खड़े रहो तो मैं तुम्हें असली हत्यारे के दर्शन करवा सकता हूँ। अच्छा, और तुम्हें सब इंस्पेक्टर यादव को भी साथ लेकर आना होगा। सब इंस्पेक्टर यादव के बारे में अपने मन में कोई गलतफहमी मत पालना। शर्लोक होम्स साहब, वे बहुत ईमानदार पुलिस अधिकारी है। यानी कि यादव ने इंस्पेक्टर रोशन लाल को भी शीशे में उतारा हुआ था। मुझे उसकी ईमानदारी से कुछ लेना देना नहीं है, प्रत्यक्षतः मैं बोला। तुम ये बताओ कि क्या तुम्हें मेरी बात मंजूर है? क्या हुए मेरे बताए मेरे बताए तरीके से जहां मैं तुम्हें आने को कहूं वहां आ सकते हो? इससे तुम्हें क्या फायदा होगा? क्या सुन नहीं रहे हो इंस्पेक्टर साहब? मैं पहले ही कह चुका हूं कि इससे तुम्हें यह मालूम होगा कि असली हत्यारा कौन है। इससे तुम्हें मालूम होगा कि जूली, रमेश मल्होत्रा और मार्था जॉन्स का कत्ल किसने किया है। वह तो हमें भी मालूम है। तुम मुझे हत्यारा साबित नहीं कर सकते। तुम मुझ पर शक कर सकते हो, लेकिन मेरे खिलाफ कुछ साबित नहीं कर सकते। इसलिए नहीं कर सकते क्योंकि मैंने कुछ किया ही नहीं है। मैंने कब कहा कि तुम हत्यारे हो? लेकिन तुम ऐसा समझते तो हो। पहले समझते थे, अब नहीं समझते। अब क्या हो गया? अब असली हत्यारा हमारी पकड़ में आ गया है। उसका बयान लेने के बाद ही हमें विश्वास हुआ है कि तुम हत्यारे नहीं हो। अब पुलिस को तुम्हारी तलाश नहीं है। अब तुम एकदम आजाद हो। कौन पकड़ में आ गया है तुम्हारी? मोनिका। मोनिका? हाँ, उसने अभी अभी पुलिस स्टेशन आकर आत्मसमर्पण कर दिया है और अपना अपराध कबूल कर लिया है।
मैं सन्नाटे में आ गया। इस बात में संदेह की रत्ती भर भी गुंजाइश नहीं थी कि मोनिका ने मेरी खातिर अपने आप को पुलिस के हवाले किया था। इस बात को सबूत की भी जरूरत नहीं थी कि उसने रमेश मल्होत्रा और मार्था जोन्स का कत्ल नहीं किया था। उन दोनों के कत्ल के समय तो वह हर घड़ी मेरे साथ थी और जिस घड़ी वह मेरे साथ नहीं थी, उस घड़ी वह उषा के साथ थी। वो तो हत्यारी हो ही नहीं सकती थी, लेकिन मुझे बचाने के लिए वे अपने लिए फांसी पर चढ़ने का सामान कर बैठी थी। मैं ऐसा नहीं होने दे सकता था। अब तो इसलिए भी नहीं होने दे सकता था क्योंकि मुझे मालूम था कि असली हत्यारा कौन था। मैं कार पर सवार हुआ। मैंने कार दरियागंज की दिशा में दौड़ा दी। सबरवाल के घर पहुंचने से पहले मैंने मोनिका का पैकेट अपनी कार की आगामी सीट उठाकर उसके नीचे डाल दिया और रिवॉल्वर में गोलियां भर दी। मैंने कॉल बेल बजाई, दरवाजा लेखी राम ने खोला। मैंने उसकी छाती पर रिवॉल्वर की नाल रख दी और क्रूर स्वर में बोला, खबरदार, आवाज ना निकले। उसने खामोशी से थूक निकली। रिवॉल्वर की नाल से ही उसे पीछे धकेलता हुआ मैं उसे भीतर ले आया। मैंने पांव की ठोकर से अपने पीछे दरवाजा बंद कर दिया। लड़की कहाँ है? मैंने पूछा। इस रिवॉल्वर में गोलियां नहीं है, वह बोला। अच्छा, हाँ, तो फिर तुम ऐसा करो, तुम इस रिवॉल्वर को मुझसे छीनने की कोशिश करो। अगर इसमें गोलियां नहीं होगी तो तुम्हारा कुछ भी नहीं बिगड़ेगा। उसके रिवॉल्वर की तरफ हाथ बढ़ाने की हिम्मत ना हुई। बोलो, लड़की कहाँ है? वो यहाँ नहीं है, वह बोला, घर में कोई भी नहीं है। सबरवाल लड़की को साथ लेकर गया है? हाँ। कहाँ? मालूम नहीं। मैंने रिवॉल्वर की नाल से उसकी पसलियों को टहोका। ईश्वर की कसम, वह बड़ी संजीदगी से बोला, मुझे नहीं मालूम। मुझे सारा घर दिखाओ। उसने सहमति में सिर हिलाया। मैं सारी इमारत में फिर गया। उषा वहां नहीं थी। लेखीराम मुझे लेकर जब पिछवाड़े के एक कमरे में आया तो मैंने रिवॉल्वर को नाल की तरफ से पकड़कर उसके दस्ते का एक प्रहार उसकी खोपड़ी पर किया। वो वहीं बेहोश होकर गिर गया। मैं इमारत से बाहर निकल गया। मैं प्रगति मैदान के एक नंबर गेट पर पहुंचा। सबरवाल द्वारा छोड़े जाने के बाद जब मैं पहली बार वहां से गुजरा था तो वहां के चौकीदार को बीस रुपए देकर मैं पहले ही उसके साथ ऐसी सांठ गांठ कर गया था कि आधी रात होने तक वह कहीं गायब ही रहे। मैंने सीट के नीचे से पैकेट निकाला, गौर से उसे खोला। उसमें से छांट कर मैंने हवेली राम और अहमद खान वाले नेगेटिवों के लिफाफे निकाले। वे दोनों लिफाफे मैंने अपने कोट की बाहर वाली जेब में डाल लिए और बाकी का पैकेट बंद करके भीतरी जेब में रख दिया।
अपनी खाली रिवॉल्वर मैंने पतलून की बेल्ट में खोस ली। मैं गेट के भीतर दाखिल हुआ। मैं हॉल ऑफ इंडस्ट्रीज की विशाल इमारत के सामने मैदान में पहुंचा। वहां मैदान में किसी ने, शायद चौकीदार ने, लकड़ियां इकट्ठी करके आग जला ली थी। आग की लपटों की मध्यम रोशनी में मैंने चारों तरफ निगाह दौड़ाई। तभी एक खंबे के पीछे से मिस कोमल जरीवाला प्रकट हुई। उसके हाथ में एक ब्रीफ केस था। वे मेरे समीप पहुंची। हेलो, वे बोली। हेलो, मैं बोला। मैं सोच रही थी पता नहीं तुम आओगे या नहीं। जब कहा था तो आना ही था, अलबत्ता मैं सोच सकता था कि पता नहीं तुम आओगी या नहीं। वो खामोश रही। कोई और आया? मैंने पूछा। हवेली राम, वे बोली। कहाँ है वो? यहीं कहीं होगा, अभी तो वह मेरे से बातें कर रहा था। लाला, मैंने धीरे से आवाज लगाई। अंधकार में से हवेली राम प्रकट हुआ। वे आगे बढ़कर मिस जरीवाला के पास आ खड़ा हुआ। तुम लाला हवेली राम से पहले भी तो मिल चुकी हो, मैं बोला। नहीं, मिस जरीवाला सहज भाव से बोली, आज से पहले मैंने कभी इनकी सूरत तक नहीं देखी थी। लाला, ये सच कह रही है क्या? लाला हिचकिचाया। अंत में वह कठिन स्वर में बोला, हमारी पहले कभी मुलाकात नहीं हुई। मिस्टर कोहली, मिस जरीवाला बोली, खामखा बातों में वक्त बर्बाद ना करो। ये बताओ कि नेगेटिव लाए हो? लाया हूं। अहमद खान साहब कहाँ हैं? वे नहीं आ सके। अपनी जगह उन्होंने मुझे भेजा है। उन्होंने मुझे आदेश दिया है कि मैं तुम्हें रुपया अदा करके नेगेटिव हासिल कर लूं। रुपया मैं लेकर आई हूं। और उसने अपने हाथ में थमे ब्रीफ केस को थपथपाया। मैं उसके पास पहुंचा और बोला, रुपया दिखाओ। उसने ब्रीफ केस को मजबूती से पकड़ लिया और बोली, पहले तुम नेगेटिव दिखाओ। मैंने अपनी जेब से नेगेटिवों का अहमद खान वाला लिफाफा निकालकर उसे दिखाया। ये रहा, मैं बोला। गुड, वह बोली, मुझे दो। मैंने इंकार में सिर हिलाया और बोला, ये लिफाफा अहमद खान साहब के अलावा मैं और किसी को नहीं दे सकता। मैंने तुम्हें कहा था कि तुम खान साहब को साथ लेकर आना, और मैं तुम्हें पहले ही बता चुकी हूँ कि उन्होंने अपनी जगह मुझे भेजा है। सॉरी भाई, लाला हवेली राम व्यग्र भाव से बोला, मेरी भी तो बात करो। तुम्हारे नेगेटिव भी हैं मेरे पास। मेरे पास सारे नेगेटिवों का पूरा पुलंदा है। तो भगवान के लिए मेरे नेगेटिव मुझे दो ताकि मैं यहां से जाऊं। अभी थोड़ी देर ठहरो लाला, मेरा तुमसे वादा है कि जब तुम यहां से जाओगे तो अपने नेगेटिव साथ लेकर जाओगे, लेकिन अभी ठहरो, अभी एक गवाह के तौर पर मुझे तुम्हारी जरूरत है। कुछ बातें ऐसी हैं जो मैं चाहता हूं कि यहाँ तुम्हारी मौजूदगी में हो।
मिस्टर कोहली, मिस जरीवाला सख्त स्वर में बोली, पहले इधर बात करो। मैं उसकी तरफ घूमा। तुम जानते हो, वे बोली कि मैं खान साहब की प्रतिनिधि हूं। खान साहब किसी वजह से यहाँ नहीं आ सके हैं, इसलिए उनके नेगेटिव तुमसे हासिल करने का मुझे पूरा अख्तियार है। तुम खान साहब की प्रतिनिधि हो क्या? हाँ, और तुम ये बात बखूबी जानते हो। तो फिर तुमने खान साहब को बताया क्यों नहीं कि मैं उनके नेगेटिव वापस करना चाहता था? वह खामोश रही। तुमने जानबूझकर ये बात उनसे छुपाकर रखी। मैं फिर बोला, इसलिए छुपाकर रखी क्योंकि तुम चाहती ही नहीं कि खान साहब को उनके नेगेटिव वापस मिले, इसलिए खान साहब तक तुमने मेरा संदेश नहीं पहुंचाया ताकि वे यहाँ ना आ सकें। मिस जरीवाला, तुम प्रतिनिधि खान साहब की नहीं, कैलाश सबरवाल की हो। मुझे मालूम नहीं क्या, लेकिन कैलाश सबरवाल से इस मामले में तुम्हारी कोई मिली भगत है जरूर। इस लिहाज से तुम्हें ये भी मालूम होना चाहिए कि इस ब्लैकमेल के पीछे किसका हाथ है और इतने कत्ल किसने किए हैं। साफ साफ बोलो मेम साहब, क्या किस्सा है? तुम पागल तो नहीं हो गए हो? पीछे देखो, एकाएक हवेली राम चिल्लाया। ये चालाकी यहां नहीं चिलने वाली लाला। मैं मिस जरीवाला पर से निगाह हटाए बिना बोला, ऐसी ट्रिक सिर्फ जासूसी novel में चलती है, कभी कभी असल में भी चलती है। मुझे अपने पीछे से आवाज आई। मैं घूमा, मेरे पीछे कैलाश सबरवाल खड़ा था। उसकी बगल में उषा खड़ी थी। कैलाश सबरवाल ने अपने हाथ में थमी रिवॉल्वर मेरी ओर तान दी। मैं पीछे हटा और आग के अलाव के पीछे इस प्रकार जा खड़ा हुआ कि आग मेरे और सबरवाल के बीच में आ गई। नेगेटिव मुझे दो, वे अपना खाली हाथ मेरी तरफ बढ़ाता हुआ क्रूर स्वर में बोला। मैं हंसा। मैंने जेब से पैकेट निकाला और फिर पैकेट वाला हाथ आग की तरफ बढ़ाया। सुधीर, उषा चिल्लाई, कोई मूर्खता मत करना। सुधीर, सबरवाल बड़ी शांति से बोला, नेगेटिव मुझे दो वरना मैं तुम्हारा भेजा उड़ा दूंगा। धमकी दे रहे हो? मैं उल्टे उसे धमकी देता हुआ बोला। चलो धमकी नहीं देता, दरख्वास्त करता हूं, वह बोला, नेगेटिव मुझे दे दो, बदले में मैं तुम्हारी गर्लफ्रेंड को छोड़ दूंगा और तुम्हें वह पैसा भी ले जाने दूंगा जो मिस जरीवाला अपने साथ लाई है। मैंने उषा की तरफ देखा। सुधीर, उषा कातर स्वर में बोली, मुझे बचा लो, भगवान के लिए मुझे बचा लो। अगर तुम इसका कहना नहीं मानोगे तो ये हम दोनों को वैसे ही जान से मार डालेगा जैसे इसने जूली को, मदन लाल को और राकेश को मारा है। राकेश की मौत की बात मैं दूसरी बार उषा के मुंह से सुन रहा था।
सबरवाल, मैं निर्णयात्मक स्वर में बोला, अपनी रिवॉल्वर उषा को दो। क्या मतलब? वे बड़बड़ाया। सुना नहीं? मैं कठोर स्वर में बोला, अपनी रिवॉल्वर उषा को दो। अगर तुमने फौरन मेरा कहना नहीं माना तो मैं ये पैकेट आग में झोंक दूंगा। तुम मेरा कत्ल कर सकते हो, लेकिन पैकेट हासिल नहीं कर सकते। अगर पैकेट हासिल करना चाहते हो तो मेरा कहना मानो और अपनी रिवॉल्वर उषा को दो। सबरवाल ने रिवॉल्वर उषा को थमा दी। उषा, मैं बोला, वह इम्तिहान की घड़ी थी। रिवॉल्वर मेरी तरफ फेंक दो। वह खामोश खड़ी रही। उषा, मैं याचनापूर्ण स्वर में बोला, मेरी जान, मुझे रिवॉल्वर की जरूरत है। वे अपने स्थान से हिली भी नहीं। अच्छा, रिवॉल्वर मत दो, अपने यार से बेवफाई ही सही, लेकिन कम से कम इतना तो बता दो कि तुम्हें ये कैसे मालूम है कि राकेश का कत्ल हो चुका है। ये बात तो अभी किसी को भी नहीं मालूम, और तुम ये बात दो बार मेरे सामने दोहरा चुकी हो। वह खामोश रही। ओके, ये बात भी मैं बताता हूँ। तुम्हें राकेश के कत्ल की खबर इसलिए है क्योंकि उसका कत्ल तुमने किया था। उसने तुम्हें ज्योति रेस्टोरेंट के टेलीफोन बूथ में मेरी ठीक डेढ़ बजे वाली टेलीफोन कॉल का जवाब देते तुम्हें देख लिया था। तुम्हें भी मालूम था कि उसने तुम्हें देख लिया था। अगर उस वक्त तुम उसे जिंदा छोड़ देती तो वह आकर मुझसे बात करता और फिर तभी मुझे मालूम हो जाता कि सारे फसाद की जड़ तुम थी, इसलिए तुमने उसका कत्ल कर दिया। नहीं, वह बोली। तो फिर करवाया होगा। उसका कत्ल तुम्हारे कहने पर किसी और ने किया होगा। बहरहाल उसका कत्ल हुआ तुम्हारी ही वजह से है, क्योंकि उसने तुम्हें टेलीफोन बूथ में देख लिया था। उस मामूली छोकरे की मौत से हमें तुम्हें कोई फर्क नहीं पड़ता सुधीर, उषा एकदम बदले स्वर में बोली। उसकी मौत से ये हकीकत भी नहीं बदलती कि मैं तुमसे मोहब्बत करती हूँ। मुझे किसी कातिल की मोहब्बत नहीं चाहिए, मैं नफरत भरे स्वर में बोला। सुधीर, तुमने मोनिका को मेरे पास आने की राय इसलिए दी थी क्योंकि तुम जानती थी कि तुम मुझे बड़ी आसानी से उल्लू बना सकती थी। मैं तुम्हारा हमेशा से एहसानमंद रहा हूँ, इसलिए मुझे शीशे में उतार लेना तुम्हारे लिए मामूली काम था। तुम समझती थी कि अगर मोनिका पैकेट मुझे सौंप दे तो वह एक तरह से तुम्हें ही सौंपा गया था। अगर मुझे खामखा की जिद ना हो गई होती तो मैंने तुम्हें तुम्हारे पहली बार मांगने पर ही पैकेट तुम्हें दे दिया होता था। उषा, यह महज एक इत्तेफाक था कि तुम्हारे इतनी बार मांगने पर भी मैंने पैकेट तुम्हें नहीं दिया, और अच्छा किया नहीं दिया, वरना तुम्हारे चेहरे से नकाब कैसे उतरता, मुझे तुम्हारी असली चेहरा कैसे दिखाई देता।
कोई कुछ ना बोला। उषा, मैं आगे बढ़ा। सारे फसाद की जड़ तुम हो, बाकी सब लोग तुम्हारे चेले चांटे हैं। सबरवाल तुम्हारा चेला ना होता तो ये तुम्हें इस नाजुक घड़ी में रिवॉल्वर कभी ना सौंपता। इसने रिवॉल्वर तुम्हें इसलिए सौंपी क्योंकि ये जानता है कि रिवॉल्वर इसके हाथ में होना या तुम्हारे हाथ में होना एक ही बात थी। मिस जरीवाला तुम्हारी चेली ना होती तो तुम्हें कभी मालूम ना होता कि प्रगति मैदान में इस वक्त कोई ड्रामा खेला जाने वाला था। इसके बताए बिना यहाँ मेरी इस वक्त मौजूदगी की तुम्हें खबर नहीं लग सकती थी। इसकी काले रंग की ब्यूक सुबह चार बजे कालकाजी में तुम्हारे घर के सामने खड़ी थी। तुम्हारे इसको बताए बिना इसे कभी मालूम नहीं हो सकता था कि उस वक्त मैं वहां उपलब्ध था। और फिर उसी काले रंग की ब्यूक ने एक बार राकेश का पीछा किया था और उस पर गोली भी चलाई गई थी। उषा, तुगलकाबाद से सूरज कुंड जाते हुए तुम एकाएक मेरी कार के पीछे से गायब हो गई थी, तो तुम वहां पेट्रोल डलवाने के लिए नहीं रुकी थी, बल्कि तुम रमेश मल्होत्रा और मार्था जोन्स का कत्ल करने के लिए वापस उस तन्हा मकान में गई थी। उषा, एकाएक सबरवाल चिल्लाया, इसे शूट कर दो। सबरवाल ठीक कह रहा है, मिस जरीवाला बोली। तुम बहुत हिमायत कर चुकी हो इसकी, अब इसका जिंदा रहना हमारे लिए बहुत खतरनाक साबित हो सकता है। सुधीर, उषा उनकी परवाह किए बिना बोली, मैंने तुम्हारी जान बचाई थी। अगर मैं ऐन मौके पर तुगलकाबाद के उस मकान में ना पहुंच गई होती तो रमेश मल्होत्रा जरूर तुम्हारा कत्ल कर देता। लेकिन तुम्हें उस मकान की खबर कैसे हुई? मैं बोला, और तुम्हें ये कैसे मालूम था कि मैं वहां पहुंचने वाला था? ये तुम्हें इसलिए नहीं मालूम था कि किसी ने तुम्हें गुमनाम कॉल की थी, जैसा कि तुमने कहा था, बल्कि इसलिए मालूम था क्योंकि वहां की मुलाकात टेलीफोन पर मैंने तुम्ही से तय की थी। फिर भी मैं ये कबूल करता हूं कि तुमने मेरी जान बचाई। शायद तुम्हारे संगी साथी मेरे कत्ल किए जाने के हक में थे। वे खामोश रही। लेकिन मल्होत्रा और मार्था का कत्ल तुमने किस लिए किया था? क्या कंपटीशन घटाने के लिए? उषा, सबरवाल चिल्लाया, ये प्यार मोहब्बत में गुमराह होने का वक्त नहीं है। ये आदमी हमारा दुश्मन है, ये तुम्हारी मोहब्बत के काबिल नहीं, इसे मार डालो। For God sake, miss Jariwala चिल्लाई, शूट the bastard. सिर्फ एक बात मुझे बता दो उषा, मैं बोला, सब इंस्पेक्टर यादव इस तस्वीर में कहाँ फिट होता है?
कहीं भी नहीं, कहीं अंधकार में से सब इंस्पेक्टर यादव की आवाज़ गूंजी। उषा ने भी आवाज़ पहचान ली। उसने फ़ौरन आवाज़ की दिशा में फायर झोंका। मैंने नेगेटिवों का पैकेट आग में झोंक दिया। उषा एक का एक घूमी और हॉल ऑफ़ इंडस्ट्रीज़ की पहली मंजिल को जाते लंबे ढलुआ रास्ते पर भागी। सब इंस्पेक्टर अंधेरे में कहीं से निकलकर उसके पीछे भागा। उषा ने घूमकर फिर फायर किया। यादव डाई मारकर एक और कूद गया। एकाएक मैदान में कई पुलिसिए प्रकट हुए। उनमें इंस्पेक्टर रोशन लाल भी था। लाला हवेली राम, मिस जरीवाला और सबरवाल को पुलिस ने घेर लिया। मैं भागकर यादव के पास पहुँचा। यादव, मैं बोला, उसके सिर पर खून सवार है, उसके पीछे मुझे जाने दो। यादव ने बहुत ऊँचा पहुँच चुकी उषा की दिशा में देखा और फिर सहमति में सिर हिला दिया। उसने मुझे अपनी रिवॉल्वर थमाने की कोशिश की, लेकिन मैंने उसे लेने से इनकार कर दिया। मैं उषा के पीछे लपका। रुक जाओ, उषा चेतावनी भरे स्वर में चिल्लाई, नहीं तो गोली मार दूँगी। मैं नहीं रुका, मैं दृढ़ कदमों से आगे बढ़ता रहा। सुधीर, मेरे पीछे न आना, वरना तुम मुझे नहीं मार सकती। मैं विश्वासपूर्ण स्वर में बोला, तुम मुझसे मोहब्बत करती हो, तुमने मेरी जान की हमेशा रक्षा की है, आज तुम खुद मेरी जान नहीं ले सकती। मैं आगे बढ़ता रहा। हर क्षण मैं गोली चलने की उम्मीद कर रहा था, लेकिन गोली ना चली। मैं उषा से केवल चार कदम दूर रह गया। एकाएक उषा ने रिवॉल्वर फेंक दी और फिर उसने रेलिंग से नीचे छलांग लगा दी। उसका शरीर 20-25 फुट नीचे पक्के फर्श से जाकर टकराया और उसके परखच्चे उड़ गए। बाद में सबरवाल और मिस जरीवाला से पुलिस ने बहुत कुछ कुलबुलवा लिया। मालूम हुआ कि वास्तव में सभी लोग उस ब्लैकमेलिंग के रैकेट में शामिल थे, लेकिन उसमें रमेश मल्होत्रा का हाथ इसलिए हमेशा ऊपर रहता था क्योंकि नेगेटिव वह अपने पास रखता था। उषा और सबरवाल उसके खिलाफ कुछ इसलिए नहीं कर पाते थे क्योंकि दोनों की पोल मल्होत्रा के पास थी। सबरवाल की तो और लोगों जैसी गंदी तस्वीरें ही थी उसके पास, और उसकी उषा के किसी ऐसे फ्रॉड की सबूत समेत खबर थी जो उसने अपने वकील एम्प्लॉयर के ऑफ़िस में किया था और जिसकी वजह से उसे जेल की हवा खानी पड़ सकती थी। फिर उषा और सबरवाल ने मदन लाल के माध्यम से वे नेगेटिव इस प्रकार हथियाने की कोशिश की कि जिससे उस पर शक न होने पाए। हुआ भी यही। मल्होत्रा ने सारी करतूत के लिए मोनिका को ही जिम्मेदार ठहराया और उसने जवाहर सिंह को मेरे पीछे लगा दिया, क्योंकि उसे किसी प्रकार मालूम हो गया था कि पैकेट के मामले में मोनिका मुझसे संपर्क स्थापित करने वाली थी।
उधर मोनिका के मन में बेईमानी आ जाने की वजह से पैकेट मदन लाल को हासिल ना हो सका। सबरवाल को जब यह बात मालूम हुई तो वह क्रोध में आग बबूला होकर मोनिका पर चढ़ दौड़ा। मोनिका के घर का पता तो उसने उषा से मालूम कर लिया, लेकिन एक तो वह मोनिका की शक्ल नहीं पहचानता था और दूसरे उसे ये नहीं मालूम था कि मोनिका के साथ जूली नाम की एक लड़की भी रहती थी। उसने मोनिका के धोखे में शॉर्ट गन की गोली से जूली का कत्ल कर दिया और शॉर्ट गन ले जाकर मल्होत्रा के घर में छुपा दी, ताकि अगर कोई गड़बड़ हो जाए तो मल्होत्रा फंसे। मेरे ऑफिस में एक दूसरी शॉटगन कौन रख गया था और क्यों रख गया था, ये मालूम ना हो सका। इस बारे में उषा ही कुछ बता सकती थी, लेकिन वह मर चुकी थी। मदनलाल मोनिका से नेगेटिव हासिल करने में नाकामयाब रहा था, इसलिए उषा और सबरवाल के लिए उसका कोई इस्तेमाल नहीं रह गया था। लेकिन वह इकलौता आदमी था जो ये जानता था कि रमेश मल्होत्रा के कथित साथी ही उसे धोखा देने की कोशिश कर रहे थे। पैसे का लालची वह आदमी मल्होत्रा के पास जाकर सबरवाल और उषा की पोल खोल सकता था, इसलिए सबरवाल ने उसका भी कत्ल कर डालने का फैसला किया। उसने मदन लाल को बहाने से मेरे फ्लैट पर बुलाया और उस पर घातक आक्रमण कर दिया। साथ ही उसने इस बारे में पुलिस को भी खबर कर दी, जिसकी वजह से सब इंस्पेक्टर यादव मेरे फ्लैट पर आ टपका। मदन लाल मरने से पहले अपने हत्यारे का नाम लेकर गया था, लेकिन उस वक्त मैं सबरवाल को जानता नहीं था, इसलिए मुझे ये ना सूझा कि वह अपने हत्यारे का नाम ले रहा था। राकेश का कत्ल भी सबरवाल ने उषा के कहने पर किया था और उसकी लाश जवाहर सिंह की कार में रख दी थी। सबरवाल का अपराध करने का ये दस्तूर मालूम होता था कि उसके हर अपराध का जिम्मेदार किसी और को ठहराया जाए, लेकिन जवाहर सिंह को अपनी कार की डिक्की में मौजूद लाश की अभी खबर भी नहीं लगी थी कि वह खुद अपनी जान से हाथ धो बैठा था। लाला हवेली राम ने एक बात में झूठ बोला था। उसने गलत कहा था कि वह मदद के लिए सब इंस्पेक्टर यादव के पास नहीं गया था। वास्तव में उसने यादव से मदद की मांग की थी। अपने बाप के दोस्त के काम आने की नौबत से ही यादव जो कुछ भी कर रहा था, चुपचाप कर रहा था, ताकि हवेली राम की समस्या की पब्लिसिटी ना हो सके। इसलिए उस केस के सिलसिले में वह जहां जाता था, अकेला जाता था। मैंने उस पर दो बार आक्रमण किया था, जिसकी वजह से वह मुझ पर बहुत खफा था और एक पुलिस अधिकारी पर आक्रमण करने के इल्जाम में वह मुझे जेल भिजवाना चाहता था, लेकिन मेरी वह खता लाला हवेली राम ने माफ करवा दी थी। लाला हवेली राम ने मेरे फोन पर बात करने के फौरन बाद वे बात भी यादव को बता दी थी कि मैंने लाला को प्रगति मैदान बुलाया था। यादव ने आगे वही बात इंस्पेक्टर लाल को बता दी थी।
कहने का मतलब ये था कि पुलिस को प्रगति मैदान में खेले जाने वाले ड्रामे की खबर पहले से ही थी, इसलिए इंस्पेक्टर रोशन लाल को इस बारे में कुछ बताता भी तो वे उसके लिए कोई नई बात ना होती। सब इंस्पेक्टर यादव पर मैंने भ्रष्ट पुलिस अधिकारी होने का संदेह किया, इसका मुझे अफसोस था। मैंने यादव से बड़ी संजीदगी से माफी मांगी, जिसकी कि उसने टके की परवाह नहीं की। लाला हवेली राम ने बिना मांगे मुझे नकद एक लाख रुपए दिए। अहमद खान ने अपने वादे के मुताबिक मुझे दो लाख रुपए दिए। उसने इस बात पर भारी अफसोस जाहिर किया कि मिस कोमल जरीवाला ब्लैकमेलरों की सहयोगिनी निकली थी। मिस जरीवाला अपने साथ जो ब्रीफ केस लाई थी वो खाली था। वे तीन लाख रुपए जबरदस्ती मैंने राकेश की मां को दे दिए। राकेश की मां का अपना जवान बेटा खोकर जो नुकसान हुआ था उसकी भरपाई दुनिया की सारी दौलत भी नहीं कर सकती थी, लेकिन उस पैसे में कम से कम इतनी राहत छुपी हुई थी कि राकेश की मां को बुढ़ापे में किसी के आगे हाथ नहीं फैलाना पड़ना था। फिर रात दो बजे के करीब मैंने इंस्पेक्टर रोशन लाल को फोन किया और उससे मोनिका के बारे में पूछा। उसने मुझे बताया कि उसे तो पुलिस की हिरासत से रिहा हुए दो घंटे हो चुके थे। दो घंटे हो चुके थे, मैंने हैरानी से सोचा, तो फिर मोनिका गई कहाँ? उसने मेरी बला अपने सिर लेने की कोशिश की थी। कम से कम मुझे अपना शुक्रगुजार होने का मौका तो देना चाहिए था। तभी मेरे दरवाजे पर दस्तक हुई। मैंने उठकर दरवाजा खोला। मोनिका और कहीं नहीं गई थी, वो मेरे पास आई थी।
दोस्तों, इसी के साथ ये कहानी यहीं कंप्लीट होती है। आपको कहानी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। दोस्तों, एक कंप्लीट ऑडियो बुक बनाने में बहुत मेहनत लगती है। ऐसे में आपका वीडियो पर एक लाइक और कमेंट बहुत मैटर करता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक खुश रहें, मुस्कुराते रहें, अपना और अपनों का बहुत सारा ख्याल रखें। Thank you for watching.